तो हम फाइनली स्टार्ट कर चुके हैं python Tkinter tutorial को। इसमें हम सब कुछ देखने वाले हैं, इसके एक एक फंक्शन को देखने वाले हैं। आप मेरी कंप्यूटर पे स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मैं क्या-क्या इसमें पढ़ाने वाला हूं। जैसे कि आप, मैंने इसमें 31 टॉपिक रखे हैं। 31 टॉपिक को मैं एक एक स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। उसके अलावा मैं जो, अ, 25 से लेके 31 तक जो है मैं इसमें आपको प्रोजेक्ट दूंगा विद सोर्स कोड। आपको ये प्रोजेक्ट आपको प्रोवाइड करूंगा जो मैं पहले ही बना चुका हूं, इनके सोर्स कोड आपको प्रोवाइड करूंगा। उससे पहले 1 से लेके 25 तक आपको एक एक मतलब 24 तक एक एक चीज बताऊंगा और Tkinter के बारे में अच्छी सी जानकारी आपको बताऊंगा। आप सॉफ्टवेयर बना के बेच भी सकते हैं क्योंकि सॉफ्टवेयर की डिमांड होती है। अगर आप यूनिक बनाते हैं तो आप इन्हें बेच भी सकते हैं। उसके अलावा जो डेस्कटॉप एप्लीकेशन होते हैं उन्हें आप बना के कहीं ऑनलाइन सेल कर सकते हैं या फिर किसी के लिए काम कर सकते हैं। और Tkinter के बारे में सबसे बड़ी बात यह है कि एक पावरफुल टूल्स है। इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी मैं अपनी वेबसाइट पर जाके दे देता हूँ कि कैसे ये काम करता है, क्या होता है। इसके बारे में वैसे मैंने पूरा आर्टिकल लिख रखा है, आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बारे में जो python Tkinter है ये GUI application बनाने में काम आता है। GUI का मतलब है ग्राफिक यूजर इंटरफेस। जैसे कि आप देख रहे हैं जो, अ, मेरे पास हम जो नोटपैड या वर्डपैड जैसे सॉफ्टवेयर चलाते हैं, ये GUI software है, मतलब ग्राफिक यूजर इंटरफेस है। python Tkinter एक पावरफुल GUI बनाने वाला मॉड्यूल है जिससे आप हम बहुत सारी GUI application बना सकते हैं। python Tkinter से बहुत बड़े-बड़े GUI application बनाए गए हैं और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि ये बहुत इजी है, जिसे हम बहुत आसानी से लर्न कर सकते हैं। python Tkinter को सबसे पहले यूज करने से पहले हमें इसे इंस्टॉल करना पड़ता है। इंस्टॉल करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप एक आईडी इंस्टॉल कर सकते हैं, जैसे कि सबलाइन टेक्स्ट हो गया, और पाइथन को इंस्टॉल करना पड़ता है। जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूं पाइथन और सबलाइन टेक्स्ट कैसे इंस्टॉल होता है, आप कोई सा भी एडिटर कर सकते हैं। उसके अलावा आपको इसे इंस्टॉल करना पड़ता है इसके उसको इसको PY जरिए से, मतलब इसके जो लाइब्रेरी है उसे इंस्टॉल करना पड़ता है। इंस्टॉल करने के लिए आपको CMD type करना है और CMD type करने से पहले आपको ध्यान रहे कि आपके अंदर जो कंप्यूटर में मतलब पाइथन इंस्टॉल होना चाहिए। पाइथन इंस्टॉल चेक करने के लिए आप ये कर सकते हैं, पाइथन वर्जन यहाँ टाइप करके, जैसे आप टाइप करते हैं तो पाइथन का आपका वर्जन आ जाएगा, आपका जो भी वर्जन होगा वो आ जाएगा। ध्यान रहे कि वर्जन आपका 3.6 से ऊपर ही हो या फिर 3.6 भी चल जाएगा, मतलब लेटेस्ट वर्जन पे आप काम करें। मेरा जो कंप्यूटर है वो लेटेस्ट वर्जन को सपोर्ट नहीं करता है, इसलिए मैं 3.7.1 पे काम कर रहा हूँ। आप कोई सा भी वर्जन यूज कर सकते हैं, बस ध्यान रहे कि 2.2 पॉइंट वाला कोई वर्जन ना हो, आप 3 पॉइंट ऊपर से यूज करें। उसके अलावा आपको इंस्टॉल करने के लिए Tkinter को वैसे बिल्ड इन बिल्ड आता है, आप चाहें तो पिप इंस्टॉल Tkinter भी लिख सकते हैं अगर आप चाहते हैं देखने के लिए कि आपके में इंस्टॉल है या नहीं है। अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप ये लिख सकते हैं पिप इंस्टॉल Tkinter। जैसे ही आप ये टाइप करते हैं कुछ टाइम लेगा और आपको बता देगा कि आपके सिस्टम में इंस्टॉल है या नहीं। अगर नहीं है तो ये इंस्टॉल कर देगा, तो आपको ये लिखना है। इसे बहुत लोग कि Tkinter भी कहते हैं, बहुत अलग अलग नाम से, पर मैं Tkinter कहता हूँ। इसे आप इस तरीके से भी बोल सकते हैं, आपकी जो मर्जी है वो बोलें, पर यह है कि आपको सॉफ्टवेयर बनाना आना चाहिए। मैं इसे इंस्टॉल करता हूँ, आप इसे पिप इंस्टॉल Tkinter के नाम से जैसे टाइप करते हैं तो यहाँ पर यह कुछ टाइम लेगा। वैसे ज़्यादातर चांस है कि ये इनबिल्ड ही आता है, मतलब पहले लाइब्रेरी में आता है, लेकिन फिर भी आप चेक करने के लिए अगर आपके सिस्टम में इंस्टॉल नहीं है तो आप ऐसे डाल सकते हैं। अब ये कुछ टाइम लेगा, देखते हैं कितना टाइम लेगा। उसके अलावा मैं इसके बारे में कुछ बता देता हूँ। देखो, इससे आप बहुत बड़े बड़े सॉफ्टवेयर भी बना सकते हैं, ठीक है, बहुत बड़े बड़े, जैसे कि मान के चले जैसे नोटपैड तो बना ही सकते हैं, ये तो कुछ भी नहीं है, इससे बड़े बड़े सॉफ्टवेयर हम बना सकते हैं। उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें GUI में बना सकते हैं, मतलब ऐसा जैसे मान के चलिए आप जो वर्ड पैड है आप वो भी बना सकते हैं। मैं वर्ड पैड जैसे सेम जैसा उसका भी सोर्स कोड आपको प्रोवाइड करूंगा, जो मैंने पहले बनाया था, सब कुछ प्रोवाइड करें। मेरे कंप्यूटर में पहले इंस्टॉल है तो इसकी कोई ज़रूरत है। Tkinter को बस आप चेक कर लेना, अगर नहीं है तो इंस्टॉल छोड़िए, नहीं तो अब स्टार्ट करते हैं हम कि Tkinter को कैसे यूज करना है। हम सबसे पहले इसमें स्टेप लेते हैं क्या, create first GUI app. Setup and installation हमने कर ही लिया है, हमने बता दिया क्या क्या चाहिए। सेटअप में क्या चाहिए, हमें सबलाइन टेक्स्ट चाहिए, एक कोई एडिटर चाहिए जिसमें हम आईडी मतलब काम कर सकें, एक हमें पाइथन इंस्टॉल करना चाहिए। उसके अलावा आप Tkinter को इस्तेमाल करने के लिए आपको यहाँ आना है और यहाँ पे क्या करना है सबसे पहले मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम पहले जो GUI application है इसमें ही क्रिएट करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि GUI application को कैसे क्रिएट करते हैं। तो चलिए यहाँ पर आपको लिखना है फ्रॉम Tkinter import star आपको लिखना है, फ्रॉम Tkinter import star आपको लिखना है, फ्रॉम Tkinter import star आपको लिख के इंपोर्ट कर लेना। उसके अलावा आप यहाँ कोई भी नाम लिख सकते हैं वेरिएबल का, जैसे मैं डब्ल्यू I N win लिख रहा हूँ और यहाँ पर लिखना T K dot capital small T लिख के अगर मैं इसे रन करूँ तो क्या होता है देखते हैं पहले। अगर मैं इसे रन करूं तो ये एरर देगा, क्यों देगा अभी बताता हूं मैं। और यहाँ पर आपको विन डॉट मैन लूप लिख देना। अभी मैं बता देता हूं कि ये क्यों लिखवा रहा हूं मैं और ये क्या कर रहा हूं, एक एक लाइन को आपको समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। यहाँ पर आपको जो टी के लिखा है ये नहीं लिख के सीधा आप ये लिख सकते हैं, क्योंकि मैंने टी को इंपोर्ट नहीं किया है तो आप सीधा ये लिख सकते हैं। जैसे मैंने ये किया तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे तीन लाइन लिखी है, ठीक है।
आप जो टीके है वो मैंने हटा दिया था पहले, क्योंकि वो उस तरीके से भी कर सकते हैं, लेकिन अभी नहीं करना है क्योंकि उसे इंपोर्ट करना पड़ता। पर यहाँ पे तीन लाइन को अच्छे से समझना है कि क्या है। फ्रॉम Tkinter, Tkinter एक लाइब्रेरी है जो आपके कंप्यूटर में इसकी लाइब्रेरी की फाइल्स अवेलेबल है, ठीक है। ये इनबिल्ट आती है पाइथन को इंस्टॉल करते वक्त ही। उसके बाद इसमें आपने इंपोर्ट लिखा और स्टार का मतलब है कि आपने जो Tkinter के अंदर जो भी सारी फाइल है स्टार के साथ इंपोर्ट कर ली। स्टार का मतलब होता है कि सारी फाइल को आपने एक साथ इंपोर्ट कर ली। उसके अलावा आपने टीके एक ऑब्जेक्ट, मतलब एक टीके का एक ऑब्जेक्ट बनाया विन। आप ये जो विन है आप इसका नाम कुछ भी रख सकते हैं, आप इसका नाम कुछ भी रख सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड्स है। लेकिन ध्यान रहे कि पाइथन का कोई कीवर्ड्स नहीं होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर आपको इतना करने के बाद आपको ये समझ लीजिए कि जो विन होता है बस इसे रखने के बाद आपको आगे इसे ही यूज करना है, ठीक है। और विन जो ये तीन लाइन है ये हमेशा लिखी जाएंगी, ये आप कोई सा भी प्रोग्राम बना लीजिए इसमें हमेशा लिखी जाएंगी। और विन डॉट मैन लूप, और इसे मैंने मैन लूप को यहाँ पे विन डॉट मैन लूप को यहाँ लिख दिया। अब विन डॉट मैन लूप क्या है, जब हम कोई प्रोग्राम बनाते हैं या कुछ बनाते हैं और हम चाहते हैं कि वो जो प्रोग्राम है चलता रहे, चलता रहे, मतलब जब आप नोटपैड खोलते हैं तो आप जब तक उसे क्लोज नहीं करते तब तक वो ओपन ही रहता है या चलता रहता है। इसी तरीके से क्या होता है GUI में डॉट मेन, इसमें Tkinter में मेन डॉट लूप लगाना होता है, जो हमेशा ये लूप इन्फिनाइट लूप चलती रहेगी जब तक जब तक यूजर विंडो को क्लोज नहीं करेगा। इसका मतलब ये है, अगर मैं इसे रन करूं, क्या तीन लाइन के कोड में हमारा क्या बना, सबसे पहले मैं ये दिखाता हूं। तीन लाइन के कोड में जैसे मैंने ये किया तो देखो हमने ये जो विंडो है, देखो तीन लाइन के कोड में हमने ये बना ली। देखो तीन लाइन के कोड में, केवल तीन लाइन के कोड में हमने ये विंडो बना ली। आप देख सकते हैं हमने फर्स्ट जो GUI है उसे क्रिएट कर लिया है। हमने जो फर्स्ट अब तक जो GUI है उसे क्रिएट कर चुके हैं, देख चुके हैं कि कैसे इन तीन लाइन के कोड में आप फर्स्ट GUI को क्रिएट कर चुके हैं। तो देखें आपने कि कितना आसान है GUI को क्रिएट करना। हम इसमें बहुत एडवांस फंक्शनलिटी देखने वाले हैं, इसके बटन देखेंगे, लेबल देखेंगे, Entry Box देखेंगे, कॉम्बो बॉक्स देखेंगे, रेडियो बटन देखेंगे, मतलब जितनी भी आप ये लिस्ट देख रहे हैं ना, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं कि क्या होता है। जैसे ही आप ये सारी पढ़ लेंगे ना, आपको खुद आइडिया आ जाएगा कि सॉफ्टवेयर कैसे बनते हैं, नोटपैड कैसे बना हुआ है, एक एक चीज आपको सब समझ में आ जाएगी। लेकिन मैं इसे स्टार्ट कर चुका हूँ कि फर्स्ट GUI हमने देख सकते हैं, जो पहला दूसरा पॉइंट है क्रिएट फर्स्ट GUI ऐप, उसे क्रिएट कर चुके हैं। तीसरा हमारा टॉपिक है टाइटल, ठीक है। अब टाइटल क्या है इसे बताता हूं मैं। तीसरा हमारा टॉपिक है मतलब टाइटल। टाइटल का मतलब होता है कि आप ऊपर जो ये नाम देख रहे हैं, जो जो टीके लिखा हुआ आ रहा है, हर सॉफ्टवेयर खोलेंगे हर सॉफ्टवेयर का नाम अलग होता है, लेकिन हमारी सॉफ्टवेयर जो हमने GUI बनाया है उसका नाम तो टीके आ रहा, जो हम रखना चाहते हैं वो नहीं आ रहा। तो ये जो रखने वाली बात है वो टाइटल से कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, अब मैं यहाँ लिखता हूँ। हम अब अपनी विंडो का टाइटल देखने देने वाले हैं। यहाँ पर आपको विन लिखना है, WIN, जो आपने इसका वो लिखा होगा। अब ध्यान रहे जो अभी कोड लिखा जाने वाला है ना, इस लाइन के अंदर ही लिखा जाने वाला और इस लाइन के अंदर, मतलब ये तो स्टार्ट होगी और ये एंड होगी, इनके बीच में ही हम कोड लिखेंगे। इसके बाद आप लिखेंगे तो एरर आ जाएगा, इसलिए आप ध्यान रहे कि इनके बीच में ही अब लिखा जाने वाला है। ये हमेशा जो लाइन है ये नीचे रहने वाली है, ठीक है। और यहाँ हम कर चुके हैं विन। अब हम क्या रखने वाले हैं, टाइटल डालने वाले हैं, ठीक है। तो टाइटल डालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ लिखना पड़ेगा टाइटल और यहाँ पर लिखना पड़ेगा जो आप उस विंडो का राम, नाम रखना चाह रहे हैं, उस विंडो का नाम जो आप रखना चाह रहे हैं यहाँ पर आपको वो लिखना पड़ेगा। जैसे कि मान के चलो इस विंडो का नाम रखना चाह रहा हूँ मास्टर, ठीक है। मैं इस विंडो का नाम मास्टर रखना चाह रहा हूँ, आप कुछ भी रख सकते हैं। जैसे मैं इसे क्लोज करता हूँ, ठीक है, इसे क्लोज करके अगर मैं दोबारा इसे रन करूं, कंट्रोल बी प्रेस करके मैं रन करता हूं, जैसे मैं इसे दोबारा प्रेस करता हूं तो आप देखना इसका देखो मास्टर नाम चेंज हो गया। आप देख सकते हैं कि इसका नाम अब चेंज हो गया है, मास्टर आ चुका है। तो आप देख सकते हैं कि हमारी विंडो का जो अब तक हमने GUI क्रिएट करी है, हमने दो काम कर लिए हैं। एक तो फर्स्ट GUI ऐप कर लिया है क्रिएट करने के लिए, एक हमने उसका टाइटल डाल दिया है। तो इस तरीके से हम टाइटल डालते हैं। टाइटल डालना मुझे उम्मीद है कि आपको आ गया होगा कि टाइटल कैसे डालते हैं टाइटल फंक्शन की हेल्प से। उसके अलावा अगर हम नेक्स्ट पे जंप करें तो यहाँ पर आप दिख रहा होगा फोर्थ पे आइकन, आइकन। तो आइकन डालने के लिए आपको देखो इसमें क्या होता है, जब हम इसमें आइकन डालते हैं Tkinter में, तो ये आइकन जो सपोर्ट करता है, जैसे कई फाइल होती हैं, जैसे जेपीजी हुई, पीएनजी हुई, आप इन्हें पता होगा इनके बारे में। ऐसी एक आई आईसीओ फाइल होती है, आपको आइकन डालने के लिए आईसीओ फाइल चाहिए। आईसीओ फाइल आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं, मैं तुम्हारे सामने डाउनलोड करता हूँ कोई गूगल में जा, मतलब यहाँ जाके कोई आईसीओ फाइल डाउनलोड करता हूँ और उसे आईसीओ फाइल को आप जो यहाँ आइकन देख रहे हैं हमारी में, देखो कोई भी सॉफ्टवेयर आप देखेंगे उसमें यहाँ आइकन होता है, जो कि हमारा जो सॉफ्टवेयर हमने ये बनाया है इसमें आप देखो इसमें आइकन नहीं है, एक पता नहीं पत्ती का ये निशान आ रहा है और जो कि सबलाइन टेक्स्ट आप देख रहे हैं तो यहाँ पर आइकन आ रहा है। तो हमें अब ये आइकन लगाना है यहाँ पर, तो आइकन लगाने के लिए आईएसओ फाइल चाहिए। आपके पास कुछ आई पीएनजी फाइल हुई होगी तो आप उसे कन्वर्ट कर सकते हैं ऑनलाइन जाकर आईएसओ। मैं सीधा डाउनलोड करता हूँ, आईएसओ से फाइल डाउनलोड कर लेता हूँ, कोई इधर उधर से किसी वेबसाइट पे पड़ी होगी, ठीक है। तो मैं यहाँ सीधा आईएसओ फाइल जाके डाउनलोड कर लेता हूँ। देख सकते हैं आप ये आईएसओ कोई एक इमेज डाउनलोड करके मैं इसमें लगाने की कोशिश करता हूँ। वैसे मेरे कंप्यूटर में हो सकता पहले भी पड़ी हो, तो मैं देख लेता हूँ कि अगर मेरे सिस्टम में पहले ही पड़ी होगी तो मैं उसे लगा सकता हूँ, ठीक है। जो ये आईएसओ फाइल आपको लगानी होती है तो मैं देखता हूँ कि मेरा अगर कंप्यूटर में कोई आईएसओ फाइल है तो मैं उसे ही अपडेट कर दूंगा ताकि मुझे आसानी हो इंटरनेट से कहीं से डाउनलोड ना करना पड़े। तो मेरे पास वैसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर मैं बना के रखा हूँ, तो मेरे पास बहुत डेटा पहले ही अवेलेबल है, इसलिए मैं सेव करके रखता हूँ। कुल मिला के मैं अपना जो भी डेटा है सेव करके रखता हूँ, इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मैंने कहीं ना कहीं तो खैर रख रखा होगा। वैसे भी मैं इंटरनेट से अब तक डाउनलोड कर लेता, लेकिन फिर भी मैं देख रहा हूँ कि मैंने कहाँ पे कोई सा सॉफ्टवेयर क्रिएट किया था अभी जल्दी में, तो इसकी देखो ये आई ये जेपीजी फाइल है, ठीक है। मैं देख रहा हूँ आइकन फाइल कोई सी, देखो ये बल्क सेंडर ये मेरा अभी बना रहा हूँ, एक सॉफ्टवेयर है Tkinter की हेल्प से बना रहा हूँ, इसका भी सोर्स कोड आपको दे दूंगा और इसकी डेमो वीडियो भी डाल दूंगा। देखो व्हाट्सएप का एक आइकन है, मैं उस पर आईएसओ फाइल इसे मैं ले लेता हूँ, ठीक है, और इसे कहाँ पे पेस्ट पेस्ट कर देता हूँ, जहाँ पे मैं काम कर रहा हूँ, जहाँ पे मैं इस फाइल में काम कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, उस फोल्डर में, सेम फोल्डर में मैंने इसे पेस्ट कर दिया और इसका नाम है आइकन डॉट I S O, ठीक है। अभी देखो अब इसमें हम लगाने वाले आइकन फाइल। आइकन फाइल लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ रहा है, आपके पास आइकन जो फाइल है वो आपके फोल्डर में ही होनी चाहिए, ठीक है। अब मैं आइकन लगाता हूँ, यहाँ लिखता हूँ आइकन आइकन बिट मैप। आपको आइकन लगाने के लिए आइकन बिट मैप लिखना पड़ता है, इसमें आइकन डायरेक्ट नहीं लगता। आप सोच रहे होंगे कि आइकन लिख दे, जैसे Title लिखा Title, आइकन लगाने के लिए आइकन बिट मैप लिखना पड़ता है और यहाँ पर उसकी वो देनी पड़ती है, मतलब जो फाइल का जो हमने नेम है, जो हमारी का आईएसओ फाइल है वो हमारी है और उसका नाम आइकन है। अगर मैं इसे दोबारा रन करके दिखाऊं कि क्या होता है, अभी तक तो नहीं है हमारा। अब मैं इसे काट के दोबारा रन करता हूं, कंट्रोल बी प्रेस करता हूं और यहाँ देखता हूं क्या हमारा आइकन आया नहीं आया। मुझे तो उम्मीद है कि आइकन आ गया होगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आइकन आ चुका है। अब तक हम देख चुके हैं कि आइकन कैसे लगाते हैं। ध्यान रहे आइकन आप पीएनजी या जेपीजी लगाते हैं तो वो आ तो जाएगा लेकिन दिखाई नहीं देगा वो कुछ और वैसे, इसलिए मैं चाहता हूं कि आप आईएसओ फाइल में कन्वर्ट कर ले। अगर आपके पास कोई आइकन है तो गूगल पे टाइप करें, मान के चलो आपको जेपीजी में आइकन है आपका, तो जेपीजी टू इन टू आईएसओ वो कन्वर्ट करके, वो बहुत सारी वेबसाइट अवेलेबल है, वो कन्वर्ट करके दे देगी। तो हम देख चुके हैं कि विंडो कैसे बनाएं, मतलब क्रिएट, और Title कैसे लगाए और आइकन कैसे लगाए। अब तक हम तीन पार्ट देख चुके हैं। अब अगर हम चौथे पार्ट पे जंप करें तो यहाँ पर है Window Size. अब Window Size क्या है, ठीक है, Window Size के बारे में मैं थोड़ा सा बता देता हूँ क्या है। अभी क्या होता है, जो हमने ये सॉफ्टवेयर बनाया है इसका हम साइज कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन हमारे पास कभी-कभी ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जिनका हम साइज फिक्स रखते हैं या फिर उसकी विड्थ इतनी होनी चाहिए, मतलब मैक्सिमम जाए तो इतना जाए और मिनिमम जाए तो इतना जाए, मतलब अब अभी तक हम कितना भी कर सकते हैं। लेकिन हम ऐसा नहीं चाहते, हम ऐसा चाहते हैं कि सॉफ्टवेयर की जो विड्थ है, मतलब जो हम जो जीयूआई क्रिएट करने वाले हैं उसका जो साइज है हम अपने अनुसार ही रखें। तो वो साइज कैसे रखते हैं, तो चलिए मैं साइज भी बताता हूँ। साइज रखने के लिए आपको विन लिखना है, जो भी आपने ऑब्जेक्ट बनाया होगा, और यहाँ पर मैक्स साइज अब हम रखने वाले हैं जो इसका मैक्सिमम साइज है। और जो मैक्सिमम साइज है वो कैसे लेता है, वो इसमें लेता है विड्थ और हाइट में, ठीक है। तो हम यहाँ विड्थ में डाल देता हूँ मैं, मान के चलो मुझे विड्थ लेनी है इसकी 300, एक मिनट मैं इसे विड्थ डाल देता हूँ। मान के चलो मुझे 300 विड्थ लेनी है और हाइट हमारी लेनी है H E I G S T, height लेनी है कितनी, हाइट लेनी है 200, ठीक है। अगर मैं इसे अब रन करूं, दोबारा अभी रन करके कंट्रोल बी प्रेस करके रन कर रहा हूं मैं, अगर रन करूं तो देखो इसका मैक्सिमम साइज, स्मॉल साइज तो कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हम रख, लेकिन मैक्सिमम जो साइज है इतना ही रहेगा। अब जब पहले हम इसे कर रहे थे तो वो बहुत बड़ा हो रहा था, लेकिन अब क्या है, इसे बड़ा करने पे पूरा नहीं हो रहा। इसका मतलब हमने मैक्स इसका साइज डिसाइड कर दिया कि मैक्सिमम साइज हो तो इतना साइज हो, लेकिन हम इसका मिनिमम साइज भी डिसाइड कर सकते हैं। हम चाहे तो इसका हम थोड़ा वैसे मैक्स साइज बढ़ा देते हैं, विड्थ 600 कर देते हैं और इसका 300 कर देते हैं, ठीक है। और इस क्योंकि अच्छा सा हम चाहते हैं कि आगे को जितना भी हम प्रोग्राम बनाएं तो अच्छा सा रहे हमारे लिए भी, तो इसलिए जैसे मैंने रन किया तो देखो इसका जो साइज है मैक्स इतना है और मिन इतना है, लेकिन एक कमी है, जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये इतना हो जा रहा है, छोटा हो जाता है। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि ये भी जो मिनिमम साइज है कितना रहे, मैं मिनिमम साइज भी इतना ही रखना चाहता हूँ कि उससे साइज कम ना हो। मिन साइज रख के सेम जो विड्थ है वो मैं पास कर सकता हूँ, तो वो मैं करके पास कर दिया। अभी मैंने यहाँ मिनिमम साइज भी डिसाइड कर दिया। अब जब हम अपने प्रोग्राम को रन कर रहे थे तो छोटी सी विंडो आ रही थी, लेकिन अब ये जो हमने मिनिमम साइज भी डिसाइड कर दिया है कि इतनी ही विंडो आई, तो मिन साइज और मैक्स साइज से देखो क्या है, अब ना तो हम इसे बड़ा कर सकते हैं और ना ही हम छोटा कर सकते हैं, ठीक है। इसका हमने मिन साइज और मैक्स साइज डिसाइड कर दिया है। मैक्स साइज में विड्थ और हाइट लेता है, इस तरीके से आप डिसाइड कर सकते हैं। लेकिन एक तरीका और है मैक्स और मिन साइज को डिसाइड करने का, आप एक इसमें जियोमेट्री लगा सकते हैं। जियो इसके लिए मैं वेबसाइट पर जाके देख लेता हूँ कि इसका एक तरीका हो रहा है कि मैक्स साइज और मिन साइज लगाने का, कि आप उसके थ्रू भी लगा सकते हैं। जैसे हम विड्थ और वो सेट कर रहे हैं उस तरीके से हम वैसे वो भी देखो जियोमेट्री नाम है उसका, ठीक है, G O M A T R Y metry, उसका जियोमेट्री नाम है। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, जियोमेट्री, ठीक है, एम ई ई है जियोमेट्री। इससे भी हम इसका साइज डिसाइड करता कर सकते हैं। इसे हम इस तरीके से, जैसे हमने वैसे विड्थ हाइट में दिया, इसे हम इस तरीके से कह सकते हैं एक्स और यहाँ कह सकते हैं 300। इस तरीके से भी हम अगर रन करें इस प्रोग्राम को, अब सेम ही साइज रहेगा। इस तरीके से हम जियोमेट्री के थ्रू भी दे सकते हैं, लेकिन जियोमेट्री में एक कंडीशन होती है, अभी मैं दिखाता हूँ। अगर मैं मैक्स और मिन साइज को हटा के अगर रन करूँ अब तो क्या होता है दिखाता हूँ मैं। तो जैसे जियोमेट्री में साइज क्या, और जैसे मैं स्मॉल करता हूँ, देखो जियोमेट्री में क्या होता है, ये स्मॉल साइज लेता है, मतलब जो ओपन होएगा वो उस साइज पे होगा जो हमने जियोमेट्री में डिफाइन किया था। लेकिन ये जब हम इस पे क्लिक करते हैं तो ये कैपिटल हो जाता है। जब ऐसी बात हो तो जियोमेट्री का आप यूज कर सकते हैं, आपकी मर्जी है कि आप मैक्स साइज, मिन साइज या जियोमेट्री यूज करें। मैंने आपको तीन तरीके बता दिए हैं कि साइज को, विंडो के साइज को रखने के, कि आप किस तरीके से तीन साइज विंडो साइज, मतलब तीन तरीके से विंडो साइज को रख सकते हैं। जैसे जियोमेट्री हुआ, मिक्स मैक्स साइज हुआ, मिन साइज हुआ, इस तरीके से आप तीन ऑप्शन रख सकते हैं। उसके अलावा आप देख चुके हैं कि इनके बारे में मैं इसे थोड़ा सा स्मॉल कर लेता हूँ और बताने के लिए अभी हम उसका नेक्स्ट टॉपिक देखने वाले हैं कि हम क्या देखने वाले हैं, ये देखने वाले हैं। एक मिनट, अगर हम अपने इस पे जाएं तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Label.
तो अब बात करते हैं Label, पैक और ग्रिड और प्लेस के बारे में। ये तीनों जो होते हैं, Label क्या होती है और ग्रिड क्या होता है, पैक क्या होता है और प्लेस क्या होता है, इन तीनों चीजों के बारे में, मतलब चारों फंक्शन के बारे में हम बात करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि Label को क्यों यूज किया जाता है और ये ग्रिड और प्लेस पैक फंक्शन का ऐसा क्या इंपॉर्टेंस है कि जो इनको यूज किया जाता है। तो चलिए सबसे पहले मैं Label बता देता हूँ कि आखिर Label क्या होती है। मैंने Tkinter में एक सॉफ्टवेयर बना रखा है पहले, ये मैंने बना रखा है, अपने लिए बनाया था। जो ये यूजर नेम लिख रहा है ना, ये Label है, जो पासवर्ड है ये Label, Label है, और जो, जो ये Label है, जैसे यूजर नेम और पासवर्ड ये लिख रहा है, ये Label है। तो आज हम यही बनाना सीखते हैं कि Label कैसे बनाते हैं। तो चलिए इसे मैं हाइड करता हूँ, Label के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ कि Label को कैसे बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर कुछ इसके फंक्शन ले रखे हैं कि जो Label में हम इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं जो पैक है उसे भी यहाँ लिख लेता हूँ और जो ग्रिड है उसे भी यहाँ लिख लेता हूँ मैं, और जो प्लेस है इसे भी यहाँ लिख लेता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले Label को बनाने के लिए आपको एक वेरिएबल बनाना पड़ता है। आप कुछ भी रख सकते हैं, जैसे मैंने एल बी एल रख लिया, उसके बाद आपको L E B E L label लिखना पड़ता है, कैपिटल में एल लिखना होता है Label में, ठीक है। और यहाँ पर क्या करना होता है, यहाँ पर देख सकते हैं, इधर देखिए आप, मास्टर दो और एक ऑप्शन है, मतलब एक तो मास्टर इसमें पास होएगा, एक और ऑप्शन पास होएगा। मास्टर में क्या पास होगा, मास्टर में जो आपने ये जो विंडो का नाम रखा था वो मास्टर में पास होगा। तो मैं यहाँ पर विन पास कर देता हूँ कोमा देके। ऑप्शन क्या है, ऑप्शन का मतलब फ्रेंड्स ये है कि जो ये ऑप्शन है ना इतने सारे, इनमें आप इसका इस्तेमाल यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद कैसे करने हैं, जैसे टेक्स्ट है, मैं टेक्स्ट के बारे में बता देता हूँ। जो टेक्स्ट है, जैसे मैं यहाँ यूजर नेम लिखना चाहता हूँ तो यहाँ पर यूजर नेम, अगर मैं इसे रन करके दिखाऊं, अगर मैं यहाँ रन करके दिखाऊं तो आप देखना क्या आता है। ये जो मैंने रन किया, रन करने के बाद जो इसका आउटपुट आता है तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर डिस्प्ले पे कुछ भी दिखाई नहीं दिया। क्यों दिखाई नहीं दिया यही मैं बताता हूँ। सबसे पहले यही बता देता हूँ क्यों दिखाई नहीं दिया, क्योंकि हमने Label, ग्रिड और पैक फंक्शन का यूज नहीं किया है, ठीक है। Label, ग्रिड और पैक फंक्शन का यूज नहीं किया है। तो हम पहले इनमें से केवल एक फंक्शन को यूज करते हैं अभी, पैक को, ठीक है। ग्रिड और प्लेस के बारे में इसके बाद में बताऊंगा। जब हम पैक करते हैं तो क्या होता है कि ऑटोमेटिकली डेस्कटॉप में जो हमारी एप्लीकेशन होती है, जो हम बना रहे होते हैं, ये ऑटोमेटिकली कहीं भी पैक हो जाता है। पैक का मतलब है सिंपली कहीं भी पैक हो जाना, मतलब दिखा देना कहीं भी, जहां एक बार दिखाएगा। अभी मैं दिखाऊं इसे पैक करने के लिए एल बी एल जो आपने वेरिएबल बनाया था और जो पैक है इसे यूज करके आपको इस तरीके से करना। जैसे आप इसे करते हैं, अगर दोबारा इसे मैं काट के रन करूं दोबारा, तो आप देखना कि जो हमारा टेक्स्ट है ना, यूजर नेम मतलब Label जो पास हो जाएगी। देख सकते हैं आपकी जो हमारी Label अब आ चुकी है पैक करने से। पैक करने का हमारा मतलब यह है कि कहीं भी प्लेस कर दो, हमें कोई ज़रूरत नहीं है कि स्पेसिफिक इस जगह पे ही होना है, मतलब पैक कहीं भी कर देता है। तो ये पैक का मतलब होता है, ठीक है। ग्रिड और प्लेस के बारे में अभी बताता हूं मैं।
जो ग्रिड और प्लेस के बारे में होता है, जो ग्रिड होती है ना वो रो और कॉलम में पैक करती है, मतलब रो और कॉलम में वो पैक करती है। जैसे आ, मतलब मैं मान के चलिए अब इसे मैं पैक को हटा के ग्रिड के बारे में बताऊं, जैसे मैंने ग्रिड किया, अगर मैं इसे ग्रिड पे करके अगर मैं अब रन करूं, कंट्रोल बी प्रेस करके मैं रन करता हूं, अगर मैं प्रेस कर रहा हूं तो देखो इसने क्या करा, अपना आप ही इधर प्रिंट कर दिया। मतलब एक रो रो जीरो और रो कॉलम में, मतलब column zero column one row zero में इसने अपना आप ही शो कर दिया। अगर आप चाहते हैं कि रो स्पेसिफिक रो में कहीं यूज करना कि उस रो में ही यूज होना चाहिए, जैसे रो टू में यूज होना चाहिए और column C O L U M N column one में यूज होना चाहिए, तो आप यहाँ ये स्पेसिफाई भी कर सकते हैं कि आपको अगर कोई सी रो और कॉलम में प्रिंट कराना है तो उस हिसाब से अपना आप ही हो जाएगा। अभी हमारे इसमें इतना ही है, लेकिन हम जब आगे जाके प्रोजेक्ट बड़ा बनाएंगे तब हम रो कॉलम का यूज करेंगे। अभी मैंने थ्री रो थ्री की और कॉलम मैं थ्री करके देखता हूँ क्या आउटपुट सेम आता है, चेंज होता है। अगर चेंज होता है तो ठीक है, नहीं होता है तो फिर भी आप ये समझ लीजिए कि इसका ऐसे यूज किया जाता है। अभी हमारे पास एक ही है ना, तो जब हम एक यूज कर रहे हैं तो अभी केवल इतना ही है। तो बस आपको ये समझना है कि ग्रिड और रो कैसे काम करते हैं। जो ग्रिड है वो रो और कॉलम में काम करती है, जो प्लेस है वो जो पैक है वो ऑटोमेटिकली कहीं भी पैक कर देता है। लेकिन जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है इसमें वो प्लेस किया जाता है, ठीक है। प्लेस क्यों यूज किया जाता है अभी मैं आपके बारे में बता देता हूँ। प्लेस को हम इसलिए यूज करते हैं कि ये इजी रहता है यूज करने में। कैसे इजी रहता है, अगर मैं अभी प्लेस लिख के अगर मैं अभी रन कराऊं तो आप देखो क्या होता है। जैसे मैंने अभी रन किया इसे, रन करने के बाद देखो जैसे इसका आउटपुट आता है, आप देख सकते हैं कि कुछ भी नहीं आया, क्योंकि हमने इसे नहीं बताया कि कहाँ प्लेस करना है। हमें इसमें बताना होता है कि कहाँ हमें प्लेस करना होता है। प्लेस करने के लिए हमें इसमें एक्स और वाई यूज किया जाता है। आपको पता होगा एक्स क्या होता है और वाई क्या होता है, ठीक है। एक्स इधर को होता है, वाई इधर को होता है, ठीक है। तो आपको बस ये समझना है कि एक्स और वाई क्या होता है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे रन करके दिखाऊं एक्स, अगर मैं कहूँ कि एक्स एक्स टेन से स्टार्ट हो और ऊपर ऊपर जो है वाई टेन से हो, ठीक है। अभी मैं बताता हूँ एक्स और वाई क्या है। जो एक्स है ये इधर से इधर को, मतलब इधर से इधर से इधर को आएगा, और जो वाई है ऊपर से नीचे को आएगा। मतलब जो ये जाएगा ये लेफ्ट से राइट को जाएगा और जो टॉप से बॉटम की तरफ को वाई आएगा। अगर मैं इसे रन करके दिखाऊं, अभी मैं इसका आउटपुट दिखाऊं, अगर मैं इसे कंट्रोल कर, बी करके रन करता हूं तो आप देखो क्या होता है। अभी मैं कंट्रोल बी करता हूं और रन करके आपको दिखाता हूं कि इसका आउटपुट कैसा आता है। जो मैंने बताया सेम वैसे देखो, एक्स से क्या हुआ टेन आगे चला गया, और वाई से ऊपर से क्या हुआ टेन ऊपर से नीचे हो गया। तो ऐसे है, अगर मैं इसे वाई को हंड्रेड कर दूं तो आप देखो क्या होता है। अगर मैं दोबारा रन करके इसे दोबारा कंट्रोल भी प्रेस करके मैं रन करके बताऊं तो क्या होगा, ऊपर से ज़्यादा नीचे आ जाएगा। देखो और एक्स से टेन ही रहेगा। तो ये एक्स वाई का यूज है, सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है और सबसे ईजी रहता है ये यूज करने में। तो हम इसे अभी क्या करते हैं, एक्स से टेन और वाई से टेन कर देते हैं और हम प्लेस को ही यूज करेंगे आगे चल के भी, ठीक है। बस ये आपको ये समझना है कि पैक क्या करता है, ग्रिड क्या करता है, प्लेस क्या करता है, तीनों के बारे में मैंने बता दिया, लेकिन अब हम प्लेस ही यूज करने वाले हैं क्योंकि ये ईजी रहता है। उसके बाद हम क्या करते हैं, इसमें बीजी यूज कर सकते हैं। बीजी का मतलब है बैकग्राउंड कलर। अगर हमें चेंज करना हो अपनी लेबल का तो यहाँ हम बीजी लिख के यहाँ कह सकते हैं कि रेड। जैसे हम यहाँ रेड रखेंगे, अगर मैं रन करके दिखाऊं तो हमारे इसका जो कलर है वो रेड हो जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पर रन किया है, अब ये आप देख सकते हैं मेरे इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो रेड हो गया। तो ये हम बीजी जो होता है वो लेबल के कलर को रेड करने के लिए, मतलब रेड मतलब कलर को बदलने के लिए होता है। बीजी का मतलब बैकग्राउंड। ऐसे ही होता है एक एफ जी। एफ जी का मतलब होता है फोरग्राउंड। एफ जी का मतलब है फोरग्राउंड। जैसे मैंने इसका कलर व्हाइट कर दिया, अगर मैं इसे रन करूँ, अब अभी अगर मैं रन करूं तो बैकग्राउंड में ब्लैक आएगा, जो टेक्स्ट का कलर है वो व्हाइट आएगा। देख सकते हैं जो टेक्स्ट का कलर है वो व्हाइट आएगा। तो ये हमारा होता है बीजी और एफ जी, ये हम आप समझ गए होंगे। उसके अलावा आप विड्थ और हाइट सेट कर देते कर सकते हैं। जैसे मैं करूं, अभी मैं विड्थ ऐड करके बता देता हूं, मैं टेन ऐड करता हूं, ठीक है। मैं एक तरफ इसे नीचे आके इधर से करता हूँ, थोड़ा सा इधर कर लेते ताकि हमारी जो स्क्रीन पे ही रहे सब कुछ। तो मैं विड्थ क्या है, विड्थ मैंने कर ली है और मैं हाइट भी यहाँ पे कर देता हूँ, हाइट मैं टेन कर देता हूँ। अगर मैं इसे अब रन करूँ तो आप देखो क्या होता है कि जो हमारा देखो विड्थ और हाइट हमारी डिसाइड होगी कि विड्थ इतनी है हाइट इतनी है। तो ये हमारा विड्थ और हाइट होता है। उसके अलावा आप बी डी है, फॉन्ट है, टेक्स्ट वेरिएबल है, बिट मैप है, इमेज है। ये जो इमेज होता है आप इसमें इमेज इसमें इमेज लेके इमेज ऐड कर सकते हैं, लेकिन इमेज के बारे में मैं आगे चल के बताऊंगा। और यहाँ पर जो टेक्स्ट वेरिएबल होता है ये एक वेरिएबल होता है कि मान के चलो आपको कुछ ऐड कराना है तो इसकी टेक्स्ट वेरिएबल आप यहाँ टेक्स्ट वेरिएबल पास कर सकते हैं, इसमें टेक्स्ट वेरिएबल पास करके इसमें पास करा सकते हैं। इसके बारे में भी मैं आगे बताऊंगा, बस आपको ये समझना है कि लेबल क्या होता है और इनके बारे में जो सारी चीज़ें हैं, फॉन्ट हुआ, इसमें आप फॉन्ट भी लगा सकते हैं फॉन्ट लिखकर। तो इनके बारे में आगे चल के आपको सारा बताऊंगा कि लेबल क्या होती है। अभी लेबल को हम यहीं तक रखते हैं। तो अब देखने वाले हैं Entry Box को और Button को। अभी हमने देखा है लेबल के बारे में, अब हम देखने वाले हैं Entry Box और Button के बारे में। Entry Box क्या होता है और Button क्या होता है ये मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैंने अपने एक सॉफ्टवेयर पहले ही खोल रखा है जो मैंने बना रखा है। जो ये होती है ये लेबल होती है और जो यहाँ पर लिखने का ऑप्शन है ये Entry Box होता है। और जो ये Button है, ये हमारा Button जो होता है, ये Button ये हमारा होता है Button, ठीक है। तो हम बात करने वाले हैं सबसे पहले Entry Box की और उसके बाद हम बनाएंगे Button. तो देखते हैं कि Button को कैसे बनाते हैं और क्या होता है। हमने लेबल पहले ही बना रखी थी, लेकिन अब हम बनाने वाले हैं Button को। तो मैं यहाँ पर एक कमेंट्स लिख के कह देता हूँ ये लेबल है और यहाँ से स्टार्ट है हमारा।
Button, ठीक है। यहाँ Entry Box और उसके नीचे हम रखते हैं Button. तो इस तरीके से हम रखते हैं ताकि आपको भी समझ में आए कि हम कर क्या रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब Entry Box बनाएंगे। Entry Box बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक वेरिएबल कुछ भी रख सकते हैं और यहाँ पर आपको एंट्री लिखना है, ठीक है। एंट्री लिखने के बाद आपको, ठीक है, यहाँ पर आपको विंडो का नाम लिखना है। जैसे मास्टर है ना, ऐसे ही यहाँ पर मास्टर क्या बताया था मैंने, हमारा क्या है मास्टर विन, ठीक है। इस तरीके से आपको यहाँ विन पास करना है और यहाँ पर आप यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, इसे पैक कर सकते हैं, मतलब प्लेस कर सकते हैं। अगर मैं ऐसे रन करूं तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि बिना पैक करे या ग्रिड करे या फिर हम प्लेस करें, हम इसे दिखा नहीं सकते। तो दिखाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, वेरिएबल के साथ आपको प्लेस फंक्शन का यूज कर सकते हैं। लेकिन प्लेस फंक्शन के साथ आपको ये बताना होता है कि आप कहाँ प्लेस करना चाह रहे हैं। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ, मैं एक्स से इधर से, मतलब मैं इसे करना चाह रहा हूँ जो हमारा Label है उससे आगे, मतलब Label यहाँ तक का है हमारा, तो हम क्या चाहते हैं कि 80 से हो और जो टॉप है वो 10 ही रहने दीजिए, ठीक है। अगर मैं इसे अब रन करूँ इस Entry Box को, तो आप देखना कि ये देखो सही बैठा है। तो यहाँ पर हमारा ये बॉक्स आ चुका है। अगर हम लिख सकते हैं ये हमारा क्या है, Entry Box है। लेकिन इस Entry Box को भी हम अच्छी तरीके से दिखा सकते हैं। देखो जैसे मैंने अपना ये सॉफ्टवेयर बना रखा है Tkinter की हेल्प से, देखो कितना अच्छा लग रहा है और ये हमारा कितना घटिया लग रहा है। तो हम देखने वाले हैं कि ये कैसे बनाते हैं अच्छी तरीके से। तो उसके लिए यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं अच्छा बनाने के लिए। देखो सबसे पहले बीजी और एफजी। एफजी का मतलब मैंने बताया फोरग्राउंड कलर और बीजी का मतलब बताया बैकग्राउंड कलर। अगर आप इसमें बैकग्राउंड कलर रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं। जैसे मुझे रेड रखना है और इसका एफजी रखना है तो मैं यहाँ पर वाइट रख सकता हूँ, ठीक है। अगर मैं इसे अब रन करूं और रन करके दिखाऊं तो मेरा जो Entry Box का बैकग्राउंड कलर वो रेड हो गया और जो मैं टेक्स्ट लिखूंगा वो वाइट में आएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से कि आप इस तरीके से इसमें रख सकते हैं अगर आपको कलर वलर रखना है। उसके अलावा आप इसमें विड्थ और हाइट सेट कर सकते हैं कि विड्थ कितनी रखनी है मुझे। अगर मान के चलो विड्थ मुझे रखनी है टेन पिक्सल और हाइट रखनी है इसमें मुझे टेन, तो आप देखो कि क्या होता है। अगर मैं इसे रन करके दिखाऊं तो आप देखो कि कुछ चेंजिंग तो ज़रूर हुआ होगा। अभी कुछ मिस्टेक आ गई है, देखते क्या ही है, ठीक है। तो यहाँ पर विड्थ हाइट रखी है मैंने तो कुछ दिक्कत है, एक मिनट मैं इसे कर देता हूँ सही है, कुछ तो कुछ गलत हुआ है, एक बार दोबारा रन करके हम चेक कर लेते हैं। तो विड्थ हाइट रखने के लिए अभी बताता हूँ क्या रख। सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, हाइट रखता हूँ, ठीक है। हाइट रखने के लिए मैं इसमें रखता हूँ, जैसे मैंने यहाँ 25 रखा। अभी देखता हूँ मैं कि डबल कोलन के अंदर करने से कुछ एरर दिखा रहा है, देखता हूँ क्या एरर है, जो कि एरर नहीं आना चाहिए। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि एक मिनट मुझे एरर देख लीजिए।
ठीक है, हाइट ये कह रहा है कि इसे पता नहीं लग रहा है कि क्या कर रहे हैं आप, तो आप इस तरीके से ना करके मैं दूसरा तरीका आपको बता देता हूँ वेबसाइट से उठा के, ठीक है, अपनी वेबसाइट से उठा के कि बटन की इसे Entry Box की कैसे बढ़ाई जाती है, ठीक है। तो एक मिनट रुकिए, मेरी वेबसाइट ये पहले हैंग हुई हुई है, तो मैं यहाँ पर अभी बता देता हूँ कि विड्थ और हाइट क्यों काम नहीं। उससे पहले मैं बीडी के बारे में बता देता हूँ। जो बीडी है उससे क्या कर सकते हैं, जैसे आप सॉफ्टवेयर दे सकते हैं कि अंदर की तरफ को हो रहा है, अंदर की तरफ को जो ये हो रहा है दिखाई दे रहा है, तो आप बीडी की हेल्प से कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ रन करूंगा तो आप देखना कि बीडी की हेल्प से इसके अंदर का देखो कितना बढ़िया बन गया अभी। तो देखो इस तरीके से आप इसे चेंज कर सकते हैं बीडी की हेल्प से। इसके अंदर आप फॉन्ट भी लगा सकते हैं, जैसे कि आपको फॉन्ट लगाना है, मुझे फॉन्ट का नाम नहीं पता पर मैं बता रहा हूँ कि किस तरीके से आपको लगाना है। इस तरीके से आप लगा सकते हैं, साइज भी रख सकते हैं। इसमें कई ऑप्शन आते हैं, जैसे एरियल रख लेते हैं हम, एरियल तो पता ही है, A A R I L Arial, पता नहीं मुझे फ़ॉन्ट का भी नाम नहीं पता एरियल है क्या है। तो हम यहाँ पर ऐसे तरीके से यहाँ पर हम फॉन्ट का नाम लिख सकते हैं और यहाँ पर मैं साइज लिख सकते हैं कि क्या साइज देना चाहते हैं। तो इस तरीके से आप इसमें फॉन्ट भी रख सकते हैं कि आपको फॉन्ट चेंज करना हो तो इस तरीके से आप फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। उसके बाद इसमें कमांड्स लिख सकते हैं। कमांड हम जब यूज़ करते हैं जब हमें कोई फंक्शन रन कराना हो या फिर फंक्शन इससे डेटा लेना हो, वो टेक्स्ट वेरिएबल यूज़ करते हैं। तो मैं पहले टेक्स्ट वेरिएबल के बारे में बता देता हूँ कि टेक्स्ट वेरिएबल क्या होता है। जैसे मैंने यहाँ टेक्स्ट वेरिएबल डाला, ठीक है, मैंने जैसे मैंने टेक्स्ट वेरिएबल डाला तो यहाँ आपको वेरिएबल का नाम लिखना पड़ता है कि वेरिएबल क्या है। जैसे मैंने वेरिएबल का नाम लिख दिया वार। अब वार जब हम बनाते हैं ना इसमें, तो हमें पहले वार क्रिएट भी करना पड़ता है। जैसे कि मान के चलो वार क्रिएट करने के लिए मुझे यहाँ लिखना पड़ेगा स्ट्रिंग वार, ठीक है, स्ट्रिंग वार। तो इस तरीके से आपको Tkinter में मतलब इस तरीके से आपको पहले वेरिएबल क्रिएट करना पड़ता है और जो उसका नाम यहाँ है उसे पास करना पड़ता है। अगर आप देखें तो अगर मैं इसे प्रिंट कराऊं, जो हमने वार अभी तक वार जो बनाया है ये वेरिएबल, ठीक है, खैर प्रिंट नहीं करा सकते क्योंकि जब तक इसे हम बटन नहीं लगाएंगे, बटन के थ्रू डेटा नहीं लाएंगे तो हम इसे प्रिंट नहीं करा सकते। पर आप ये समझ लीजिए कि अगर आपको वेरिएबल बनाना है तो इस तरीके से बनाएंगे, ठीक है। अब अभी तक आपको ये पता लग गया कि आपको क्या किस तरीके से ये काम करना होता है, ठीक है। हाइट और विड्थ आप लगा सकते हैं, वैसे लग जाता है, मैं अभी कुछ दिक्कत दिखा रहा है इसमें जो कि नहीं दिखानी चाहिए थी। एक मिनट, मैं एक बार और लगा के ट्राई करता हूँ कि अगर हाइट विड्थ में लगाता हूँ, इसमें फाइव फोर लगा के चेक करता हूँ कि क्या होता है। एक बार, एक मिनट गलत कर दिया मैंने, मैं एक बार रन करके दिखाता हूँ आपको क्या होता है। देखो यहाँ पे देखो ये विड्थ काम कर गई, मैंने यहाँ पर विड्थ फाइव लिखी तो यहाँ पर काम कर गई। अगर मैं इसे दस लूँ, अगर मैं इस विड्थ को दस करूं तो आप देख सकते हैं विड्थ और बढ़ती जा रही है। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आप इसे बीस कर देता हूं, इसे विड्थ और हाइट को हटा ही देता हूं, आप बस यूज़ कर लेना कि विड्थ और हाइट को, पता नहीं पहले क्यों एरर दे रहा था जो कि एरर नहीं आना चाहिए था, और आप समझ गए हैं कि विड्थ और हाइट को भी कैसे ऐड करना है। कि एक फंक्शन को मैंने बता दिया, इसमें रह गया बस कमांड। अभी मैं इसकी हेल्प से बताता हूँ कि क्या हम कर सकते हैं, ठीक है।
तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर कमांड जो यूज होता है वो बटन में यूज होता है, बाकी जो सेम फंक्शन है ये बटन में भी आप अप्लाई कर सकते हैं इन फंक्शनों को। तो बटन बनाने के लिए आपको बटन का एक वेरिएबल बनाना पड़ता है, जैसे मैं btn बना देता हूँ, और btn बनाने के बाद यहाँ का आपको, आपको यहाँ क्या करना पड़ता है, उसका कहाँ पर आपको रखना चाह रहे हैं मास्टर, और ऑप्शन क्या है। सबसे पहले तो हम इसका टेक्स्ट दे देते हैं कि टेक्स्ट क्या रखना है। मैं टेक्स्ट मान के लो सम सबमिट रखना है, ठीक है। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, और मैं इसे प्लेस भी कर देता हूँ। प्लेस मुझे एक्स से क्या करना है, टेन ही करना है, और जो वाई से थोड़ा सा नीचे करा देता हूँ मैं इसे, वाई से मैं अस्सी करा देता हूँ। अगर मैं इसे अब रन करूँ तो आप देख सकते हैं कि बटन को क्रिएट करने का इस तरीके से तरीका है। ये बटन अब देखना कि यहाँ पर आ जाएगा। अगर मैं इसे रन करूं तो आप देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर बटन शो हो गया, लेकिन इसका जो कलर है वो अभी सेम ही उसके जैसा ही हो गया। तो इस कलर को भी बदलने के लिए हम क्या करते हैं, बीजी लिखते हैं पहले, और बीजी में कहते हैं इसका कलर जो हमारा ग्रीन कर दो, ठीक है। और जब हम दोबारा रन करके देखते हैं क्या बीजी का इसका कलर ग्रीन होता है या नहीं होता, तो आप देख सकते हैं इसका कलर ग्रीन हो गया है, ठीक है। अब अगर हम इसे प्रेस करेंगे तो देखो कुछ भी नहीं हो रहा है, पर बटन बन गया है, तो ये बटन हो गया। अब हम क्या करने वाले हैं, जो कमांड है ना इसकी, मतलब अब हम क्या करने वाले हैं, अब यहाँ इस कमांड के थ्रू हम देखने वाले हैं कि इस जो कमांड है यहाँ होती है, कमांड का क्या यूज होता है यही देखने वाले हैं। अब मान के चलो हमने क्या बनाया है, एक वेरिएबल बनाया वार, और जो कि हम चाहते हैं कि जो ये, हम क्या चाहते हैं, अब देखो हम ये चाहते हैं कि जो ये डेटा है ना, ये जो डेटा है हम इसमें कुछ भी एंटर करें, जैसे हम सबमिट करें ना तो ये यहाँ आ जाए। तो अब हम ये करने वाले हैं। अब ये करेंगे कैसे यही देखते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर बटन में क्या लिखना होता है, कमांड लिखना होता है, ठीक है। कमांड लिख के आपको यहाँ पर कोई फंक्शन का नाम देता देना होता है। और फंक्शन का नाम हम कुछ भी दे सकते हैं, जैसे हम मान के लो फंक दे दिया। अब हमें इस फंक्शन को क्रिएट करना होता है। फंक्शन ज़्यादातर आप ऊपर ही क्रिएट करना, इसमें फंक्शन आप ऊपर ही क्रिएट करना। अब देखो क्या होता है, अभी हमने फंक नाम का यहाँ पर बता दिया कि हम एक फंक्शन है फंक नाम का, तो हम यहाँ क्या करते हैं, डेफ बनाते हैं और फंक नाम का बनाते हैं फंक्शन, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, हम करना चाह रहे हैं जो ये वार है ना, जो Entry Box में वार है उसकी वैल्यू हम प्रिंट करना चाहते हैं। तो प्रिंट करने के लिए सबसे पहले वार डॉट गेट लिखना पड़ेगा। आपको जो वैल्यू है उसे निकालने के लिए वार डॉट गेट फंक्शन होता है पाइथन में, उसकी हेल्प से आप उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। और वैल्यू निकालने के साथ साथ अब हम क्या करते हैं, एक लेबल बना के उसमें प्रिंट कर देते हैं। लेबल एक और बना के हम प्रिंट कर देते हैं। जैसे ये लेबल को मैं सेम कॉपी कर लेता हूँ और इसका बस ये चेंज कर देता हूँ कि एक्स से बीस से स्टार्ट हो और जो वाई से सौ से स्टार्ट हो। हम क्या चाहते हैं, जो ये टेक्स्ट है ना इसका नथिंग पहले दिखा देंगे कि नथिंग कुछ नहीं है, पहले हम दिखा देंगे N O T H I N G ठीक है। पहले हम दिखा देंगे कि नथिंग, कुछ भी डेटा नहीं है, लेकिन जब ये हम बटन पे क्लिक करेंगे, मतलब मेरा कहने का मतलब है अगर मैं इसे अभी रन करके दिखाऊं, एक बार मैं इसे रन करके दिखा देता हूं। अगर मैं एक बार रन करूं कुछ बिना कुछ एरर के तो क्या आता है देखते हैं। तो एक बार मैंने रन किया, देखो अभी यहाँ क्या आ रहा है, जैसे हम यूजर अभी क्या आ रहा है, नथिंग आ रहा है। इसे मैं थोड़ा सा इसका चेंज कर देता हूँ, लेबल का थोड़ा सा आगे बढ़ा के, मतलब नीचे और आगे बढ़ा देता हूँ। पहले तो मैं नीचे बढ़ाने के लिए 40 कर देता हूँ और इसे 120 कर देता हूँ, ठीक है। अगर मैं अब रन करूँ तो अभी दिखाऊँ कि क्या होता है। देखो यहाँ नथिंग आ रहा है, लेकिन हम क्या चाहते हैं कि जैसे इस, इस जो टेक्स्ट बॉक्स में जो भी हम लिखें और सबमिट करने पर वो यहाँ आ जाए, तो वो कैसे आएगा यही मैं बताता हूँ। वो कमांड फंक्शन की मतलब एक फंक्शन बनाना पड़ेगा हमें, जो हमने बटन पे लगा दिया कि कमांड फंक नाम का एक फंक्शन है। अब हम यहाँ बता रहे हैं कि जब हम फंक्शन को कॉल करें तो वो पहले तो उसकी वैल्यू को गेट करे, उसके बाद उसके बाद एक फंक्शन होता है कॉन्फिग नाम का। तो इसमें पहले क्या है, नथिंग है, लेकिन हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं जो एल बी एल है, मतलब इसका जो वेरिएबल है ये, इसका जो वेरिएबल है ये, हम क्या चाहते हैं इसमें एक वेरिएबल हमें बनाना पड़ेगा। इसमें भी, इसके लिए एक भी हम वेरिएबल बना देते हैं, एक आ, कौन बना देते हैं और यहाँ पर स्ट्रिंग वार कर देते हैं, ठीक है। इसका भी हमें एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा और इस यहाँ पर हमें पास करना पड़ेगा टेक्स्ट वेरिएबल, ठीक है। और यहाँ पर हमें टेक्स्ट वेरिएबल का नाम कौन रख देते हैं, ठीक है। तो हमने कौन रख दिया। तो हम क्या कह रहे हैं अब, हम क्या कह रहे हैं कि पहले इस Entry Box की वैल्यू लो जो इसमें Entry Box में आया है, मतलब इस Entry Box में जो वैल्यू आई है वो यहाँ पे लो वार डॉट गेट की हेल्प से, वार का मतलब एक वेरिएबल से, और जो जैसे सबमिट करे तो यहाँ हम प्रिंट कराएं कहाँ पर, जहाँ नथिंग आ रहा है। कहाँ प्रिंट कराएं, जहाँ नथिंग आ रहा है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, नथिंग जहाँ आ रहा है तो सबसे पहले देखो उसका वेरिएबल क्या है। तो उसके वेरिएबल नाम है हमारा कौन, कौन डॉट कॉन्फिग करके हम क्या कह देते हैं, text is equal to var कह देंगे। नहीं, हम यहाँ इस तरीके से कह सकते हैं कि यहाँ हम इस तरीके से कह सकते हैं कि वार डॉट, इसे एक ही लाइन में हम कर सकते हैं, यहाँ भी हम कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके से भी आप इसे चेंज कर सकते हैं। अगर मैं इसे रन करूं, देखते हैं टेस्टिंग करके क्या ये सही होता है, क्या दिक्कत है। तो देखो पहले क्या है, हमारा आना चाहिए नथिंग, जो कि नहीं आ रहा है, देखते हैं क्यों नहीं आ रहा। चलिए पहले हम डाल के देखते हैं दानिश, और जैसे मैं इस बटन पर क्लिक करूँ तो कुछ एरर दिखाया, जो कि एरर देखते हैं क्या है। कॉन्फिग, एक मिनट, जो हमें इसका टेक्स्ट को कॉन्फिग करना था, पहले हम चेक कर लेते हैं कि इसका टेक्स्ट आ रहा नहीं आ रहा। तो यहाँ पर हम ऊपर करके टेक्स्ट को चेक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ एक एक्स वेरिएबल में लेके हम यहाँ प्रिंट करा सकते हैं, ठीक है। एक्स को हम प्रिंट करा सकते हैं। उसके अलावा जो टेक्स्ट यहाँ पे हम रैंडमली कह देंगे कि चेंजेस, ठीक है। अगर मैं इसे अब रन करके देखूं कि रन होता है या नहीं होता है, क्या एरर दिखाता है, क्योंकि जब हम ये लॉजिक बनाते होते हैं तो हमें एरर का भी सामना करना पड़ता है। जैसे मैंने यहाँ लिखा तो देखो, जैसे मैंने यहाँ किया तो यहाँ पर फिर एरर आया, क्या एरर आया देखते हैं, स्ट्रिंग वार नॉट कॉन्फ़िग, ये यानी कि इसे कॉन्फ़िग नहीं कर रहा है, देखते हैं क्यों नहीं कर रहा है, ठीक है। इसे हम हटा के एक बार देखते हैं कौन को, कि इसे हटा के अगर देखें तो स्ट्रिंग वार को, और यहाँ कहें सीधा लेबल का टेक्स्ट जो एल बी एल है उस तरीके से कहें तो देखते हैं क्या होता है। इस तरीके से भी हम करके देख लेते हैं कि अगर ये काम कर जाता है तो ठीक है, नहीं तो मैं आगे जाके इसके बारे में और बता दूंगा। जै, जैसे मैंने ये किया तो जैसे मैंने सबमिट किया, देखो आप देखोगे चेंजेस आ गया। यानी कि जैसे मैंने यहाँ पे कुछ भी लिखेंगे, पहले क्या रन किया, अभी हम इसे अपडेट कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम अपडेट कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम अपडेट एक्स को कर देते हैं क्योंकि एक्स की वैल्यू हमने यहाँ ली और यहाँ एक्स को अपडेट कर देते हैं। अगर मैं इसे रन करूँ अब, अब देखना क्या होता है, ठीक है। अभी यहाँ पहले क्या आ रहा है, नथिंग आ रहा है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, यहाँ दानिश लिख रहे हैं और कुछ भी नाम लिख रहे हैं कि जैसे दानिश लिखा और जैसे सबमिट किया आप देखो दानिश आ गया। तो इस तरीके से आप इसे चेंज कर सकते हैं और देख सकते हैं कि मैंने क्या लॉजिक लगाया सिंपल। वैसे मैंने रैंडमली बनाना बनाया आपके लिए, वैसे मैं केवल बटन के बारे में और Entry Box के बारे में बता रहा था, लेकिन मैं कॉन्फ़िग फंक्शन और कमांड फंक्शन का भी मैंने यहाँ पे इस्तेमाल बता दिया कि आप एक फंक्शन के थ्रू कैसे वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। अभी तक हमने देख लिया कि बटन क्या होता है, Label क्या होता है, Entry Box क्या होते हैं और कमांड फंक्शन से क्या हम चेंज कर सकते हैं। जो Label है आप इसका वेरिएबल लेता है और ये चेंज कर देता है। कॉन्फ़िग टेक्स्ट जो है इस टेक्स्ट को कॉन्फ़िग कर सकता है, आप चाहे तो इसका बैकग्राउंड कलर भी कॉन्फ़िग करा सकते हैं। जैसे मैं मान के चलो मैं अब इसका बैकग्राउंड कलर ग्रीन करा देता हूँ, जो पहले था रेड था अब ग्रीन करा देता हूँ। अभी मैं रन करके दिखा देता हूँ कि क्या होता है। अभी देखते हैं क्या होता है। देखो अभी क्या है, इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो रेड है, लेकिन मैंने क्या कहा, जैसे इसके अंदर कुछ लिखा जाएगा, जैसे दानिश लिखते हैं तो नथिंग का कलर कलर भी चेंज होगा और वैल्यू भी आएगी। तो देख सकते हैं आप इस तरीके से चेंज करा सकते हैं। ये Entry Box और हमारा Label और जो बटन है उसका इस्तेमाल है। तो हमने अभी तक इतने फंक्शन देख लिए हैं और यही हमारा Entry Box में इसका ही और बटन का भी यही इस्तेमाल होता है। तो मैं आपको बता दूं, कॉम्बो बॉक्स एक ड्रॉप डाउन जैसा लिस्ट होता है जिसमें आप कॉम्बो बॉक्स को जब इस्तेमाल करते हैं जब आपको चॉइस करके वैल्यू को ऑप्शन कराना हो, मतलब लेना हो। जैसे कि मान के चलिए आपके पास जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई ये सब होते हैं, तो इसे अगर इनकी वैल्यू को लेना होता है तो आपको कॉम्बो बॉक्स का इस्तेमाल करना होता है। तो चलिए इसके बारे में एक एक चीज बताता हूँ और कैसे इसे इंप्लीमेंट करते हैं ये भी मैं आपको बता दूँ। चलिए कंप्यूटर स्क्रीन में चलते हैं। कॉम्बो बॉक्स को इस्तेमाल करने से पहले सबसे पहले आपको टीटीके इंपोर्ट करना पड़ता है। टीटीके इंपोर्ट कहाँ से करना है बताता हूँ। आपको लिखना है फ्रॉम Tkinter इंपोर्ट टीटीके, आपको ये इंपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। आपको ये इंपोर्ट करना पड़ता है अगर आपको कॉम्बो बॉक्स को इस्तेमाल करना है। उसके अलावा अगर आपको कॉम्बो बॉक्स को इस्तेमाल करने के लिए आपको एक वेरिएबल बनाना है, ठीक है। मान के चलिए आपने वेरिएबल बनाया, ठीक है, एक वेरिएबल बना लेते हैं पहले स्ट्रिंग वार का, ठीक है। ये हमें वेरिएबल इसलिए बनाना पड़ता है क्योंकि हम इसकी वैल्यू भी लेके हम प्रिंट कराएंगे। तो हमने एक वेरिएबल बना लिया। कॉम्बो बॉक्स को क्रिएट करने के लिए उसका एक और वेरिएबल बनाना पड़ता है। जैसे मान के चलिए हम एक COM रख लेते हैं इसका नाम, और यहाँ पर लिखना होता है आपको TTK combo box लिखना होता है, और इसके अंदर दो चीज पास करनी होती है जो कि आपको मैंने बताया मास्टर ऑप्शन। मास्टर का मतलब आप जो विंडो बनाए वो, ऑप्शन का मतलब कि आप जो इसमें ऑप्शन रखना चाह रहे हैं वो आप इसमें रख सकते हैं। जैसे कि मैं इसमें अभी दूसरा ऑप्शन जो रख देता हूँ विड्थ का रख देता हूँ मैं 27 इसकी विड्थ कुछ भी रख लेता हूँ, ठीक है।
अभी तक हमने ये कर लिया, लेकिन अभी तक हमने इसे ना ही पैक करा ना ही इसके अंदर वैल्यूज डाली। मैंने यहाँ पर कुछ इसकी इंपॉर्टेंट चीज़ लिख रखी है फंक्शन जो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि स्टेट हुआ, वैल्यूज हुआ, करंट हुआ, बाइंड हुआ, background, foreground, width, height, BD, font, ये सब आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं इसमें जो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने कुछ इनके बारे में आपको पहले भी बता दिया, लेकिन फिर भी मैं आपके थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ। देखो, सबसे पहले हम यूज़ करते हैं स्टेट। स्टेट क्या होता है, आप तो चाहे ये स्टेट यहाँ भी यूज कर सकते हैं। जैसे ही हम स्टेट लिख देते हैं ना और कह देते हैं कि हाँ रीड ओनली, अगर मैं इसे रन करूं तो देखता हूं क्या होता है। एरर आएगा तो हम दूसरी जगह यूज कर सकते हैं इसे, नहीं तो हम और जगह यूज कर सकते हैं। देख सकते हैं ये एरर दिखा रहा है, तो हम इसे क्या अभी इसे हटा के बताता हूँ कि रीड ओनली को कहाँ यूज करना। सबसे पहले हम इसे पैक प्लेस कर देते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम इसे प्लेस कर देते हैं एक्स से टेन और वाई से टेन। अगर मैं इसे रन करूँ अब तो आप देख सकते हैं क्या दिखाता है। तो यहाँ पे कुछ एरर दिखा रहा है जो कि combo box dot T T के, आप देख, पहले मैं इसका एरर देख लेता हूँ क्या एरर दिखा रहा है। String var is not, string var is मतलब नेम हमने जो डिफाइन किया है स्ट्रिंग वार, अच्छा कैपिटल वी रखना था हमें यहाँ, तो स्मॉल we हमने रख दिया। अब हम इसे दोबारा रन करते हैं, देखते हैं क्या रन होता है या क्या होता है। देख सकते हैं आप जो कॉम्बो बॉक्स है ये है, जैसे हमें ड्रॉप डाउन लिस्ट है इसके अंदर जो आना, देखो अभी इसमें हम लिख भी सकते हैं। अगर हम इसे लिख, सबसे पहले इसके अंदर वैल्यू डालने चाहते हैं, ठीक है, सबसे पहले हम वैल्यू डालना चाहते हैं, तो वैल्यू डालने के लिए हम क्या करना पड़ता है, सी ओ एम लिखना पड़ता है। और यहाँ पे आप इस तरीके से वैल्यूज डाल सकते हैं और यहाँ पर आपको लिस्ट के उसमें डालना होता है। जैसे कि मान के चलो आपको डालना है जन, ठीक है, आपको फिर डालना है एक, एक मिनट, इस तरीके से मैं इसे स्टेप बाय स्टेप सही से कर देता हूँ, ठीक है, ऐसे। और मैं यहाँ कह सकता हूँ कि आ, अभी मैं यहाँ रख सकता हूँ फैब, फैब, और जितने भी आप इस तरीके से आप रखना चाहते हैं जो चेंज नहीं होने वाला है, इस तरीके से आप रख सकते हैं। अगर मैं इसे रन करूं तो शायद इसके अंदर जनवरी और फरवरी आ जाने चाहिए। अभी इसे मैं रन करता और देखो यहाँ पर जनवरी और फरवरी आ गई। आप इसमें कितने भी वैल्यू रख सकते हैं, आपकी मर्जी है। लेकिन अभी क्या है, हम चेंज कर सकते हैं। जैसे हम लिखते हैं तो हम चेंज हो जाता है। हम इसे कैसे रोकें, इसे रोकने के लिए आप स्टेट का यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप कह देंगे स्टेट आप यहाँ लिखना और यहाँ पर कहना रीड ओनली, रीड ओनली, इस तरीके से जैसे आप रीड ओनली लिख देंगे तो आप इसमें चेंज नहीं कर सकते। देखो अभी क्या है, लिखने का ऑप्शन खत्म हो गया और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखने का ऑप्शन यहाँ खत्म हो चुका है। तो इस तरीके से हम कॉम्बो बॉक्स का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हम यहाँ पर आ, हम यहाँ पर जैसे हम जैसे रन करते हैं इस कॉम्बो बॉक्स को, आप देख सकते हैं जैसे हम रन करते हैं तो इसके एक मिनट इसे मैं दोबारा रन करके आपको दिखा देता हूँ।
जैसे मैं इसे दोबारा रन किया तो आप यहाँ देखना कि इसकी कोई भी वैल्यू यहाँ सेट नहीं है, जो कि ड्रॉप डाउन करने पर सेट होती है। तो उसे सेट करने के लिए आपको यहाँ पर करंट ऑप्शन का यूज़ करना पड़ता है। जो करंट फंक्शन है इसे यहाँ पर आपको कहना पड़ता है सी ओ एम, जो भी आपने वेरिएबल का वो बनाया है सी ओ एम, और यहाँ आपको कहना पड़ेगा करंट, करंट जीरो ऐड कर दो, क्योंकि ये जीरो से जो स्ट्रिंग हो, मतलब जो अरे होता है, मैंने आपको पहले भी बताया कि वो जीरो से स्टार्ट होता है। तो अब यहाँ देख सकते हैं यहाँ जनवरी आ गया और यहाँ पर आप देख सकते हैं जनवरी और फरवरी ये चीज़ें आ चुकी हैं। तो इस तरीके से आप कॉम्बो बॉक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे बाइंड फंक्शन होता है, बाइंड फंक्शन हम बाइंड करने के लिए यूज़ किया जाता है, जब हम प्रिंट कराते हैं तो तब हम बाइंड फंक्शन का यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से आप foreground, background, width, height, B D, font, text variable, text variable को मैंने आपको पहले भी बताया, टेक्स्ट वेरिएबल आप यहाँ लिख के इसे टेक्स्ट वेरिएबल वेरिएबल करके आप यहाँ पर इसके थ्रू आप इसकी वैल्यू को भी गेट कर सकते हैं। वैल्यू को गेट करने के लिए मैं आपको बता दूं तो क्या करना होगा, यहाँ आपको एक फंक्शन बनाना होगा। मैंने आपको बताया एक बटन बनाना होगा, एक फंक्शन बनाना होगा। इसके बारे में हम बस ये समझ लीजिए कॉम्बो बॉक्स क्या होता है, इसमें क्या क्या होते हैं। जो मेन चीज़ है मैंने आपको बता दी है, इनके सारे बारे में आपको पता होगा जो कमांड है फंक्शन के अंदर यूज की जाती है। करंट बाइंड के बारे में मैं आगे चल के इसके बारे में बता दूंगा, कॉम्बो बॉक्स में बाइंड का क्या इस्तेमाल होता है और क्यों करते हैं। अभी तक आपको कॉम्बो बॉक्स समझ में आ गया होगा कि कॉम्बो बॉक्स क्या होता है। तो अब बात करने वाले हैं चेक बटन के बारे में। चेक बटन क्या होता है और हम इसे क्यों यूज करते हैं, तो चेक बटन के बारे में बता देता हूँ। जैसे आपके पास दो वैल्यू होते हैं ना कि मेल या फीमेल होता है, उनमें से एक सेलेक्ट करनी होती है, तो वहां पर चेक बटन का काम आता है। जैसे क्लिक करते हैं, चेक कराना होता है, तो हम बता देते हैं कि चेक बटन को कैसे क्रिएट करते हैं। और भी तरीके होते हैं कि बटन क्रिएट करने के, पर चेक बटन के बारे में आज बता देता हूं मैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने क्या करा, दो वेरिएबल बना रखे हैं यहाँ पहले, check button one, check button two. String variable बनाने के लिए स्ट्रिंग वार यूज किया जाता है, इंटीजर वेरिएबल बनाने के लिए इंट वार यूज किया जाता है। और यहाँ पर मैंने एक वैसे ही नाम रख लिया है इसका सेलेक्ट, और यहाँ पर मैंने चेक बटन लिख लिया है, ठीक है। चेक बटन जब आपको क्रिएट करना होता है तो चेक बटन लिखना होता है, उसके अलावा आप उसका विंडो का नाम रखना होता है जो आपकी विंडो है, उसके अलावा आप उसकी वैल्यू पास करते हैं कि आपको नाम क्या रखना है, ठीक है। तो आप अगर अब ये करें, अगर मैं इसे सेलेक्ट को सेलेक्ट को पैक करूं, पैक करके आपको दिखाऊं तो क्या होता है देखते हैं। इसे रन करके मैं आपको दिखा देता हूं। तो यहाँ पर एक मिस्टेक दिखा रहा है, check button is not define. एक मिनट में कैपिटल स्मॉल करके देखता हूँ कि क्या होता है, ठीक है। जैसे मैंने इसे रन किया तो आप देख सकते हैं कि ये स्मॉल था इसलिए मैंने कैपिटल भी लिख रखा था, आप इसे स्मॉल कर लें। देखो यहाँ पर मेल को चेक कराने के लिए आ गया, जैसे देखो ये मैं क्लिक कर रहा तो चेक बटन ये है, लेकिन हमें मान के चलो दो वैल्यू आपके पास, ठीक है। मैं चेक बटन एक तो ये क्रिएट कर दिया और एक एक और चेक बटन मैं क्रिएट कर देता हूँ जिसका नाम होगा फीमेल, ठीक है। मैं यहाँ पर फीमेल लिख देता हूँ, ठीक है, फीमेल लिख देता हूँ, और यहाँ पर जो इस पैक है सभी पैक कर देता हूँ सिंपली, ठीक है। अभी मैं इसे दोबारा रन कराया तो आप देखना कि इसकी दो वैल्यू आ गई, मेल आ गया और फीमेल आ गया, ठीक है। लेकिन हम में से इन दोनों की वैल्यू को कैसे गेट करें और इनकी वैल्यू कैसे डिसाइड करें कि हमारी ये क्या वैल्यू है, तो यहाँ पर काम आता है हमारा वेरिएबल का। देखो वेरिएबल तो हमने क्रिएट कर लिए, लेकिन जब हम कोई लेबल में या फिर Entry Box में यूज करते थे वहाँ करते थे यूज टेक्स्ट वेरिएबल, लेकिन हम यहाँ यूज करते हैं वेरिएबल। तो हम यहाँ वेरिएबल लिख देते हैं वेरिएबल, और यहाँ पर हम अपने वेरिएबल को पास कर देते हैं, ठीक है। यहाँ चेक बटन वन पास कर दिया, दूसरे में मैं पास कर देता हूँ वेरिएबल, दूसरे में पास कर देता हूँ मैं चेक बटन टू, क्योंकि हमने दो वेरिएबल बना रखे हैं, ठीक है। तो हमने दो वेरिएबल को यहाँ पास कर दिया, ठीक है। उसके बाद आपने टेक्स्ट भी पास कर दिया, आपने वेरिएबल भी पास कर दिया। उसके बाद आपको पास करना होता है on value, off value. On value का मतलब यह है कि जब आप क्लिक कराओगे तो जब मतलब चेक बॉक्स पर क्लिक होगा तो उसकी वैल्यू क्या होगी। ऑफ वैल्यू का मतलब होगा जब क्लिक नहीं होगा तब क्या वैल्यू होगी। इसके बारे में बताता हूँ कि चेक वैल्यू और ये वैल्यू क्या होती है। तो आपको यहाँ क्या पास करना है, एक यहाँ पर आपको पास करना है। सबसे पहले आपको ऑन वैल्यू पास करना है। ऑन वैल्यू हम क्या रखाते हैं, वन रखाते हैं। ऑफ वैल्यू हम क्या रखते हैं, ऑफ वैल्यू हम जीरो रख देते हैं, ठीक है। तो हमारी क्या होगा, जब चेक होगी, जब बटन पर क्लिक होकर डेटा आएगा तो वहां पर हमारा होगा वन, मतलब चेक बटन पे क्लिक होगा। अगर क्लिक नहीं होगा तो वहां पर हमारी वैल्यू आएगी जीरो। तो ये है, ऐसे हम इसमें कर देते हैं। दोनों में सेम ही वैल्यू पास करनी होती है एक साथ। अगर दोनों में से कोई एक डेटा मंगा रहे हैं तो आपको सेम ही ये पास करना होता है, ऑन वैल्यू और ये वैल्यू। तो हमने देख सकते हैं हमने अभी तक जो वैल्यू बना ली, हमने उनकी वैल्यू भी डिसाइड कर दी कि चेक होने पे क्या आएगा, ऑन मतलब चेक होने पे कौन सी वैल्यू आएगी और ये आएगी। तो अब इसका हमें एक फंक्शन बना के इसकी वैल्यू लेते हैं और देखते हैं कि इसकी वैल्यू क्या आती है। तो मैं यहाँ एक फंक्शन बनाता हूँ, डेफ फंक नाम का फंक्शन बना लेता हूँ, और यहाँ पर कहता हूँ मैं जो हमारा चेक बटन वन है उसकी वैल्यू को गेट करो, ठीक है। और गेट करके हम यही टर्मिनल में प्रिंट करा लेंगे, हम इससे इस वाले टर्मिनल में ही हम प्रिंट करा, करा लेंगे, क्योंकि हम नहीं चाहते कि उसकी लेबल बनाए या फिर दोबारा लेबल बना के वहीं प्रिंट कराएं। आप इस तरीके से लेबल बना के कॉन्फ़िग कर सकते हैं। मैंने आपको बताया था कि कॉन्फ़िग कैसे करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक फंक्शन बना लिया। अब मैं यहाँ पर बटन बना लेता हूँ। मैं B T N is equal to, यहाँ पर मैं बटन बना के क्या देता हूँ कि विंडो, और यहाँ पर टेक्स्ट इज इक्वल टू क्या देता हूँ मैं डाटा गेट। जैसे मैंने यहाँ फंक्शन बनाया तो मैं यहाँ कमांड में लिख देता हूँ फंक नाम का। आपको मैंने बता रखा कमांड हम यूज़ कब करते हैं। और यहाँ पर मैं आप जो पैक करते हैं ना, आप इस तरीके से भी पैक कर सकते हैं, यहीं कहीं इस तरीके से भी आप पैक कर सकते हैं। आप यहीं एक ही लाइन में पैक करना चाहते हो तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। देख सकते हैं मैंने यहाँ पर क्या करा, मैंने यहाँ पर एक तो बटन बनाया है और ऑन वैल्यू और ऑफ वैल्यू भी सेट कर रखी है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने फंक्शन बना के प्रिंट करा दिया। अब जब मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ इसका डेटा आएगा इस टर्मिनल पे। अगर मैं ऑन पे मेल पे क्लिक करूँ तो मेल की जो वैल्यू आएगी वो वन आएगी और फीमेल की वैल्यू जीरो आएगी। देखो मेल जो ऊपर पहले उसकी वन आई और फीमेल की जीरो आई। अगर मैं दोनों को ही सेलेक्ट कर दूं तो दोनों की वन वन आएगी। आप देख सकते हैं दोनों की वन वन आई। अगर मैं मेल को ऑफ कर दूं और यहाँ देखो ऊपर वन जीरो, यहाँ देखो ये जो मेल की वैल्यू जीरो आई और फीमेल की वैल्यू जो आप सेलेक्ट करेंगे उस तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑन वैल्यू ऑफ वैल्यू को अपने हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हैं, कैसा डेटा लाते हैं और कैसे गेट करते हैं मैंने आपको बता दिया है। तो चेक बटन के बारे में बस इतना ही। तो आप रेडियो बटन को देखने वाले हैं कि रेडियो बटन क्या होता है। अभी हमने देखा था कि चेक बटन क्या होता है। चेक बटन को आप तब इस्तेमाल करते थे जब हम मल्टीपल चीजें को सेलेक्ट कराना हो, लेकिन रेडियो बटन में क्या होता है, किसी एक वैल्यू को ही हम एक टाइम पर गेट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे, जैसे फी मेल और फीमेल में से हमें क्या चाहिए, केवल एक वैल्यू चाहिए। तो इसी को देखते हैं कि रेडियो बटन क्या होता है और हम कैसे इसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर साइड में ले रख, लिख रखा है कि हम रेडियो बटन में क्या क्या यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं रेडियो बटन बनाने के लिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, मैं एक वेरिएबल का नाम, पहले एक वेरिएबल बना लेता हूँ, ठीक है, वी आर इंट वार वेरिएबल एक बना लेता हूँ। और मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि वी कैपिटल कर देता हूँ मैं यहाँ का, और मैं एक रेडियो बटन क्रिएट करने के लिए एक रेडियो लिख लेता हूँ और यहाँ पर मैं कह देता हूँ R A D I O radio button, ठीक है। इस तरीके से आप रेडियो बटन को क्रिएट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपको विंडो का नाम लिखना है, उसके बाद आपको ऑप्शंस लिखने हैं। जैसे मैं इस टेक्स्ट का नाम दे देता हूँ मैं, जैसे मेल, ठीक है, मैंने इधर मेल दे दिया। सबसे पहले मैं इसे प्लेस कर देता हूँ ताकि आपको पैक कर देता हूँ मैं यहीं के यहीं, ठीक है। मैंने जैसे पैक किया, अगर मैं रन करूँ तो देखते हैं क्या रन होता है या नहीं। जैसे मैंने यहाँ पे मेल लिखा है विंडो पे, अगर मैंने इसे कंट्रोल भी प्रेस करके रन किया है अभी, तो रन करने के बाद थोड़ा कंप्यूटर टाइम ले रहा है, तो मैं देखता हूँ, देखो रन होके आ गया है मेरे पास। तो देख सकते हैं आप, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेल आ गया, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें मेल आ चुका है। अब मैं क्या चाहता हूँ कि मैं एक और फीमेल चाहता हूँ, ठीक है, मेल और फीमेल चाहता हूँ। मैं यहाँ पर फीमेल कर देता हूँ मैं, ठीक है, यहाँ पर मैं फीमेल कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैंने फीमेल कर दिया। अब अगर मैं इसे रन करूँ तो आप देखना क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर दोनों फीमेल इन पे दोनों पे ही सेलेक्ट है, ठीक है। तो जब दोनों पे सेलेक्ट होता है तो मुझे क्या करना होता है कि इसे वेरिएबल के थ्रू, मतलब इसके अंदर एक फंक्शन और होता है वैल्यू, ठीक है, उसकी वैल्यू देनी पड़ती है आपको। जैसे मैं यहाँ वैल्यू दे देता हूँ मैं, ठीक है, इसमें एक वैल्यू दे देता हूँ मैं, यहाँ वैल्यू भी पास कर देता हूँ। जैसे मैं वैल्यू इसकी मैं वन पास कर देता हूँ और इसकी भी मैं वन पास करके एक बार चेक करता हूँ कि वैल्यू वन पास करने से क्या होता है, और ताकि आपको मैं समझा सकूँ। जैसे मैंने यहाँ वन वैल्यू पास की तो यहाँ पे कुछ एक मिनट, तो आप देख सकते हैं इन दोनों में से एक ही वैल्यू इस टाइम पे देख सकते हैं कि यहाँ सेलेक्ट है। तो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ एक की वैल्यू मैं जीरो कर देता हूँ, एक की मैं वन कर देता हूँ। अभी मैं समझाने के लिए मैं आगे पीछे वैल्यू इसलिए करके देख रहा हूँ कि चेक करने के लिए कि क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे मैंने वन की, तो आप देख सकते हैं जैसे मैंने एक की वैल्यू जीरो की और एक की वैल्यू वन की, तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों एक टाइम पे सेलेक्ट नहीं हो रहे, केवल एक ही सेलेक्ट हो रहे। जो कि हम एक वैल्यू रख रहे थे तब एक साथ ही दोनों सेलेक्ट हो रहे थे। मैंने पहले की वैल्यू जीरो रख ली, जो मेल है इसकी जीरो है और इसकी फीमेल की मैंने वन रख दी। तो हमें अब पता है कि वैल्यू से हम इस टाइम चेंज करा सकते हैं, लेकिन हम क्या चाहते हैं कि एक बटन से सेलेक्ट मतलब इसकी वैल्यू को गेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हमने जो वेरिएबल बनाया है उसे वेरिएबल पास कर देते हैं, वेरिएबल को हम पास कर देते हैं वी डब्ल्यू ए आर, और यहाँ भी हम वेरिएबल को पास कर देते हैं। वेरिएबल को हम इसलिए पास करते हैं ताकि इसकी वैल्यू को हम गेट कर सकें, ठीक है। तो हमने अब तक ये काम कर लिया है कि एक बट, दो बटन बना लिए हैं, एक फीमेल का एक और मेल, फीमेल का एक मेल का, जो कि रेडियो बटन है। अब इनकी वैल्यू को हम गेट करते हैं। गेट करने के लिए हम सबसे पहले एक बटन बनाते हैं, ठीक है। मैं एक बटन बनाता हूँ यहाँ पर, विंडो टेक्स्ट उसका नाम लिख देता हूँ, जल्दी लिख रहा हूँ मैं, सब मिट कर देता हूँ। उसके अंदर एक कमांड फंक्शन के लिए मैं कमांड लिख देता हूँ, यहाँ फंक लिख देता हूँ, ठीक है। और यहाँ इसे भी डॉट पैक करा देता हूँ, ठीक है। और मैं क्या करना चाहता हूँ, जो ये दोनों वैल्यू है ना इसकी, इनमें से गेट होके आ जाए। और गेट होने के आएगी कैसे मैं दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे फंक्शन बनाया फंक, और मैं यहाँ कहता हूँ कि जो हमारा वेरिएबल वार है उसकी वैल्यू को गेट कर लो, ठीक है। अगर मैं इसे प्रिंट करूँ तो आप देख सकते हैं, जैसे मैं इसे प्रिंट करके अब रन करके दिखाऊं तो इसकी प्रिंट को बस सिंपल मैं वैल्यू को प्रिंट करा रहा हूं, ठीक है। मैं उसके ऊपर जो लेबल यूज़ करके हम उस पर भी करा सकते हैं कॉन्फ़िग के जरिए, मतलब विंडो के ऊपर ही। तो आप देखो जैसे मेरे यहाँ अभी फीमेल का सेलेक्ट है, जैसे मैंने प्रिंट किया तो आप देख सकते हैं इसकी वैल्यू जीरो आ गई, और जैसे मैं फीमेल पर सेलेक्ट करूँगा तो इसकी वैल्यू वन आएगी। तो आप समझ सकते हैं कि जो रेडियो बटन होता है हम क्यों यूज़ करते हैं। अब जैसे हमने इसकी वैल्यू वन करा दी तो आप यहाँ भी कह सकते हैं जो इसकी वैल्यू ये वन है, ये कह सकते हैं यहाँ पर आप रख सकते हैं कि अगर if var dot get is equal to is equal to zero आता है तो आप इस तरीके से प्रिंट करा सकते हैं कि मेल, ठीक है। और अगर फीमेल आता है तो आप कह सकते हैं एल्स में कह सकते हैं आप, ठीक है। आप एल्स में क्या कह सकते हैं अभी बताता हूँ। आप एल्स में कह सकते हैं कि फीमेल, ठीक है। आप इस तरीके से भी करा सकते हैं, चाहे तो इस तरीके से भी करा सकते हैं। अगर मैं इसे दोबारा रन करूं, अब से पहले हमारी वैल्यू क्या आ रही थी, वो आ रही थी कि प्रिंट जीरो और वन हो रहा था, लेकिन अब इसके जरिए हम कह सकते हैं कि अगर जो वार डॉट गेट की वैल्यू अगर जीरो है तो मेल प्रिंट करे, नहीं तो हमारा फीमेल प्रिंट करे। तो आप देख सकते हैं जैसे मैं इसे यूज़ करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ किया तो मेल आ गया। आप इधर साइड में देख सकते हैं जैसे मैंने फीमेल पे किया तो फीमेल पे आ गया। तो इसके थ्रू आप इसकी वैल्यू को गेट करा सकते हैं। रेडियो बटन का बस यही यूज़ होता है और इसका इस्तेमाल हम ऐसे ही करते हैं। आगे जब हमें मैं आपको प्रोजेक्ट दूंगा तब आपको पता लग जाएगा, जो मैंने बहुत सारे प्रोजेक्ट कर रखे हैं उनमें जब आप कोड चेक करेंगे कि क्या कहाँ यूज़ हुआ है और आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि रियल टाइम में भी कैसे यूज होते हैं। तो रेडियो बटन के बारे में बस इतना ही। तो अब बात करने वाले हैं फ्रेम के बारे में कि फ्रेम क्या होता है और फ्रेम को क्यों इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले मैं बता देता हूं कि फ्रेम क्या होता है। देखो दोस्तों, ये मैंने अपना एक सॉफ्टवेयर बना रखा है, इसे मैंने फ्रेम में तोड़ रखा है। ये Tkinter की हेल्प से मैंने सॉफ्टवेयर बनाया है जो कि ये व्हाट्सएप पे अनलिमिटेड मैसेज सेंड कर देता है विदाउट सेविंग नंबर, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं मैंने जो ऊपर हेडिंग बना रखी है, मतलब ऊपर का जो हेडर बना रखा है वो भी एक फ्रेम है, ये जो बना रखा है ये भी एक फ्रेम है, और नीचे जो टेक्स्ट बॉक्स का बना रखा है ये भी एक फ्रेम के अंदर है, और ये जो नंबर और दिखा रखा है ये वाला जो ट्री व्यू है ये भी एक फ्रेम है। तो ये जो फ्रेम में मैंने सॉफ्टवेयर को तोड़ रखा है, फ्रेम में तोड़ने का मतलब ये होता है फ्रेम में रखने का कि सॉफ्टवेयर को आसानी से समझ में आ जाता है, मतलब आपको कोडिंग के थ्रू भी अच्छा समझ में आ जाता है, और फ्रेम तोड़ने से आप फ्रेम में काम कर सकते हैं उसके। जैसे एक वेबसाइट होती है, वेबसाइट भी क्या होती है, फ्रेम में टूटी हुई होती है, जो अलग अलग साइड बार होता है, टॉप बार होता है, फुटर हेडर होता है। ऐसा तोड़ने से आप ईजी हो जाता है प्रोग्राम। तो मैं बताने वाला हूँ कि फ्रेम को कैसे क्रिएट करते हैं। मैंने आपको तो ये बता दिया कि फ्रेम क्या है, ठीक है। अब मैं बताता हूँ फ्रेम को कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना पड़ता है, जब सबसे पहले क्या करते थे आप, अब कुछ भी लेबल या बटन बनाते थे तो विंडो यूज करते थे। जो विन जो ये वाला ऑब्जेक्ट होता है जो हम इसे क्रिएट करते हैं, इससे पूरे इस विंडो पे फर्क पड़ता है, मतलब पूरी विंडो पे टेक्स्ट जाता है, कहीं भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन अब हम फ्रेम में रख रखने अब हम फ्रेम में रखने वाले हैं, तो इसे इसलिए हमें फ्रेम क्रिएट करना पड़ेगा। फ्रेम को क्रिएट करने के जैसे मान के चलो मुझे टॉप हेडर क्रिएट करना, ठीक है, तो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ F R A double M E frame और कहाँ का विंडो। इस तरीके से केवल आप कर सकते हैं, बस इस तरीके से आपको करना है। एक फ्रेम क्रिएट हो गया कहाँ का, हेडर का। अब मैं दूसरा क्रिएट करना चाह रहा हूँ बॉटम का, नीचे का बॉटम, ठीक है। तो मैं यहाँ कर सकता हूँ फ्रेम और यहाँ पे कह सकता हूँ विंडो। तो हमने अभी तक क्या कर लिया, दो फ्रेम क्रिएट कर लिए, ठीक है। एक टॉप हेडर फ्रेम क्रिएट कर लिया, एक कर लिया हमने बॉटम फ्रेम। तो अभी इनका यूज करने वाले हैं कि इन्हें कैसे यूज करते हैं। अब दो फ्रेम तो यूज कर लिए, लेकिन टॉप में कैसे दिखाएं, बॉटम में कैसे दिखाएं, ये सब मैं अभी बताने वाला हूं आपको। जैसे मान के चलिए मैं क्या करता हूं, यहाँ मैं यहाँ क्या करता हूँ, जो ये फ्रेम मैंने क्रिएट किया है, सॉरी, इन्हें मैं पैक और कर देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पैक कर दिया टॉप हेडर, ठीक है, मैं इन्हें पैक और कर देता हूँ और इसे भी मैं जो बॉटम है उसे भी पैक कर देता हूँ मैं, ठीक है। अगर मैं इसे रन करूँ और दिखाऊँ मैं कि पैक करके, ठीक है, अगर मैं इसे रन करता हूँ, एक बार रन करके आपको दिखाता हूँ कि कितना हमने किया है। अभी जैसे मैंने रन किया तो आप देख सकते हैं कि कुछ भी दिखाई नहीं दिया है, ठीक है, कुछ भी दिखाई नहीं दिया है। तो हम क्या करने वाले हैं, अब हम दो फ्रेम तो क्रिएट कर लिए, अब हम क्रिएट करने वाले हैं दो लेबल, एक टॉप के लिए और एक नीचे के लिए। लेबल का मतलब है हम फ्रेम का यूज करेंगे। जैसे मैंने लेबल यूज किया यहाँ, तो मैं यहाँ कह सकता हूँ लेबल क्या करना है। अब जब पहले ही लेबल में यूज करते थे विंडो, अब आपको जहाँ यूज करना है, जैसे फ्रेम टॉप हेडर में पहुंचाना, तो आप यहाँ टॉप हेडर लिख के इसका टेक्स्ट लिख के कह सकते हैं कि दिस इज हेडर, ठीक है। आप इसे कह सकते हैं ऐसे कि ये हेडर में ऐड हो जाएगा, ठीक है। अभी मैं पैक करूं तो ये हेडर में ऐड हो जाएगा। अगर मैं इसे रन करूं तो आप देखो क्या होता है। अभी मैंने जब टॉप फ्रेम दिया है तो ये हेडर में हो जाए, देखो हेडर हो गया, समझ गए कि ये हेडर बन गया, हेडर ऊपर के लिए बोलते हैं। अभी मैं एक और क्रिएट करूं, एक और लेबल क्रिएट करूं और यहाँ मैं कहूँ कि बॉटम, ठीक है, बॉटम नीचे के लिए बोलते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ कहूँ कि दिस इज बॉटम, ठीक है, आप देखना कि क्या क्या होता है यहाँ पर। जैसे मैं इसे रन करता हूँ, जो हेडर वाला हेडर की तरफ होएगा, जो फुटर वाला है जो देखो ये बॉटम की साइड, नीचे की साइड है। आप इसे अपने हिसाब से भी सेट कर सकते हैं। जैसे मैं इसे कहूँ कि इसमें एक फंक्शन होता है साइड, साइड की हेल्प से भी आप कह सकते हैं कि कहाँ रखना है। ठीक है, जैसे यहाँ पे मैं साइड कहूँ कि साइड टॉप, ठीक है, यहाँ टॉप लिख सकता हूँ मैं। अगर मैं यहाँ टॉप लिखूँ तो आप देखो क्या होता है, कुछ फर्क पड़ता है या नहीं। पहली बात तो ये टॉप पे पहले ही है, पहली बात तो ये टॉप ये वर्क नहीं कर रहा है, देखता हूँ क्यों नहीं कर रहा। तो यहाँ पर आप बॉटम लेफ्ट लेफ्ट बॉटम, तो आप यहाँ दो तरीके यूज कर सकते हैं। एक मिनट मैं यहाँ दिखा देता हूँ, साइड बॉटम, ठीक है, इसे हम कर सकते हैं। जैसे ये हमारा बॉटम है ना, इसे हम कह सकते हैं साइड बॉटम, ठीक है। देखो ये तो हमारा बाय डिफॉल्ट क्या है, ये टॉप है, और इसे हम कह सकते हैं दूसरे वाले फ्रेम को कि ये बॉटम हो जाए। अगर मैं इसे अब रन करके देखता हूँ तो शायद कुछ एरर आएगा, बिकॉज हमने ये नहीं हटाया। अगर मैं इसे अब रन करूँ तो आप देखते हैं कि क्या कुछ फर्क पड़ता है या नहीं। देखो अब फर्क पड़ता है। देखो यहाँ पे क्या है, जैसे हमने इस वाले फ्रेम में कहा कि ये जो साइड है इसकी बॉटम है, तो ये क्या हुआ, जब हमने इसे रन किया तो आप देख सकते हैं इसकी साइड बॉटम होगी और ये हेडर हो गया। तो आप देख सकते हैं साइड फंक्शन से भी आप कह सकते हैं कि अगर मैं यहाँ साइड इस फंक्शन में कुछ और लिखूं, जैसे साइड में लिख दूं मैं लेफ्ट, तो ये लेफ्ट भी हो जाएगी। जैसे हम करना चाहें, जैसे हम रखना चाहते हैं ऐसा हो जाता है। देखो जैसे हमने यहाँ साइड लेफ्ट की, तो जो अपने फ्रेम को अपने हिसाब से क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप इस साइड से जैसे साइड टॉप करना चाहो तो, तो आप टॉप कर सकते हैं, आप इस हिसाब से भी कर सकते हैं कि टॉप राइट बॉटम लेफ्ट, इस तरीके से आप अपने हिसाब से फ्रेम क्रिएट करके अपने उसको सही से मैनेज कर सकते हैं, अपना प्रोग्राम बना सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने ये जो प्रोग्राम बनाया है, जो सॉफ्टवेयर बनाया है, ये मैंने फ्रेम की हेल्प से ही यूज करके इसे बनाया है। आप देख सकते हैं इसका भी मैं सोर्स कोड आपके दे दूंगा कि कैसे मैंने बनाया, ये भी बताऊंगा। उसके अलावा आप समझ गए होंगे कि फ्रेम क्या होता है और फ्रेम को हम क्यों यूज करते हैं। तो अब बात करने वाले हैं मैसेज बॉक्स के बारे में। मैसेज बॉक्स क्या होता है और क्यों यूज करते हैं इसे, और मैसेज बॉक्स को हमें कब यूज करना चाहिए और मैसेज बॉक्स होता क्या है ये मैं आपको बता देता हूं। तो चलिए कि मैसेज बॉक्स के बारे में मैं थोड़ा सा एग्जांपल दे देता हूं। ये मैंने सॉफ्टवेयर बना रखा अपने लिए, और जैसे ही मैं यहाँ पे कुछ टाइप करता हूँ तो एकदम ये जो बॉक्स आता है ना, जो ये निकल के आया अभी आप देख रहे होंगे, ये जो एंटर योर यूजर नेम और पासवर्ड, तो ये क्या है, एक मैसेज बॉक्स है। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया और जो ये दिखाया है एक मैसेज बॉक्स है। मैसेज बॉक्स जो पाइथन में होते हैं वो सात सेवन तरीके के होते हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इधर साइड में इनके बारे में अच्छे से लिख रखा है कि कितने तरीके के होते हैं। सो इन्फो होता है, सो वार्निंग होता है, सो एरर होता है, आस्क क्वेश्चन होता है। तो ये मैसेज बॉक्स होते हैं। इनके बारे में हम करते हैं, देखते हैं कि इसे कैसे यूज करते हैं। देखो मैं एक लेबल एंट्री क्रिएट करता हूं और वहां इसे एक को यूज करके दिखा देता हूं, बाकी का आपको सेम अंदाजा हो जाएगा कि कैसे यूज करते हैं। सबसे पहले मैं एक लेबल Entry Box क्रिएट करता हूं।
मैं एक Entry Box क्रिएट कर देता हूँ ताकि मैं वहाँ डेटा ले सकूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं Entry Box क्रिएट कर देता हूँ और इसे एंट्री को डॉट पैक कर देता हूँ, ठीक है। मैंने, आप देख सकते हैं कि मैंने इसे क्रिएट कर दिया है। अगर मैं इसे रन करके चेक करूं तो आप देख सकते हैं कि हमारा एक Entry Box क्रिएट हो गया है। यहाँ पर हम कुछ भी टाइप कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं क्या चाहता हूँ, एक वेरिएबल बना के इसे देखना चाहता हूँ। एक वेरिएबल बनाता हूँ मैं यहाँ स्ट्रिंग एस, मैं एक वेरिएबल बना देता हूँ वार, और स्ट्रिंग वार में इसका एक वेरिएबल बना के यहाँ इसमें टेक्स्ट वेरिएबल के थ्रू पास कर देता हूँ, ठीक है। टेक्स्ट वेरिएबल मैंने आपको बता रखा है कि क्या होता है, ये वेरिएबल को बस इसमें पास करने के लिए होता है। अब हमने एक वेरिएबल बना दिया, ठीक है। लेकिन अब एक हम बटन भी बनाते हैं। बटन किस लिए बनाते हैं, ताकि हम इस पर क्लिक करें तो हमारे जो इन्फो है, मतलब जो हमारे ये हैं, इसका मतलब जो हमारे मैसेज बॉक्स हैं, ये हमें दिखाई दे। तो मैं यहाँ बटन बना देता हूँ, ठीक है। बटन भी मैं यहाँ सिंपली सीधा बटन को सीधा पैक कर देता हूँ और उसका बटन का मैं नाम रख देता हूँ एक, ठीक है। मैं नाम text is equal to click में रख देता हूँ, ठीक है। इसका मैंने नाम रख दिया। अब आप देख सकते हैं मैंने दो बट, एक Entry Box बना लिया, एक बटन बना लिया। अब हम यूज करने वाले हैं कि जब हम इस पर क्लिक करें कुछ तो कुछ एक्शन हो। तो एक, एक दो मैं दिखा देता हूँ इसके बारे में। मैसेज को बॉक्स यूज करने के लिए हम क्या चाहते हैं, हम मैसेज बॉक्स को यूज करने के लिए हमें इंपोर्ट करना पड़ता है Tkinter from Tkinter import, import में से आपको मैसेज बॉक्स को इंपोर्ट करना पड़ता है, ठीक है। मैसेज बॉक्स को आप इंपोर्ट कर सकते हैं इस तरीके से, आपको इस तरीके से मैसेज बॉक्स को इंपोर्ट करना पड़ता है। और जो हम एक फंक्शन बना के दिखाने वाला हूँ, तो फंक्शन बनाने से पहले आपको यहाँ पर कमांड लिखना पड़ता है। कमांड में आपको बताना पड़ता है कि क्या फंक्शन बना रहे हो, किस नेम से। तो मैं यहाँ फंक नाम से एक फंक्शन बना लेता हूँ और यहाँ पे क्या कहता हूँ, देखो जो ये हमारा वेरिएबल है ना, इसे टारगेट करते हैं। मैं कहता हूँ कि हमारा जो वार डॉट गेट है, वार हम कहते हैं यहाँ if, if var dot get is equal to is equal to null होता है, मतलब कुछ भी नहीं होता है उसमें, तो उसमें मैसेज बॉक्स दिखा दे, मैसेज बॉक्स दिखा दे। क्या मैसेज बॉक्स दिखा दे, सो वार्निंग, क्योंकि हम वार्निंग दे रहे हैं ना, हम दूसरा वाला यूज कर रहे हैं, इसी हिसाब से हम दिखाएंगे सो वार्निंग। और इसके अंदर दो चीज पास करनी होती है, एक तो जो विंडो हमारी ओपन होती है उसका जैसे ये टाइटल होता है, एक अंदर क्वेश्चन। जैसे मैं इसका नाम वार्निंग रख देता हूँ, W A R N I N G warning, और दूसरा रख देता हूँ प्लीज एंटर ना, ये रख देता हूँ मैं M P T, M P T, अभी बताता हूँ जब एम पी टी बॉक्स, ठीक है। अगर मैं इसे अब रन करूँ, एक बार मैं अब रन करके दिखाता हूँ जो मैंने अभी तक किया है ताकि आपको समझ में आए। अगर मैं देखो, अगर इसके अंदर कुछ भी नहीं है, अगर मैं ऐसे क्लिक करता हूं तो ये मैसेज बॉक्स ओपन होएगा, ठीक है। अब देखो क्या होता है, आ, कुछ एरर आया है, देखते हैं कि मैसेज बॉक्स में कुछ एरर आया, देखते हैं मैसेज बॉक्स नो शो वार्निंग, शो वार्निंग असल में डब्लू कैपिटल था इसलिए वो मतलब डबल टाइम डब्लू था, शो वार्निंग मैंने एक टाइम लगाया। तो अगर मैंने इसे फिर दोबारा रन किया, आप देख सकते हैं अगर मैं यहाँ डालूं टेक्स्ट वेक्ट, अगर जब क्लिक करूँ तो ये कुछ नहीं दिखाएगा, लेकिन मैं मैंने यहाँ क्या लगाया कि जब बिना कुछ डालूं और जब क्लिक करूँ तो बॉक्स दिखाए। देखो एंड एम्प्टी बॉक्स, जो वार्निंग है ये वार्निंग ये वाला टाइटल आया, आप देख सकते हैं ये जो वार्निंग है एम्प्टी बॉक्स ये वाला है, आगे वाला ये जो हम डालते हैं इसमें, तो आप देख सकते हैं जो हम बॉक्स दिखा सकते हैं कि एम्प्टी बॉक्स, ठीक है। इस तरीके से हम वार्निंग दिखा सकते हैं। उसके अलावा भी हम जो वार्निंग और दिखा सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं एल्स, एल्स में हम कह सकते हैं message box dot message box dot show info, show info आपके यूज कर लेते हैं और उसमें क्या देते हैं शो इन्फो, उसमें क्या देते हैं सक्सेस, ठीक है। सक्सेस क्या क्या हम कह देते हैं कि सक्सेस क्या क्या हम यहाँ प्रिंट करा देते हैं, क्या करा देते हैं हम प्रिंट, जो वार जो वार डॉट गेट है उसमें जो डाटा आया है वही प्रिंट करा के हम देखते हैं क्या ये प्रिंट होता है या एरर देता है, क्योंकि मैं भी ये आपके सामने ही कर रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे जैसे मैंने दानिश लिखा, अगर मैं इसे प्रिंट करूँ तो देखो इसके अंदर जो हमने यहाँ डाला वो आ गया, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि हमने इसके अंदर जो डाला वो यहाँ पर आ गया। जैसे आप देख सकते हैं ये जो भी आप डालेंगे उसके अंदर आ जाएगा। तो ये क्या हुआ, हमने इसके अंदर सक्सेस दे दिया और ये डाल दिया। तो ये हमारे मैसेज बॉक्स होते हैं, हमें मैसेज बॉक्स को इस तरीके से हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे शो एरर होता है, क्वेश्चन आस्क आस्क क्वेश्चन होता है, आस्क ओके कैंसिल होता है, होता है ना कि आपको कैंसिल करना है या नो करना है, जो रीट्राई का ऑप्शन होता है तो ये होता है, आस्क क्वेश्चन आंसर करना है तो ये करना होता है कि यस, जैसे मान के चलो आपको कहना do you want to exit, तो आप इसमें आस्क यो और नो में यूज कराएंगे। चलो मैं इसके बारे में बताता हूँ do you want to exit के बारे में, इसे काट देता हूँ मैं भी फिलहाल, ठीक है। मैं यहाँ क्या देता हूँ, मैं जो अभी इसे मैसेज बॉक्स की जगह यूज कर लेता हूँ मैं क्या आस्क वाई एस यस और नो, और यहाँ क्या देता हूँ मैं आ, तो कुछ भी रख देता हूँ उसका नाम, यहाँ कहता हूँ do you want to exit, exit ऐसा कह के अगर मैं अब रन कराऊँ तो आप देखते हैं क्या होता है। देखो जैसे ही मैं बटन पर क्लिक करूंगा, अगर मैं खाली पर क्लिक करूंगा तो एम्प्टी बॉक्स दिखाएगा, और जैसे ही मैं यहाँ दानिश डालूंगा तो ये do you want to exit yes और नो पूछने लगा। तो इस तरीके से हम ऐसी फंक्शनलिटी कर सकते हैं कि वो हो जाए। अभी बोल रहे होंगे कि हमने यस यस किया लेकिन एग्जिट नहीं हुआ। एग्जिट करने के लिए हम क्या करते हैं, विन डॉट डेस्ट्रॉय, डेस्ट्रॉय एक विंडो की जो डेस्ट्रॉय मतलब कमांड होती है डेस्ट्रॉय करने के लिए विंडो को, मतलब क्लोज करने के लिए फुली। तो अब अगर मैं रन करूं तो ये होगा, अगर मैं यहाँ डालूं दानिश और मैं क्लिक करूं यस तो देखो डेस्ट्रॉय फंक्शन रन नहीं हुआ, dash T O T destroy, spelling में शायद गलत डाल रहा हूँ, D E S T O R Y destroy, पता है तो यही, लेकिन क्यों नहीं हो रहा देखते हैं क्या होता है। एक मिनट, दानिश एक मिनट, जैसे मैंने डाला, ओ सॉरी, हमें एक चीज़ और डालनी होती है यहाँ, यहाँ हमें डालना होता है पेरेंट। पेरेंट भी आप डाल सकते हैं कि इसे कहाँ रन कराना है। पेरेंट का मतलब विंडो डालना होता है कि किस विंडो पे हम रन करा रहे हैं। अगर मैं अब रन करके देखूं शायद कुछ इसमें फ़र्क पड़े, देखते हैं। मैंने पेरेंट जैसे डाला, अगर मैं रन करूं यहाँ तो ये आया, अगर मैं यहाँ करूँ और ये यस करूँ तो ये अभी भी नहीं आ रहा है। तो डेस्ट्रॉय फंक्शन के बारे में कुछ दिक्कत आ रही है, चलो इसके बारे में मैं बता दूंगा कि डेस्ट्रॉय का मतलब ये समझ लीजिए कि आप विंडो क्लोज करने के लिए डेस्ट्रॉय फंक्शन का यूज किया जाता है। शायद कोई स्पेलिंग गलत होगी जो मुझे ध्यान नहीं आ रही, लेकिन मैसेज बॉक्स को कैसे इस्तेमाल करना है मैं आपको बता चुका हूँ कि कैसे होता है। अभी मैं जो डेस्ट्रॉय फंक्शन के बारे में आगे बता दूंगा, अभी केवल आप ये देखिए कि मैसेज बॉक्स को कैसे इस्तेमाल करते हैं। मैंने चार ये जो सारे मैसेज बॉक्स लिख रखे हैं, मैं चाहता हूँ कि आप एक एक एग्जाम्पल करके देखें कि कैसे इनका यूज होता है। तो चलिए मैसेज बॉक्स के बारे में बस इतना ही। तो अब लिस्ट के बारे में बात करने वाले हैं कि लिस्ट क्या है। तो अब लिस्ट के बारे में बात करने वाले हैं कि लिस्ट क्या है और Tkinter में लिस्ट क्यों यूज की जाती है। तो मैं लिस्ट के बारे में आपको बता देता हूँ। ये एक बॉक्स होता है जिसमें एक लिस्ट होती है नेम की। जैसे मान के चलो आपको एक लिस्ट रखनी है, जैसे आप लिस्ट में कुछ भी रख सकते हैं, तो इस तरीके की लिस्ट होती है। लिस्ट को मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ कि लिस्ट होती क्या है, ठीक है। आप ये समझ लीजिए कि आपके पास ये बॉक्स है एक, ये जो इधर वाला बॉक्स है और इसमें जैसे आप रख सकते हैं एप्पल, बनाना, ये एक लिस्ट है, ठीक है, ये एक लिस्ट है। तो इस तरीके की एक लिस्ट होती है, लेकिन एक बॉक्स में होती है। इसे मैं क्रिएट करके दिखाता हूं कि आखिर लिस्ट को कैसे यूज किया जाता है, ठीक है। लिस्ट को यूज करने के लिए आपको यहाँ पर आप एक वेरिएबल बना सकते हैं और यहाँ पर आपको लिस्ट बॉक्स यूज करना पड़ेगा और यहाँ पर विन लिखना पड़ेगा और यहाँ पर विड्थ दे सकते हैं। जो बाकी फंक्शन है मैंने इसके बारे में पहले बता रखा है, जो लेबल वेबल में हम यूज करते रहते हैं फंक्शन, वो फंक्शन हम यहाँ भी यूज कर सकते हैं। जैसे मान के चलो मैं इसकी विड्थ अभी 27 रख देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे इस तरीके से आप लिस्ट यूज कर सकते हैं और लिस्ट को फिर पैक कर सकते हैं। आप पैक करना या प्लेस करना, ग्रिड करना, ये आपके ऊपर बात है कि आप कैसे यूज कर रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूँ कि लिस्ट को कैसे यूज किया जाता है। मैं अभी जैसे ही इसे रन करता हूँ तो आप इसका आउटपुट देखिए। देखो जो ये बॉक्स बन के आया है ना, ये जो बॉक्स बन के आया है ये एक लिस्ट है, इसके अंदर आइटम्स होते हैं। तो जो आइटम्स हैं ये तो हमें पता लग गया कि लिस्ट कैसे क्रिएट की जाती है, लेकिन इसके अंदर जो आइटम्स आएंगे वो अभी नहीं पता। तो हम ये आइटम्स ही क्रिएट करने वाले हैं कि इन आइटम्स को लिस्ट के अंदर कैसे डालते हैं। तो चलो बताता हूँ। लिस्ट में आइटम्स डालने के लिए इंसर्ट फंक्शन होता है, जैसे कि एल एस टी मैंने डाला और इंसर्ट डालता हूं मैं जैसे, तो यहाँ पर आपको देना पड़ता है कि आइटम कहाँ ऐड करना चाह रहे हो। तो मैं यहाँ डाल देता हूँ ई एन डी एंड, और यहाँ पर मैं डाल देता हूँ A double P L E apple. अगर मैं फिर दोबारा इसे रन करके दिखाऊं तो आप देखना कि लिस्ट के अंदर एक एप्पल ऐड हो गया। आप देख सकते हैं लिस्ट के अंदर एक एप्पल ऐड हो गया है, आप ये देख सकते हैं। और मैं इसे सेलेक्ट भी कर सकता हूँ, ठीक है। ऐसे अगर आपको मल्टीपल करने हैं तो आप ऐसे ही कर करके मल्टीपल कर सकते हैं। एक तो तरीका ये है, एक तरीका है कि आप लिस्ट ही बना के तब भी कर सकते हैं। आप मान के चलिए आपने लिस्ट बना ली, ठीक है, लिस्ट बना ली, लिस्ट में आपने डाला एप्पल, ठीक है, एप्पल, बनाना, इस तरीके से भी आप लिस्ट बना सकते हैं जो भी आप, ठीक है, इस तरीके से आप लिस्ट बना सकते हैं, या एक एक करके चाहो तो ऐसे भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये अच्छा तरीका नहीं होता है कि एक एक करके आप लिस्ट ऐड करें। इसलिए क्या करो, एक बार ही लिस्ट बना लो और उसके बाद क्या करो, एक फॉर लूप लगा के for I in L S T, और यहाँ क्या करो, यहाँ करो एल एस टी, ठीक है। यहाँ पे जो एल एस टी है इसका नाम मैं कुछ और रख देता हूँ, मैं आइटम्स रख देता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एल एस टी की जगह आइटम्स रख देता हूँ, आइटम्स, क्योंकि एक नाम ही हम नहीं रख सकते। L S T dot insert करके जैसे मैं करता हूँ तो यहाँ ई एन डी और यहाँ पर आई पास कर देता हूँ। अगर मैं इसे रन करूँ तो देखते हैं क्या होता है कि मैंने जो कहा है क्या सही होता है या नहीं। देखो इसमें फॉर लूप के द्वारा आप देख सकते हैं कि आइटम्स ऐड हो गए हैं। तो आप ये तो देख सकते हैं कि हमने आइटम्स को अब तक ऐड कर लिया है, लेकिन इसे हम इनके साथ ऑपरेशन पर, ऑपरेशन भी परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे डिलीट करना या फिर कर और भी तरीके हैं डिलीट करने के साथ साथ इन्हें प्रिंट कराना, कई तरीके हैं। तो अभी मैं केवल डिलीट के बारे में बात करता हूं कि डिलीट कैसे करा सकते हैं। तो डिलीट कराने के लिए आप ये कह लीजिए कि आपको यूज़ करना पड़ेगा, आपको डिलीट कराने के लिए आपको यूज़ करना पड़ेगा, जैसे इंसर्ट यूज़ कर रहे हैं ना, आप ऐसे ही डिलीट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। एक आइटम्स को डिलीट करने के लिए मैं देखता हूँ L S T dot delete function चला के देखता हूँ और यहाँ पर मैं A N C H O R डाल के देखता हूँ कि क्या होता है। अगर मैं इसे रन करूँ तो आप देखना कि क्या होता है। देखो अभी एक भी यहाँ पर डिलीट नहीं हुआ है। तो यहाँ पर डिलीट कराने के लिए आपको ये ध्यान रखो कि डिलीट कराने के लिए आपको डिलीट फंक्शन यूज करना पड़ता है। एंकर का मतलब है जो सेलेक्ट होगा वो ही डिलीट होगा। लेकिन ये कैसे होता है डिलीट, इसके लिए हमें एक फंक्शन बनाना पड़ता है और फंक्शन बना के हमें डिलीट, एक तो बटन बनाना पड़ेगा। सबसे पहले हम बटन बना के देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको बटन बनाना पड़ेगा जो कि बटन होगा और वो विंडो की पैक होगा और उसका टेक्स्ट हम रख देते हैं डिलीट, ठीक है, और इसे डॉट पैक कर देते हैं, ठीक है। और इसके अंदर एक कमांड लिख देते हैं। कमांड का मतलब है फंक्शन बनाने के लिए एक कमांड लिख देते हैं जो फंक नाम का होगा, और यहाँ पर हम एक फंक्शन डिफाइन कर सकते हैं फंक नाम का, और यहाँ हम कहेंगे कि अगर लिस्ट पे क्लिक किया जाए, इस पे सेलेक्ट हुए आइटम पे, तो तब डिलीट हो। तो इसे मैंने रन किया और ऊपर देख सकते हैं आप मेरा बटन ऊपर आ गया, क्योंकि ये पैक ऐसे ही करता है। जैसे मैंने देखो डिलीट पे क्लिक किया तो यहाँ डिलीट हो गया। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आप डिलीट करा सकते हैं, ठीक है। आप लेबल लगा के, आप लेबल लगा के चाहे तो इसे प्रिंट भी करा सकते हैं वेरिएबल बना के। तो मैंने आपको इंसर्ट और डिलीट करना बता दिया। लिस्ट बॉक्स में केवल यही इंपॉर्टेंट है कि इंसर्ट कैसे करते हैं और डिलीट कैसे करते हैं। प्रिंट करना आपको पहले भी आता है कि आप कैसे करा सकते हैं, वो आपके हाथ में है। मैंने लेबल के थ्रू बताया कि आप उसकी वैल्यू गेट करके आप प्रिंट करा सकते हैं। तो मैंने लिस्ट बॉक्स को आपको बता दिया कि लिस्ट बॉक्स को कैसे यूज करते हैं, और यही लिस्ट बॉक्स है।
तो अब बात करने वाले हैं कैनवास के बारे में कि कैनवास क्या होता है और उसे क्यों यूज करते हैं। देखो कैनवास को मैं पेन की हेल्प से बता सकता हूँ कि कैनवास क्या होता है, जो कैनवास है उसे क्यों यूज करते हैं। जो भी हम यहाँ डिजाइनिंग करते हैं या कुछ होता है, ये जो है ये कैनवास है। कैनवास के ऊपर हम जो भी डिजाइन करते हैं वो कैनवास के ऊपर होती है। तो कैनवास को ये समझ लीजिए कि आप जो भी डिजाइन होता है, हम जो उसके ऊपर सर्कल बनाते हैं या कुछ भी बनाते हैं या फिर कोई भी कुछ भी बनाते हैं, ये कैनवास के ऊपर हो पाता है। तो आज हम इसी को ही देखने वाले हैं कि कैनवास क्या है और इसे कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है। देखो कैनवास भी अपना आप में बहुत बड़ा फ्रेमवर्क मतलब एक टॉपिक है, इसलिए मैं इसे पूरा तो नहीं बता पाऊंगा, लेकिन एक कैनवास का हिंट दे पाऊंगा और थोड़ा सा बता दूंगा कैनवास को आपको कैसे यूज कर सकते हैं। और कैनवास के जो एक्स्ट्रा फंक्शन है आप मेरी वेबसाइट पे जाके आप वहां पे पढ़ सकते हैं जितने भी एक्स्ट्रा फंक्शन है, इसलिए मैं कैनवास के बारे में बता देता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ कैनवास के बारे में बताने से पहले इसे मैं बंद कर देता हूँ और यहाँ पे बताता हूँ कैनवास। देखो कैनवास के बारे में मैंने इधर थोड़े से इंपॉर्टेंट फंक्शन लिख रखे हैं जो हम यूज करने वाले हैं, जैसे क्रिएट आर्क। आर्क का मतलब होता है ऐसे डिजाइन करके कुछ, तो एक क्रिएट लाइन, क्रिएट का लाइन का मतलब ऐसे जैसे लाइन क्रिएट करनी, ओवल का मतलब अभी बताता हूँ मैं इन सब के बारे में। एक स्टार्ट होता है फंक्शन, एक एक्सटेंड होता है, एक फिल होता है। चलो क्रिएट करते हैं, देखते हैं कि क्या होता है। तो क्रिएट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि कैनवास को आपको लिखना पड़ेगा, यहाँ एक वेरिएबल का नाम आपको लिखना पड़ता है। जैसे मैं कैनवास लिख लेता हूँ और यहाँ पर आपको कैनवास लिख के यहाँ पर आपको विन पास करना होता है बस, ठीक है। और कैनवास डॉट पैक करके देखते हैं कि कुछ फर्क पड़ता है या नहीं। जैसे मैंने इतना लिखा, आप देखते हैं कि कुछ फर्क पड़ता है या नहीं। जैसे मैंने इतना लिख के रन किया तो आप देख सकते हैं मेरे यहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं दिया, ठीक है, कुछ भी दिखाई नहीं दिया, मेरा कैनवास यहाँ पर आ गया। मैं इन्हें सारे को क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मेरे इस पे कुछ आर्क जो हम क्रिएट आर्क करते हैं वो क्रिएट करके देखें। जब मैं क्रिएट कर दूंगा तभी आपको पता लगेगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो मैं क्रिएट करने के लिए कैनवास लिखता हूँ और dot create underscore A R K लिख के यहाँ आर्क लिख देता हूँ। देखो यहाँ पे जो आती हैं, यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, एक तो आता है एक्स वन, ठीक है, एक आता है एक्स एक्स जीरो, ठीक है, एक आता है वाई वाई जीरो और एक आता है एक्स वन और एक आता है वाई वाई वन। तो यहाँ पर एक तो ये आते हैं और उसके बाद आते हैं ऑप्शंस। ऑप्शंस का मतलब वही वाले, जैसे उसके अंदर रेड कलर लगाना या कुछ करना, या ये वाले फंक्शन भी आते हैं, ठीक है। तो इसे देखते हैं जो इंपॉर्टेंट फंक्शन है, जैसे कल, कलर वलर करना, ये देखते हैं। और ये एक्स वन वाई वन क्या है, एक्स जीरो वाई जीरो क्या है, ये मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये पेंट में जाके मैं बता देता हूँ कि एक्स जीरो वाई जीरो क्या है।
जो आपने मैथ वैथ या कुछ पढ़ा होगा तो आपको पता होगा। देखो इधर को जो है ये वाला, ये जो वाला है इधर को, ये एक्स है, ठीक है, ये एक्स है और ये वाई है, ठीक है। और वाई जीरो एक्स जीरो क्या होता है, वो यहाँ होता है, यहाँ जीरो होती है, एक्स जीरो ये है और एक्स यहाँ तक जाएगा, वाई जीरो ये है और वाई वन तक यहाँ तक जाएगा। मतलब यहाँ पे समझ लीजिए कि आप कि एक्स जीरो है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर एक्स जीरो है और यहाँ पर एक्स वन है, ठीक है। तो ये एक्स वन है, ऐसे यहाँ वाई जीरो है, ठीक है, और यहाँ वाई वन है, ऊपर वाई वन है। तो आप इसे समझ सकते हैं कि ये है, लेकिन हम इसे प्रॉपर वे में आपको समझाता हूँ कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो जो एक्स वन वाई वन है ये, इनके लिए मैं एक वेरिएबल सीधा यहाँ कोई क्रिएट कर लेता हूँ। मान के चले हम कोड क्रिएट करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, इसकी एक वैल्यू दे देता हूँ, जैसे दस हो गया, पचास हो गया, रैंडम वैल्यू दे देता हूँ। और मैं यहाँ दो सौ सत्तर हो गया, दो सौ दस हो गया, ये मैंने एक random value X Y Y one की ये ले ली और यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ सी ओ आर डी कोड, ठीक है। और यहाँ ऑप्शन पास कर देता हूँ। ऑप्शन का मतलब है स्टार्ट, स्टार्ट कहाँ से करना चाह रहा हूँ, जीरो से। एक्सटेंड मतलब कहाँ तक जाना चाहता हूँ, एक सौ पचास तक। आप कुछ भी ले सकते हैं। फिल कलर कौन सा लेना चाहते हैं, मान के चलिए मुझे रेड कलर लेना है उसके अंदर, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। अगर मैंने जितना किया है, अगर मैं इसे रन करके दिखाऊं तो आप देखना कि इसमें क्या चीज, देखो ये क्या बन गया, देखो एक रैंडम वैल्यू डाली, देखो ये बन गया, कोड बन गया। तो एक रैंडम वैल्यू से ये एक हमारा वो है कि क्रिएट करने का, कि हम जो पेंट में हम कुछ भी करते हैं, जैसे हम डिजाइन करते हैं कुछ भी, ऐसे ही ये समझ लीजिए कि आप इसकी वैल्यू चेंज कर सकते हैं, एक्सटेंड कर सकते हैं। इसे एक सौ अस्सी करूं तो मैं बताऊं इसे, अगर मैं इसकी एक्सटेंड की वैल्यू एक सौ अस्सी करूं तो मैं एक सौ अस्सी कर सकता हूं इसकी वैल्यू, ठीक है। तो मैं एक सौ अस्सी करके देखता हूं कि क्या होता है। एक सौ अस्सी करके बिल्कुल यहाँ बिल्कुल ऐसे आ जाएगा। देखो एक सौ अस्सी वैल्यू क्या, तो आप देख सकते हैं कि ऐसा आ गया। तो एक क्रिएट आर्क होता है, इसमें आप इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा मैं बताता हूँ, ये ध्यान रहे कि जब आप कैनवास को क्रिएट करते हो पैक के अंदर रहे और कैनवास के अंदर ही आप करें, नहीं तो फिर आपकी दिक्कत आ सकती है। मैं आप क्रिएट लाइन करके देता हूँ, मैं क्रिएट लाइन, ठीक है। यहाँ भी आप लाइन का X one, X zero, Y zero, X one और वाई वन डालते हैं। मैं यही जो कोड है इसे पास करके देखता हूँ कि क्या होता है। जैसे मैंने इसे पास किया, अगर देखें तो इसे और रन करके देखा, देखो एक लाइन खिंच गई। तो आप देख सकते हैं एक लाइन हमारी आ गई है। इस तरीके से आप लाइन क्रिएट कर सकते हैं, मल्टीपल लाइन क्रिएट कर सकते हैं, उनकी वैल्यू को चेंज करके आप कर सकते हैं। ऐसे एक होता है क्रिएट ओवल, इसे भी मैं करके दिखा देता हूँ। कैनवास, ठीक है, canvas dot create O W E L, और यहाँ भी आप कोड पास करके इसका जो कलर वलर चेंज करना चाहो फिल की हेल्प से कर सकते हैं। इसकी वाइट विड्थ और हाइट भी आप इसकी चेंज कर सकते हैं। मैंने कुछ गलती कर दी तो मैं यहाँ क्रिएट ओवल करके मैं कोड करना चाहूँ तो यहाँ पे कुछ दिक्कत आ गई, एक मिनट देखता हूँ क्या दिक्कत है। तो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि not attribute oval means create हो सकता है इसमें कोई वो कोई बात नहीं है, सब मैं बता दूंगा। तो आप देख सकते हैं कि कैसे आप एक फंक्शन को इसे क्रिएट कर सकते हैं इस तरीके से। और यहाँ एक्सटेंड फिल और इन फंक्शन के बारे में भी आप जान गए होंगे कि क्या होता है। जो क्रिएट ओवल है इसे आप खुद देख लेना कि कैसे होता है। ये भी कुछ नहीं है, एक एक तरीके का ओवल क्रिएट करता है। इसके बारे में जब कैनवास के बारे में आप मेरी वेबसाइट पर पूरा पढ़ सकते हैं, वहाँ मैंने पूरा प्रॉपर वे में लिखा हुआ है। टॉप लेवल को और डेस्ट्रॉय को देखो, टॉप लेवल के बारे में बताता हूँ और डेस्ट्रॉय के बारे में बताता हूँ, दोनों के इसके बारे में बता देता हूँ। टॉप लेवल क्या होता है, देखो टॉप लेवल जो होता है, मैं लिख लेता हूँ यहाँ, टॉप लेवल जो होता है और एक जो डेस्ट्रॉय होता है, ठीक है, उसके बारे में बता लेता हूँ। ठीक है, जो टॉप लेवल होता है, देखा होगा कभी कभी हम जब सॉफ्टवेयर खोलते हैं तो डबल विंडो खुल जाती है एक साथ। डबल का मतलब अगर जैसे जो हमने ये सॉफ्टवेयर बनाया अपना, अगर मैं इसे रन करूं, कंट्रोल बी प्रेस करके मैं रन करता हूं, जैसे मैं रन करूं तो आप देख सकते हैं यहाँ एक ही विंडो ओपन होती है। लेकिन कभी-कभी ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं कि एक ही साथ दो विंडो ओपन करानी होती है, और जब वो ओपन करानी होती है उस पर कुछ दिखाना भी होता है, तो तब हमें यूज करना पड़ता है टॉप लेवल। ठीक है, जो डेस्ट्रॉय होता है वो क्लोज करने के लिए होता है, डेस्ट्रॉय मतलब क्लोज करने के लिए होता है, यानी कि डेस्ट्रॉय करने के लिए होता है विंडो को। चलो पहले टॉप लेवल के बारे में बता देता हूँ। टॉप लेवल के लिए आपको यहाँ पर एक वेरिएबल बनाना पड़ता है, फिर यहाँ पर आपको टॉप लेवल लिख के सिंपली आपको ये करना होता है। और यहाँ पर आपको जैसे आप जो मैं विंडो डॉट मेन लूप लिखते हैं, इसमें आप केवल टॉप लिख देना। ठीक है, जैसे आप अगर आप रन करेंगे और देखेंगे, मैंने इसे रन कर दिया है, आप देखो तो इसके साथ दो विंडो ओपन हुई एक साथ, आप देख सकते हैं इसके साथ दो विंडो ओपन हुई है। ठीक है, तो इस तरीके से आप टॉप लेवल का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखो दो विंडो ओपन हुई है, जिसका साइज अलग है, इसका साइज से अलग है। अगर चाहो तो टॉप लेवल का आप टाइटल, ये जो सारी चीज है ये भी डिसाइड कर सकते हो ऐसे इस तरीके से टॉप लेवल का। लेकिन टॉप लेवल का हम वही इस्तेमाल करते हैं जहां पर हमें एक साथ दो विंडो ओपन करानी होती है। चलो डेस्ट्रॉय फंक्शन का यूज करके हम दोनों विंडो को क्लोज कराते हैं। ठीक है, पहले टॉप लेवल को हम क्लोज कराते हैं, पहले एक बटन बना लेते हैं। बटन बनाने के बाद मैं कहता हूं कि ये टॉप पे रखो, जो हमारी ओपन होएगी हमारी एक विंडो एक्स्ट्रा, उस पे रखो इसे। और यहाँ पर इसका जो टेक्स्ट है वो क्या रखो, वो रखते हैं हम इसका टेक्स्ट रखते हैं close window. Okay, close window मैं इसका नाम रख देता हूँ। और यहाँ पर जो कमांड्स है और यहाँ पर कमांड पास करके इसमें एक फंक नाम का फंक्शन लगा देता हूँ। ठीक है, और इसे मैं पैक कर देता हूँ सिंपली। ठीक है, मैं इसे भी पैक कर देता हूँ। आपको समझ में आ रहा होगा क्या कर रहा हूँ, क्योंकि बार बार यही चीजें मैं रिपीट कर रहा हूँ। अब मैं फंक नाम का एक फंक्शन बनाता हूँ। ठीक है, और यहाँ पर कहता हूँ कि जो टॉप है उसे यहाँ पर क्या कर दो, डेस्ट्रॉय कर दो, यहाँ पे डेस्ट्रॉय कर दो। जैसे ही कोई बटन पे क्लिक करेगा तो ये विंडो क्लोज हो जाएगी। ठीक है, ये विंडो क्लोज हो जाएगी। लेकिन अगर मैं दिखाऊं, अगर रन करके दिखा देता हूं मैं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं, आपको वैसे समझ में आ गया वो डेस्ट्रॉय फंक्शन करने के लिए। देखो मैंने क्या करा, ये जो दो विंडो एक साथ ओपन हुई, एक तो ये ओपन हुई और एक ये ओपन हुई। ठीक है, ये आप देख सकते हैं हमारी ये विंडो ओपन हुई है।
ठीक है। तो आप देख सकते हैं अगर मैं इस पर क्लिक करूं, देखो ये क्लोज होगी, हमारी ये विंडो क्लोज होगी। तो डेस्ट्रॉय फंक्शन क्लोज करने के लिए होता है। अब देखो ये वाली भी हमें क्लोज करानी है, तो इस वाली क्लोज कराने के लिए आपको सीधा सा एक फंक्शन, एक सेम जैसा बटन और बनाना है और उसे इस बार आपको विंडो पे रख देना, मतलब ये टॉप पे ना रख के विंड पे रख देना और यही सेम फंक्शन यहाँ काम कर जाएगा। देखते हैं, इसे रन करता हूँ मैं। रन करने के बाद आप देखो दोनों जगह क्लोज बटन आएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं कि मैंने इसे क्लोज किया तो ये क्लोज होगा, इसे क्लोज किया तो ये नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ देखते हैं, चलो इसके बारे में भी हम देखते हैं जो क्लोज है वो क्यों नहीं हुआ। इसका नाम हम चेंज कर देते हैं, फिलहाल चेंज करके हम कर रख दें, कुछ और रख देते हैं, B T one N one रख देते हैं, और जो इसका फंक्शन है वो फंक्शन वन रख देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैं कहता हूँ फंक्शन वन को सेम फंक्शन बनाता हूँ, फंक्शन वन को जो विन डॉट डेस्ट्रॉय, असल में मैंने यहाँ पर टॉप डॉट डेस्ट्रॉय लगा रखा था, इसलिए मैं अलग फंक्शन बना के दूसरा यहाँ पे लिख देता हूँ और अब मैं इसे रन कराता हूँ, ठीक है। आप देखो कि क्या किया मैंने, ये मैंने दो Button बनाए, एक टॉप विंडो के लिए जो ओपन होती है और एक विन विंडो के लिए जो हमारी मेन विंडो, और दोनों के लिए अलग अलग फंक्शन बना दिया, दोनों के लिए अलग अलग बात मैंने कह दी, ठीक है, क्लोज कराने के लिए। अब मैं इसे रन करता हूँ दोबारा, आप देखना कि जो डेस्ट्रॉय है दोनों को क्लोज कर देगा, इसे भी क्लोज करेगा और ये भी क्लोज हो जाएगी। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। आप चाहे तो एक ही बटन से दोनों विंडो भी बंद करा सकते हैं। कैसे करा सकते हैं दिखाता हूँ। अभी मैंने एक ही बटन बनाया है और दोनों में ये लिख दिया, ठीक है। तो आप इसके थ्रू भी आप क्या कर सकते हैं, दोनों विंडो को एक साथ वो करा सकते हैं, ठीक है, बंद करा सकते हैं। जैसे मैं क्लोज लिखूंगा तो देखो दोनों विंडो क्लोज होगी। और ध्यान रहे कि टॉप में आपको टॉप तो लिखना ही पड़ता है, उसके अलावा जो मेन है ना उसमें भी टॉप लिखना पड़ता है। जैसे हम यहाँ पहले विन लिखते थे, अगर टॉप यूज करना पड़ेगा तो आपको यहाँ पे भी टॉप लिखना पड़ता है। तो हमारे टॉप लेवल और डेस्कटॉप फंक्शन के बारे में आप समझ गए होंगे, यही टॉप लेवल डेस्कटॉप फंक्शन का इस्तेमाल होता है। तो अब बात करने वाले हैं प्रोग्रेस बार के बारे में कि प्रोग्रेस बार क्या होता है। इसके नाम से समझ में आ रहा होगा कि प्रोग्रेस बार, प्रोग्रेस बार का मतलब होता है कि जो पट्टी से चलते हैं ना, हरी हरी या फिर रेड कलर की जो पट्टी से चलती है, प्रोग्रेस होती है, वो प्रोग्रेस बार होता है। इसे मैं बताता हूँ एक बार करके कि प्रोग्रेस बार क्या होता है। इसे कोड करके बताता हूँ कि प्रोग्रेस बार को और कैसे यूज कर सकते हैं। मैंने कुछ उसके इंपॉर्टेंट इधर फंक्शन लिख रखे हैं, इसे मैं यूज करने वाला हूँ। सबसे पहले प्रोग्रेस बार को यूज करने के लिए आपको टी टी के इंपोर्ट करना पड़ेगा, ये वाली लाइन, ठीक है। उसके अलावा आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा प्रोग्रेस, आपको एक वेरिएबल बनाना है और यहाँ लिखना पड़ेगा टी टी के डॉट प्रोग्रेस बार, ठीक है। प्रोग्रेस बार आपको इस तरीके से यूज करना पड़ेगा, आपको लिखना पड़ेगा। उसके अलावा आप यहाँ पर विंडो का नाम दे सकते हैं, जैसे विंडो, उसके अलावा आप फंक्शन दे सकते हैं। पहले जो प्रोग्रेस मैंने ये बनाया है इसे पैक करके देखता हूँ कि क्या होता है। एक मिनट, इसे देखता हूँ कहीं मिस्टेक तो नहीं आती है। देखो आप देखो जो प्रोग्रेस है, देखो यहाँ पे एक लाइन से क्रिएट हो गई है, ये देख सकते हैं, ये प्रोग्रेस बार है। लेकिन ये कैसे चलेगी ये हम देखने वाले हैं और इसके अंदर क्या क्या फंक्शन होते हैं वो देखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ओरिएंट है, ओरिएंट का मतलब है कि आप क्या रखने वाले हैं। जैसे इधर को रहेगी ना हॉरिजॉन्टल, वो जो ओरिएंट है ये फंक्शन डिसाइड करता है कि किधर रखना चाह रहे हैं। जैसे ओरिएंट है, मान के चलिए मैं यहाँ ओरिएंट पास कर देता हूँ, ओरिएंट मैं रख देता हूँ हॉरिजॉन्टल। ये बाय डिफॉल्ट हॉरिजॉन्टल ही रहते हैं इस तरीके को, लेकिन मैं वर्टिकल दिखा देता हूँ आपको, वर्टिकल करके दिखा देता हूँ ताकि आपको पता लगे। बाय डिफॉल्ट तो हॉरिजॉन्टल ही रहती है, पर देखो आप चेंज हो गया, इसका साइज अब वर्टिकल में हो गया। तो आप ये जो ओरिएंट है ये डिसाइड कर सकते हैं आपको किधर रखना है, कैसे रखना है। मैं अभी इसे वर्टिकली रहने देता, ये हॉरिजॉन्टली रहने देता हूँ, मैं कह देता हूँ हॉरिजॉन्टल कर देता हूँ। उसके अलावा आप इसमें लेंथ दे सकते हैं कि लेंथ कितनी होनी चाहिए, लेंथ आप पास कर सकते हैं, हंड्रेड कर सकते हैं, मर्जी आपकी। तो यहाँ पर लेंथ आप हंड्रेड रख सकते हैं। उसके अलावा आप मोड तय कर सकते हैं। मोड क्या होता है अभी मैं मोड के बारे में बताता हूँ कि मोड क्या होता है, ठीक है। मोड से बनाने, बोर्ड के बारे में बताने से पहले एक फंक्शन बना लेता हूँ जिसका नाम बटन है, और यहाँ पर एक विंडोज का नाम टेक्स्ट रख देते हैं हम स्टार्ट, ठीक है। और यहाँ पर हम रख देते हैं कमांड। मैं अभी दिखा रहा हूँ मैं करना क्या चाह रहा हूँ। और यहाँ पर बार रख देता हूँ मैं, ठीक है। और यहाँ पर मैं पैक कर देता हूँ इसे, पैक करके इसे मैं क्या चाहता हूँ, एक मिनट अभी दिखाता हूँ मैं चाहता क्या हूँ, ठीक है। अभी मैंने यहाँ क्या गलती कर दी देखता हूँ। विंडो बटन बनाया और टेक्स्ट स्टार्ट रखा, कमांड बार रखा। असल में मैंने बार फंक्शन ही नहीं बनाया, तो मैं बार बना के इसे अभी पास कर देता हूँ, दिखाने के लिए पास कर देता हूँ ताकि एरर ना आए। अभी मैं इसे रन करके दिखाऊं तो एक बटन बन गया होगा। अब मैं क्या चाहता हूँ, जैसे इस पर क्लिक करूँ तो यहाँ से हरी हरी वो निकल के इधर को जाए, ठीक है। अब वो जाएगी कैसे, तो उसके लिए फंक्शन बनाना पड़ेगा। फंक्शन कैसे बनाता बनाते हैं, उससे पहले आपको मोड देना होता है, ठीक है। मोड क्या होता है, एक मिनट मैं इसे कॉमा देके नीचे, मोड क्या होता है, मोड ये डिसाइड करता है कि जो आपकी वैल्यू जाएगी, मतलब हरा हरा जो कलर जाएगा एक साथ जाएगा या फिर डॉट डॉट में जाएगा, जैसे यहाँ गया फिर यहाँ से आगे गया। अभी दिखाता हूँ, पहले मैं डिटरमाइन करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। ये लिख के बता दिया, ये क्या करता है कलर, ये एक साथ ही जाता है, ठीक है, इसके बारे में। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना होता है, प्रोग्रेस की आपको वैल्यू देनी होती है, ठीक है। यहाँ आपको वैल्यू देनी होती है, और वैल्यू क्या कर सकते हैं आप, वैल्यू किस तरीके से दे सकते हैं, ठीक है। मैं इसे यहाँ पे नहीं करके यहाँ करके दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ प्रोग्रेस की वैल्यू मैं दे देता हूँ यहाँ ट्वेंटी, ठीक है। और यहाँ पे क्या कहता हूँ मैं कि जब मैंने प्रोग्रेस की वैल्यू ट्वेंटी दी तो मैं यहाँ कहना चाहता हूँ कि जो हमारा विन है ना, जो हमारा विन है टाइम के हिसाब से इंपोर्ट कर देता हूँ मैं, इंपोर्ट टाइम कर देता हूँ, ठीक है, इंपोर्ट टाइम कर देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा मैंने ये क्यों किया, ठीक है। अभी मैं ये किया, ठीक है। अब मैं क्या कह देता हूँ, प्रोग्रेस डॉट एक फंक्शन होता है अपडेट करने का, अपडेट आइडल आइडल टास्क, ठीक है। ये फंक्शन अपडेट कर देता हूँ और मैं यहाँ टाइम को थोड़ा सा स्लिप कर देता हूँ। स्लिप का मतलब ये होता है कि थोड़ी देर के लिए मैं एक सेकंड, एक मिनट, एक सेकंड के लिए मैं रुका देता हूँ। अभी मैं इसे क्रिएट करता हूँ और आपके बारे, इसके बारे में बताता हूँ कि क्या होता है। इतना रन करके बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे कुछ दिक्कत आ गई, उस मतलब ऐसे कर रहा था, डायरेक्ट रन कर रहा था तो एरर दे रहा था, तो मैंने जैसे डबल कोड के अंदर किया तो ये रन हो गया। रन होके मैं दिखा देता हूँ कि मैंने क्या किया है अभी इसमें। जैसे ही अभी मैं दिखाऊँ तो इसे देख सकते हैं, मैंने जो ये फंक्शन लिखा है अभी, ये क्या करेगा, जैसे ही मैं स्टार्ट पे क्लिक करूंगा देखो ये एक कलर आ गया। मैंने क्या कहा, यहाँ वैल्यू बीस परसेंट दी, ठीक है, इसकी बीस परसेंट दी। अगर मैं यहाँ हंड्रेड दे देता इसकी, एक बार रन करके फिर दिखाऊं तो क्या होता है, इसकी वैल्यू आप अपने हिसाब से दे सकते हैं। जैसे मैंने हंड्रेड की तो ये हंड्रेड हो गया। तो ये क्या है, ये एक हमारा डिटर्मिनेट मतलब एक तरीका है इसे बार को चलाने का। और बार को चलाते कैसे ये भी मैं बता देता हूँ। फिर दोबारा लेते हैं, ठीक है, और दोबारा लेके कई कर देते हैं, ये हम कई कर देते हैं, बिल्कुल सेम कोड है। आप इसी तरीके से मैंने इसे पेस्ट पेस्ट करके इसे हंड्रेड कर दिया है, फिर हंड्रेड से करके जीरो पे कर दिया है। और इस बार मैंने पैड वाई यूज किया है। पैड वाई का मतलब ये होता है कि वाई की तरफ को दस की और लेंथ ले ले। इसके बारे में भी मैं बता दूंगा, कुछ दिक्कत की बात नहीं है। और मैंने फंक्शन का नाम वही रखा है, सारी चीजें सेम है, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, अभी मैं इसे रन करके दिखा देता हूँ कि क्या होता है। जो प्रोग्रेस बार है उसे आप कैसे कर सकते हैं। जैसे यहाँ कुछ एरर दिखा रहा है, जैसे कि प्रोग्रेस बार आपको यहाँ पर टी टी के लगाना था, मुझे न, मैंने लगाया नहीं, तो यहाँ पर आपको टी टी के लगा के रन करना है एक बार, फिर देखना है कि क्या होता है। जो मैंने क्रिएट किया है इस, इस बार देखना कि क्या है। इसकी जो बाय डिफॉल्ट वैल्यू है ट्वेंटी है, ठीक है। जो इसकी बाय डिफॉल्ट वैल्यू इस बार ट्वेंटी है जो कि मैंने दे दी। और जैसे मैं स्टार्ट पे क्लिक करता हूं तो देखो आप क्या होता है, ये किसकी हेल्प से हो रहा है। एक तो ये ओरिएंट जो उसका हॉरिजॉन्टल है, और जैसे ही हमने इस पर क्लिक किया मतलब स्टार्ट पे, तो ये हमने इसका मोड रखा इंटरमीडिएट, मतलब ये हमने इसका मोड रखा और जो फंक्शन है इसमें हमने इस तरीके से इसकी वैल्यू को अपडेट किया। आप देख सकते हैं इसकी वैल्यू को हमने अपडेट किया, सेम ही था, वैल्यू को अपडेट करते रहना है हर बार। इस तरीके से आप कर सकते हैं। उसके बाद आप इसे क्लोज बंद कर सकते हैं। तो ये था। अभी मैं दिखाता हूँ कि जो मोड अगर मैं चेंज करूँ, इसका मोड करके इसका मैं मोड कर देता हूँ, मैं डिटर्मिनेट कर देता हूँ, इन हटा देता हूँ, तो क्या होता है, ठीक है। अगर मैं इसका डिटर्मिनेट इसका मोड कर देता हूँ तो आप देखना कि क्या होता है। पहले क्या हो रहा था, डॉट डॉट में जा रहा था, इस बार क्या जाएगा, देखो इस बार इस तरीके से जाएगा। पहले डॉट डॉट में जाके अलग अलग हो रहा था, लेकिन इस बार इस तरीके से जाएगा। तो इस तरीके से हम प्रोग्रेस बार को अपनी वैल्यू के अनुसार प्रिंट करा सकते हैं। आपके पास जितना भी बड़ा डेटा होता है, कभी-कभी क्या होता है वो डेटा के हिसाब से मान के चलो एक सौ मैसेज सेंड करने हैं, तो क्या होता है मैसेज सेंड होते रहेंगे इस हिसाब से, इस हिसाब से प्रोग्रेस बार अपडेट होता रहता है। तो ये भी हम बता, देखेंगे आगे चल के इसके बारे में एडवांस लेवल में। तो जो प्रोग्रेस बार को क्रिएट करने का तरीका यही है, आपने देख लिया होगा कि प्रोग्रेस बार को कैसे क्रिएट करते हैं और क्या होता है प्रोग्रेस बार में, क्या क्या ये फंक्शन होते हैं। मैंने इन फंक्शन के बारे में भी आपको बता दिया कि प्रोग्रेस बार में ये होते हैं। तो प्रोग्रेस बार में बस इतना ही।
तो अब बात करने वाले हैं स्क्रॉल बार के बारे में कि स्क्रॉल बार क्या होता है और उसे क्यों यूज़ करते हैं। तो चलिए मैं स्क्रॉल बार में इसमें ही बता देता हूँ कि स्क्रॉल बार क्या होता है। देखो जो साइड में ये होता है ना, ये स्क्रॉल बार होता है जो हम यूज़ करते हैं साइड में, ये स्क्रॉल बार होता है। तो इसी को हम क्रिएट करने वाले हैं, वो भी लिस्ट बॉक्स में। हमने सबसे पहले लिस्ट बॉक्स देखा था तो उसमें क्रिएट करने वाले हैं, उसमें हमने सबसे पहले नहीं लगाया था। मैंने यहाँ पर कुछ इसके स्क्रॉल बार की कमांड लिख रखी है जो हमें यूज़ करनी होती है, तो मैं साइड में इसलिए लिख लेता हूँ ताकि मैं कोडिंग करते वक्त भूलूँ ना। स्क्रॉल बार को क्रिएट करने के लिए आपको स्क्रॉल वेरिएबल बनाना पड़ेगा कुछ भी, और यहाँ पर आपको स्क्रॉल बार लिख के इसमें विंडो में इतना डिसाइड कर सकते हैं आप। बस इतना करना होता है आपको स्क्रॉल बार के लिए, और स्क्रॉल बार को आप पैक कर सकते हैं फिर, ठीक है। जो पैक है आप पैक कर सकते हैं। और उसमें एक साइड फंक्शन होता है। साइड का मतलब होता है कि जो स्क्रॉल बार है वो किधर रखने वाले, इधर रखने वाले, राइट में, टॉप में, लेफ्ट में, क्योंकि स्क्रॉल बार कहीं भी रख सकते हैं साइड में, ज्यादातर तो इधर ही रहता है, लेकिन आप कहीं भी रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या रख रहा हूँ, राइट रख रहा हूँ, क्योंकि इधर राइट होता है। और मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ, जैसे मैंने राइट लिया तो मैं फिल भी करना होता है, एक फंक्शन होता है फिल जो एक्स वाई में करता है, मतलब ऊपर से नीचे के लिए फिल करना है, इधर करना। फिल का मतलब है जैसे आप ये स्क्रॉल बार देख रहे हैं, ये नीचे के लिए एक्स वाई की तरफ को लिए फिल है, ये वाई की तरफ के लिए, एक्स की तरफ के लिए इसमें कोई नहीं है। तो हम क्या करते हैं, इसमें वाई की तरफ के लिए कैपिटल वाई लिखते हैं और फिल कर देते हैं। अगर मैं इसे रन करके दिखाऊं कि हमारे जो हम रन करने के बाद इसमें कुछ चेंजिंग हुआ है, तो अभी मैं रन करके दिखा देता हूं। देखो साइड में हमारा स्क्रॉल स्क्रॉल बार आ गया, आप देख सकते हैं कि हमारा ये स्क्रॉल बार आ गया। ये हमारा क्या था, वाई को फिल किया। अगर मैं यहाँ चेंज करके एक्स करूँ, अगर मैं एक्स करके दिखाऊं और फिर रन करूँ, तो आप देख सकते हैं एक्स करने पे क्या चेंज होता है। अभी मैं चेंज किया हूँ एक्स, तो आप देख सकते हैं कि एक्स की तरफ को ये हो गया, जो कि एक्स की तरफ को नहीं करना है हमें। अभी हमारा डेटा जो आने वाला है वाई की तरफ के लिए आने वाला है, तो हम वाई की तरफ को ही रखना है। राइट का मतलब है राइट इधर करना, लेफ्ट राइट टॉप बॉटम, इस तरीके से आप इसे डिसाइड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे लिख रखा है लेफ्ट राइट टॉप बॉटम। एक इसमें बोथ भी होती है, मतलब कभी क्या होता है स्क्रॉल बार इधर को भी होता है, इधर को भी होता है, दोनों काम करते हैं। तो उस टाइम पर आप बोथ लिख सकते हैं, जैसे बी ओ टी एच करें। अगर मैं यहाँ बोथ लिख के बताऊँ तो आप यहाँ पर बोथ देख सकते हैं, एक मिनट। तो आप बोथ कभी अभी इसमें नहीं करना यूज, पर बोथ भी होता है, ठीक है। तो इतना करने के बाद अब मैं इसे स्क्रॉल बार को लिस्ट व्यू में सेट करके दिखाता हूँ कि डेटा के अनुसार वो स्क्रॉल करे। तो चले चलते हैं, मैं स्क्रॉल लिस्ट बना देता हूँ, माई लिस्ट नाम से एक मैं लिस्ट बना देता हूँ और मैं यहाँ लिस्ट बॉक्स को यूज करता हूँ, ठीक है, लिस्ट बॉक्स, और वो विंडो में सेट कर देता हूँ, ठीक है। और माई लिस्ट जो है उसे पैक कर देता हूँ, कहाँ पे, उसकी साइड में रख लेता हूँ मैं, लेफ्ट रख देता हूँ, साइड साइड लेफ्ट रख लेता हूँ और उसको उसको फिल कर देता हूँ मैं, कि, किसकी तरफ को फिल करता हूँ, वाई की तरफ को इसे फिल कर देता हूँ, कैपिटल वाई कर देता हूँ। अगर मैं इसे रन करूँ तो आप देख सकते हैं मेरा स्क्रॉल बार यहाँ पर बन गया होगा, ठीक है। आप देख सकते हैं कि मेरा स्क्रॉल बार यहाँ पे बन चुका है। ओ सॉरी, स्क्रॉल बार तो इधर बन चुका है, लेकिन इधर लिस्ट बन चुकी है, ठीक है। अगर मैं माई लिस्ट में कुछ डेटा ऐड करता हूँ, अगर मैं माई लिस्ट में एक डेटा ऐड करूँ, माई लिस्ट इंसर्ट, और यहाँ पे मैं कहूँ ई एन डी और यहाँ पे कहूँ A double P L E apple. अगर मैं इसे रन करूं और फिर दिखाऊं कि मेरे लिस्ट में स्क्रॉल बार काम करेगा या नहीं करेगा, देखते हैं। देखो ये मेरे यहाँ पर एक है, अगर मैं इसे नीचे करूं तो कुछ भी नहीं हो रहा और एक में होता भी नहीं है। हमारे पास ऐसा डेटा होना चाहिए जो कि हम यूज़ कर सकते हैं, तो हम उसके लिए फॉर लूप लगा के इसे इंसर्ट करते हैं। फॉर I in range hundred तक मैं डेटा इसमें इंपोर्ट कर देता हूँ और मैं कहता हूँ माई लिस्ट डॉट इंसर्ट और यहाँ पे ई एन डी और आई को यहाँ पास कर देता हूँ। हमारे यहाँ डेटा ऐड हो जाएगा, बहुत बड़ा लेवल का डेटा यहाँ पर ऐड हो जाएगा। और जब आप स्क्रॉल बार यूज करना चाहते हैं अपने लिस्ट बॉक्स में तो आपको एक चीज लगानी पड़ती है कि वाई स्क्रॉल बार, मतलब स्क्रॉल बार किधर को करा रहे हैं। Scroll bar dot Y command आप इस तरीके से लिख के आप यहाँ पर वाई पास कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से अगर पास करेंगे, अगर मैं इसे रन करूँ तो आप देखना ये वाई की तरफ को वो हो जाएगा। सॉरी, यहाँ पर कैपिटल वाई करना था, तो यहाँ पर आप वाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप स्क्रॉल बार को कम कराने के लिए, ठीक है, देखो ये वाई की तरफ को भी स्क्रॉल होगा, लेकिन हमारे पास जो नंबर है ये आप देख सकते हैं। अगर मैं ऐसे करूं तो ऐसे तो हो रहे हैं, लेकिन स्क्रॉल बार के की वजह से नहीं हो रहे। अगर मैं स्क्रॉल बार को डाउन करूं तो तब नहीं हो रहे। तो स्क्रॉल बार को तब हमें करना पड़ता है कॉन्फ़िग, ठीक है। मैं हमने क्या देख लिया, साइड भी देख लिया, फिल भी देख लिया, फिल कैसे करते हैं, लिस्ट बॉक्स में देख लिया, लिस्ट बॉक्स में अंदर ये भी देख लिया। तो कॉन्फ़िग करने के लिए आपको माई जो स्क्रॉल बार हमने क्रिएट किया है उसे यहाँ पर स्क्रॉल करके, जो हमने ये वेरिएबल बनाया था स्क्रॉल ये वाला, उसका यूज करके यहाँ पर कॉन्फ़िग का यूज करके उसके अंदर एक कमांड लिखनी है। कमांड क्या लिखनी है, जो हमने ये लिस्ट बनाई है उसका नाम लिखना है माई लिस्ट, और यहाँ पर लिखना है वाई व्यू। बस आपको इतना करना है और फिर रन कर देना है। तो आपका जो स्क्रॉल बार है वो डेटा के हिसाब से काम करने लगेगा। देखो डेटा के हिसाब से काम करने लगा। आप इसे कितना भी कम कर लीजिए डेटा को, अगर मैं यहाँ दस करूँ, एक मिनट यहाँ दस करूँ तो दस के हिसाब से काम करेगा। मतलब ये सेट हो चुका है अब उसके हिसाब से। देखो अब दस है तो ये कुछ भी काम नहीं करेगा, आप देख सकते हैं क्योंकि छोटा डेटा है। अगर आप इसे बड़ा कर देंगे, एक हज़ार तक ले जाएंगे, तो उसी हिसाब से ये स्क्रॉल बार काम करना पड़ेगा। स्क्रॉल बार आपको पता लग गया कि कैसे क्रिएट करते हैं, आप इसी हिसाब से काम करने लगेगा। नाइन्टी नाइन ट्रिपल नाइन तक जा रहा है ये, तो आप देख सकते हैं स्क्रॉल बार को आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। स्क्रॉल बार में मैंने बता दिया कि आपको क्या क्या फंक्शन होते हैं। स्क्रॉल बार को एक लाइन ये और एक लाइन ये डिसाइड करती है स्क्रॉल बार के लिए, और एक ये यहाँ पर आपको लिखना होता है। बाकी जो लिस्ट बॉक्स का काम है, तो आप इसे टेक्स्ट जो होता है, टेक्स्ट भी होता है एक उसमें, जैसे लिस्ट बॉक्स होता है ना, एक टेक्स्ट व्यू भी होता है। अभी मैं दिखाऊं इसे टेक्स्ट व्यू भी कन्वर्ट करके दिखा देता हूं, ताकि आपको टेक्स्ट भी करके दिखा देता हूं। अगर मैं इसे टेक्स्ट करके देखता हूं कि क्या होता है, क्या ये ऐड होएगा या नहीं होगा। अभी देखो मैंने क्या करा, अब टेक्स्ट व्यू कर दिया। ये जो टेक्स्ट व्यू है नोटपैड में यूज होता है इसका, आप इसमें कट भी कर सकते हैं। तो ये टेक्स्ट व्यू है, आप देख सकते हैं कि इसमें लिख भी सकते हैं, आप अपने डेटा से अपने हिसाब से लिख भी सकते हैं कुछ भी। तो ये टेक्स्ट व्यू है, तो आप इसके हिसाब से भी यूज कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये हो गया टेक्स्ट व्यू भी मैंने आपको बता दिया। एक माई लिस्ट होती है, एक टेक्स्ट व्यू होता है और एक होता है ट्री व्यू। ट्री व्यू के बारे में हम आगे देखेंगे तो आपको पता लग गया कि टेक्स्ट व्यू में भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। टेक्स्ट व्यू और माई लिस्ट के बारे मतलब लिस्ट बॉक्स के बारे में आपको पता लग गया होगा और इसमें स्क्रॉल बार के भी पता लग गया होगा। मैंने इसमें तीन चीज बता दी, स्क्रॉल बार, टेक्स्ट, टेक्स्ट के बारे में, और मैंने इसमें बता दिया आपको माई लिस्ट जो होती है उसमें स्क्रॉल बार कैसे लगे और टेक्स्ट में भी स्क्रॉल बार कैसे लगे, ये आपको पता लग चुका है। स्क्रॉल के बारे, स्क्रॉल के बारे के मतलब स्क्रॉल बार के बारे में इतना ही। तो अब बात करने वाले हैं मेनू, ऑप्शन मेनू और मेन, मेन मेनू जो बटन होते हैं और सेपरेटर जो होता है उसके बारे में। मतलब जो ये चार ऑप्शन मैं एक साथ ले रहा हूँ, इनके बारे में जो बता रहा हूँ ये एक ही बात है इनकी। इसे मैं नोटपैड के जरिए से बताता हूँ, नोटपैड के जरिए से आपको खोल के इन सारों के बारे में बता देता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ नोटपैड को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ नोटपैड को मैं ओपन करके इसके बारे में बता देता हूँ कि मेनू क्या होते हैं। आपको पता है मेनू क्या होते हैं, मेनू बार जो होते हैं। अब मैंने नोटपैड ओपन कर लिया है। जो ये होते हैं ना, ये जो होता है ये मेनू होता है, ठीक है। और जो मेनू बटन होते हैं वो ये वाले, जैसे फाइल है ये बटन है, ये बटन जो है मेनू बटन है। और जो ऑप्शन मेनू होते हैं, ऑप्शन का मतलब है जो फाइल के अंदर जो बटन है ये ऑप्शन मेनू है। और जो सेपरेटर होता है, जो ये लाइन दिख रहे हैं ना आपको सेव एस और प्रिंट सेटअप के बीच में, ये सेपरेटर होता है। तो आज हम यही देखने वाले हैं कि मेनू के बारे में और मेनू बटन के बारे में और ऑप्शन मेनू के बारे में और सेपरेटर के बारे में, इन चारों को आज ही हम देखने वाले हैं और कैसे क्रिएट करते हैं ये सब देखने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं, मैं बताता हूँ। मैंने ये पहले ही क्रिएट कर रखा था तो इसे सबको काट के मैं इसके बारे में बता देता हूँ, ठीक है। तो कैसे क्रिएट करना है चलिए बताता हूँ। सबसे पहले आपको मेनू क्रिएट करना है। तो यहाँ पर कह सकते हैं माई मेनू, ठीक है। आप माई मेनू नाम से क्रिएट करके मेनू कह सकते हैं और उसे कहाँ रखना चाहते हैं, विंडो पर। आपने ये कर लिया। उसके बाद आपको बताना पड़ता है कि जो हमने मेनू क्रिएट किया है उसे कॉन्फ़िग मतलब सेट कर दो, हमारा जो विंडो है ना इस पे सेट कर दो। कैसे बताना पड़ता है, यहाँ पे बताना पड़ने के लिए विन डॉट कॉन्फ़िग बताना पड़ेगा और यहाँ पर क्या बताना पड़ेगा कि हमारा जो मतलब मेनू है उसे सेट कर दो। तो मैं यहाँ सेट करके बता देता हूँ, मैं माई मेनू यहाँ पर सेट करके अगर मैं रन करूँ तो क्या होता है देखते हैं, ठीक है। जैसे मैंने सेट किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ भी नहीं आया है, ठीक है। तो क्यों नहीं आया है, कैसे नहीं आया, यही मैं बताना चाहता हूँ। बस आपने रन कर लिया, इतना ही हमें करना था। उसके अलावा आप देख सकते हैं हमने मेनू तो क्रिएट कर लिया, उसे कॉन्फ़िगर कर लिया। अब जो हमारे जो नोटपैड अभी ने हमने अभी देखा था, जो नोटपैड मैं दोबारा ओपन कर लेता हूँ कि जो नोटपैड हमने देखा था, आप देख सकते हैं जो नोटपैड देखा था, सबसे पहले हम ये क्रिएट करते हैं। तो ये क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको एक फाइल मेनू बनाना पड़ेगा। फाइल मेनू, इसे फाइल कहते हैं, और यहाँ पर मेनू को रख के इसके अंदर माई मेनू पास कर देना होगा, ठीक है। इसके बाद आप अगर इसे रन करें, अगर मैं रन करके दिखाऊं आपको फिर दोबारा, हर बार मैं रन करके दिखा रहा हूं तो कुछ भी नहीं हो रहा है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, इतना क्रिएट करने के बाद आपको कहना पड़ेगा जो माई मेनू है, जो माई मेनू है उसमें ऐड कास्केड, कास्केड कर दो। Label का नाम क्या रखो, फाइल, ठीक है, Label का नाम फाइल रखो, F I L E file. और उसमें जो मेनू है हमारा क्या पास कर दो, जो हमारा उसमें मेनू है फाइल मेनू पास कर दो। अगर मैं इसे रन करके अब दिखाऊं क्या हमारा फाइल ऐड हुआ या नहीं हुआ, यह देखते हैं। देखो हमारा फाइल ऐड हो गया, देख सकते हैं हमारा ये फाइल ऐड हो चुका है। हमने क्या किया, पहले ये मेनू क्रिएट किया और उसे कॉन्फ़िग कर दिया विंडो पे। उसके बाद हमने फाइल मेनू की एक मेनू क्रिएट करी, जो इसे, जो हमने विंडो को क्रिएट किया था, जो मेनू माई मेनू है उसे हम मेनू के अंदर में रख के, और माई मेनू जो ये है इसे इसके थ्रू हमने ऐड कास्केड करके फाइल नेम का एक मेनू रख दिया। तो आप देख सकते हैं कि हमने एक मेनू रख दिया, लेकिन इसके अंदर जो ऑप्शन होते हैं, ऑप्शन मेनू जो होते हैं, अब वो क्रिएट करने वाले हैं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, हम एक काम करते हैं, पहले एक एडिट फाइल और बना लेते हैं, A D I T edit, ताकि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मैं अगर नोटपैड को खोल के दिखाऊं तो यहाँ फाइल भी है, एडिट भी है, तो ये दोनों कर लेता हूँ मैं पहले एक साथ। मैं एडिट मेनू करके मेनू और यह माई मेनू कर लेता हूँ मैं, और माई मेनू में भी एक ऐड कास्केड करके एक फाइल ऐड कर लेता हूँ, Label करके जो एडिट होगी। देख सकते हैं जो मैं कोड कर रहा हूँ आपको अच्छी तरीके से शायद समझ में आ रहा होगा, वैसे तो मैं सिंपल वे में ही रख रहा हूँ इसे। और मैं यहाँ पर एडिट जो हमारी एडिट मेन्यू है उसे रख देते हैं। अभी हमने क्या किया, दो फाइल क्रिएट कर ली, एक फाइल क्रिएट कर ली, एक हमने क्रिएट कर ली क्या, हमने क्रिएट कर ली एक एडिट। दो हमने अभी जो हमारे ऑप्शन मेनू है वो क्रिएट कर लिए, मतलब जो मे, मेनू बटन है ये क्रिएट कर लिए दो। तो आप देख सकते हैं हमने क्रिएट कर लिए। लेकिन मैं क्या चाहता हूँ, मैं ये चाहता हूँ कि जो इस नोटपैड के अंदर से न्यू है, ऑप्शन ओपन है, सेव है, इनमें से एक दो फंक्शन हम डाल के देखते हैं कि हम कैसे ये ऐड करते हैं, ठीक है। ऐड करने के लिए आपको यहाँ क्या करना पड़ेगा, जो एडिट मेनू है मैं उसे नीचे कर देता हूँ थोड़ा सा, क्योंकि अब मैं फाइल मेनू में काम करने वाला हूँ। अब से पहले जो मेनू को क्रिएट करने के लिए हम माई मेनू यूज कर रहे थे, लेकिन जो इसके अंदर यूज करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फाइल मेनू, ये वाला नाम रखना पड़ेगा हमें। तो इसके अंदर ऑप्शन रखने के लिए फाइल मेनू रख लेता हूँ, और ऐड मैं यहाँ पर करता हूँ कमांड। क्या रखना, क्या करता हूँ मैं, ऐड कमांड करके मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं सबसे पहले इसका Label दे देता हूँ। एक मिनट, मैं ऐड कमांड नहीं, ऐड कास्केड करता हूँ, सॉरी, ऐड कास्केड करना होता है। कास्केड करके इसका Label का नाम दे देता हूँ मैं, Label, और इसके अंदर सबसे पहले मैं न्यू रख लेता हूँ। और इसके अंदर न्यू रखने के बाद मुझे क्या करना पड़ता है, कमांड लिखना पड़ता है। कमांड मैं यहाँ सीधा अभी नहीं लिख देता हूँ डेमो कमांड, ये एक फंक्शन है कमांड, मैं इसे फंक्शन को बना देता हूँ डेमो, ठीक है, ये ताकि अभी केवल पास कर देते हैं। अगर मैं इसे रन करूं, क्या हमारे फाइल के अंदर न्यू क्रिएट हुआ, ये हम चेक करते हैं। जैसे हमारे हमने क्या करा, एक फाइल के अंदर देखो न्यू क्रिएट हो गया।
लेकिन जो हम इस पे अभी बटन क्लिक करेंगे उसकी फंक्शनलिटी और होती है क्लिक करने के बाद। उसके बाद मैं जब प्रोजेक्ट दूंगा उसमें फंक्शनलिटी ऐड की गई है कि क्लिक करने के बाद फाइल को चॉइस कर लेना, ये सारी फंक्शनलिटी वहाँ दी गई है। अभी मैं बता रहा हूँ कि मेनू को कैसे क्रिएट करते हैं। अभी मैंने ये कि क्रिएट क्या है न्यू, आप इसे अब कॉपी पेस्ट करके कर सकते हैं। जैसे मैंने फाइल मेन्यू को फिर किया, उसके अंदर क्या है दूसरा नोटपैड के अंदर, नोटपैड के अंदर दूसरा ओपन है, तो आप इस तरीके से ओपन भी डाल सकते हैं। जैसे मैं यहाँ ओपन डाल लेता हूँ, इस तरीके से आप ओपन कितने सारे फंक्शन रख सकते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने फाइल के अंदर जो न्यू और ओपन दो फंक्शन रख लिए हैं, लेकिन एडिट के अंदर नहीं है। तो अब एडिट के अंदर भी हम ऐड करते हैं इसे। तो एडिट के यहाँ जाते हैं हम, और यहाँ भी हम जो एडिट मेन्यू है इसे यूज़ करते हैं, edit menu dot add cascade label. Edit के अंदर हमारा क्या है सबसे पहले देखते हैं इसमें नोटपैड में अंडो है, एक अंडो यूज़ करते हैं, कट यूज़ करते हैं, ठीक है, ए एन डी ओ, और यहाँ जो कमांड है उसे सीधा भी डेमो डाल देते हैं, कुछ भी नहीं रखते हैं, ठीक है। एक तो हमने ये ऐड कर लिया। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि जो ये एडिट है इसके यहाँ पे एक सेपरेटर यूज हुआ है, एक लाइन यूज हुई है। ये कैसे ऐड करें, तो ये यूज होता है edit menu dot add command के थ्रू, ठीक है। आप इतना करोगे तो ये अगर मैं इसे रन करके दिखाऊं तो लाइन थी हमारी वो आ जाएगी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे लाइन आ गई। अब इसके अंदर पहले कोई एक वो डाल देता हूँ मैं, एक नीचे ऐड कर देता हूँ मैं, क्या कट कर देता हूँ मैं, इसे कट नाम रख देता हूँ। अगर मैं करके देखूँ तो क्या होता है ये देखते हैं, ठीक है। मैंने जैसे इसे कट किया तो आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे एक लाइन आनी चाहिए थी कमांड से, क्या ऐड कमांड से शायद, देखते हैं क्या रन करके, शायद मेरे ध्यान नहीं आ रहा कमांड है कमांड से, तो यहाँ पर कमेंट ही है लेकिन क्यों ऐड नहीं हो रहा ये देखते हैं कि क्यों ऐड नहीं हो रहा। मैं इसे अभी चेक करके बताता हूँ कि क्यों ऐड नहीं हो रहा, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। वैसे मैंने आपको बता दिया है कि कैसे करना है, ठीक है। मैं इसे जो सेपरेटर है ऐड कमांड ना करके आप इसे सेपरेटर डाल सकते हैं, मैं सेपरेटर डाल सकते हैं आप S E P R A R A T O R, इस तरीके से आप डाल सकते हैं सेपरेटर। ये सेपरेटर जो होता है, मैं ऐड कमांड गलत यूज़ कर रहा था, वो ऐड कमांड मैं दूसरी प्रोग्रामिंग का याद आ गया क्योंकि मैं मल्टीपल प्रोग्रामिंग में काम करता हूँ। तो आप देख सकते हैं जो लाइन है ये ऐड होगी, तो ऐड सेपरेटर यूज होता है, उसके लिए ऐड कमांड यूज नहीं करना, ऐड सेपरेटर यूज करना है। जहाँ हमें सेपरेटर लगाना होता है, जो लाइन होती है उसे सेपरेटर होता है। तो आप देख सकते हैं कि हमने अभी तक दो मेन्यू क्रिएट कर दिए हैं, जिसमें फाइल के अंदर न्यू ओपन है और एडिट के अंदर अंडो, सेपरेटर और कट है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। अब ये जो फंक्शन बनाया है हमने, हम जो फंक्शन बनाया इसके थ्रू हम कह सकते हैं कि अगर हमें फाइल ओपन करना है तो फाइल सेलेक्ट करने के लिए ये हम तब यूज़ करेंगे जब हम प्रोजेक्ट देंगे। मैं आपको प्रोजेक्ट दूंगा उसके बारे में आपको बताऊंगा कि फाइल को एडिट कैसे किया जाता है, ये सब करने के लिए। तो आप देख सकते हैं जो हमने अभी तक बनाया है, हमने ये दो फाइल बना ली है। इस तरीके से आप जो चाहें सारी फंक्शनलिटी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अभी तक हमने जितना बनाया है आप देख सकते हैं, जो मैंने ऑप्शन, मैंने आपको मेनू के बारे में बताया, ठीक है, मैंने आपको मेनू के बारे में बताया, मैंने ऑप्शन मेन ऑप्शन बटन के बारे में बताया।
सेपरेटर के बारे में बताया और ये कैसे ऐड करते हैं ये भी सब बताया मैंने आपको। तो आपको, मुझे उम्मीद है कि आपको इन चारों फंक्शन के बारे में जो मैं बताया यहाँ अभी, इनके बारे में आपको separator, option menu, menu button और मेनू के बारे में आपको पता लग गया। मेनू क्या होती है, एक लाइन जो होती है वो मेनू होती है। एक बार और बता देता हूँ आपको ताकि कंफ्यूज ना हो। ये मेनू है लेकिन ये मेनू बटन है, ये तो मेनू है पूरी और ये मेनू बटन है और जो इसके अंदर होते हैं ऑप्शन मेनू है और ये सेपरेटर है। तो ये आप समझ गए होंगे कि क्या होता है। उसके अलावा हम अब देखने वाले हैं नेक्स्ट कि ट्री व्यू क्या होता है। तो चलिए इसके बारे में हम मेनू और मेनू बटन और ऑप्शन बटन और सेपरेटर के बारे में यहीं तक रखते हैं। तो अब बात करने वाले हैं ट्री व्यू के बारे में और फाइल डायलॉग के बारे में। फाइल डायलॉग क्या होती है और ट्री व्यू क्या होता है, इन दोनों के बारे में मैं एक साथ बात करने वाला हूं। इनका कोड मैंने पहले ही लिख के रखा है ताकि आपको मैं समझा सकूं कोड कैसे काम कर रहा है। कोड थोड़ा बड़ा है इसलिए मैंने पहले ही वो कोड लिख के रख लिया। आप देख सकते हैं मेरे पास ये कोड पहले ही लिखा हुआ, ऊपर से बताता हूँ कि क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने इंपोर्ट किए तीन चीज, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने फाइल डायलॉग बॉक्स ओपन किया और यहाँ मैसेज बॉक्स, मैसेज बॉक्स को आप कट भी कर सकते हैं, उसकी कोई फाइल डायलॉग बॉक्स क्या होता है, जब हम फाइल को चॉइस करते हैं ना, चूज करते हैं, मतलब अपने कहीं जाके बटन पे क्लिक करके चूज करते हैं तो फाइल डायलॉग की हेल्प से होता है। और मैंने यहाँ क्या किया, इंपोर्ट सीएसवी क्या है, इंपोर्ट ओएस क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम, सीएसवी एक फाइल होती है, ठीक है। इतना करने के बाद अब आते हैं नीचे, यहाँ पे मैंने दो स्क्रॉल बार क्रिएट किए हैं, दो, एक हॉरिजॉन्टल होगा एक वर्टिकल होगा, ठीक है। उसके बाद मैंने ट्री व्यू सेट ओपन किया है। जो ट्री व्यू है अभी बताता हूँ क्या है। ट्री व्यू के बारे में मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। मैं अपना जो सॉफ्टवेयर बना रखा है उसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ, उसकी कोडिंग मैंने इसमें इंप्लीमेंट की है। तो जैसे मैं इसे रन करता हूँ, एक मिनट आप टाइम दीजिए, <coughs> तो आप देख सकते हैं मेरा सॉफ्टवेयर ओपन हो गया। जो ये है ना, जो सेलेक्ट सीएसवी पे क्लिक करते हैं, ये क्या हुआ, फाइल डायलॉग हुआ क्लिक करने के बाद। और जो फाइल को चॉइस करने के बाद वो जो डेटा आया है यहाँ पर इधर, ये क्या हुआ, ये हमारा हुआ ट्री व्यू। ये एक रैंडम डेटा है दोस्तों, ये नंबर पे ध्यान मत देना, एक रैंडम डेटा है ये। और यहाँ पर नंबर आया, स्टेटस आया, और यहाँ पर स्क्रॉल बार है, आप देख सकते हैं कि स्क्रॉल बार है, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे क्लिक किया वो फाइल फाइल डायलॉग था, जिस पे क्लिक करने के बाद फाइल चॉइस हुई और जो डेटा आया वो ट्री व्यू में आया। जो ये है ट्री व्यू है, ये जो ट्री व्यू है, ठीक है। आप ये समझ लीजिए, अगर ट्री के बारे में पढ़ना है तो एक तरीके का ट्री है जिसमें डेटा शो होता है कॉलम और रो के हिसाब से। अगर यहाँ स्टेटस होता है, ये होता, तो आप देख सकते हैं। ये मैंने एक सॉफ्टवेयर बना रखा है, बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है, मैंने अपने लिए खुद के लिए बनाया था। तो अभी मैं बताता हूँ कि स्क्रॉल बार आप समझ गए कि क्या होता है। इसमें स्क्रॉल बार मैंने साइड में नीचे दोनों तरफ लगाए हैं। एक ट्री व्यू को क्रिएट किया है मैंने। इस ट्री व्यू को क्रिएट करने में आपको एक तो विंडो का नाम देता है कि कहाँ रखना है, और कॉलम पास करनी होती है कि आप रखने वाले हैं। मैंने दो कॉलम रखी, मोबाइल नंबर और स्टेटस, ठीक है। जब आप कॉलम रखते हैं, जैसे एक हाइट भी रखी मैंने और ये सेलेक्ट मोड भी रखा है, एक्सटेंड मतलब एक्सटेंड नहीं होगी, और वाई स्क्रॉल बार मतलब दो बार जो ये वेरिएबल मतलब स्क्रॉल बार स्क्रॉल बार बनाए थे, एक्स और वाई में यहाँ पर मैंने सेट कर दिया, एक्स की एक्स की तरफ सेट कर दिया और वाई की वाई की तरफ। मैंने स्क्रॉल बार के बारे में थोड़ा पीछे ही बताया है, आपको पता होगा, ठीक है। और यहाँ पर मैंने स्क्रॉल बार को इसे कॉन्फ़िग कर दिया ट्री व्यू में। ट्री व्यू मतलब इस जो ट्री बनाया इसमें वाई व्यू में, इसके बारे में भी बताया है मैंने कि कैसे कॉन्फ़िग करते हैं, ये भी मैंने स्क्रॉल बार के में बताया है, ठीक है। आपने ये जो ट्री व्यू क्रिएट किया, ठीक है। जब हम कॉलम क्रिएट करते हैं ना, जब हम कॉलम क्रिएट करते हैं तो उनकी हेडिंग भी लिखनी पड़ती है। तो ट्री जो हमने वेरिएबल बनाया था ट्री, उसकी हेल्प से हमने दो हेडिंग बनाई। एक जो हेडिंग होगी मोबाइल नंबर होगी, उसका टेक्स्ट मोबाइल नंबर होगा। एंकर का मतलब होता है वेस्ट में, मतलब ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ होता है ना, तो एंकर मतलब वेस्ट में सेट हमने किया है ये। और स्टेटस जो हेडिंग है एक स्टेटस की, मतलब दो हमने कॉलम बनाई है और दोनों ही हमने उसकी हेडिंग बना दी है, ठीक है। जो कॉलम बनाते हैं ये होती है और जो हम हेडिंग होती है ये वाली हमारी हेडिंग होगी, ठीक है। तो हमने दो हेडिंग भी यहाँ इसके थ्रू बना दी है। यहाँ हमने जो स्क्रॉल बार है उसे भी सेट कर दिया है, हमने ट्री व्यू सेट कर दिया है दो कॉलम का, ठीक है। उसके अलावा अब नीचे आते हैं, यहाँ पे हमें कॉलम सेट करनी पड़ती है। आप देख सकते हैं कॉलम हमने ट्री व्यू में तीन कॉलम सेट किए, जो कि आप हमें दो भी कर सकते हैं, पर मैंने वहां से रैंडमली तीन कॉलम सेट किए। कॉलम का मतलब आप समझ रहे हैं कि इधर वाली जो कॉलम होती है उस तरीके से कॉलम क्यों तीन सेट किए ये भी मैं बता देता हूँ, क्योंकि जो स्टार्टिंग की जो जीरो कॉलम होती है वो दिखाई, देखो जो ये कॉलम है ये वाली, ये मैंने बिल्कुल ब्लैंक छोड़ी है, तो मैंने तीन कॉलम सेट करी है। जो पहली वाली ये वाली, जो ये वाली आप जो यहाँ क्लिक कर रहा हूँ ये कॉलम जीरो है, तो इस तरीके से इसका मैंने कोई सेट नहीं किया। आप इस तरीके से दो कॉलम को रख सकते हैं, कॉलम को चाहे तो इसे रिमूव कर सकते हैं, फिर भी मैंने तीन रख दी, ठीक है। उसके बाद मैंने बटन बनाया है एक, ठीक है, फाइल बटन बनाया है। जो बटन होएगा ये वाला, इस तरीके का जो ये बटन बनाया ये वाला, तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, ये बटन बना के उसका नाम रखा है select dot C S V. उसमें विड्थ और फॉन्ट मैंने ऐसे पास किया है, आप फॉन्ट ऐसे पास कर सकते हैं। उसमें command open C S V यानी कि ओपन सी एस वी एक फंक्शन है जो कि मैंने इसे प्लेस कर दिया है, इस बटन को नीचे बटन को प्लेस किया है, ठीक है। जब जब इस ओपन सी एस वी पे कमांड जब मतलब जो कमांड मतलब ओपन सी एस वी जो फंक्शन है इस पे कॉल होगा। ये मैंने ऊपर फंक्शन बनाया, आपको दिखा देता हूँ मैं, ओपन सी एस वी नाम का फंक्शन ऊपर बनाया है, आप देख सकते हैं। जब इस पे किलो ओपन होगा तो इसका मैंने ग्लोबल नेम वेरिएबल बनाया है जो कि फाइल को ओपन करेगा। फाइल को ओपन करने के लिए ask open file name parent win, मतलब पेरेंट विंडो कहाँ ओपन करना चाहते हैं, इनिशियली मतलब ये जो डायरेक्टरी है किस डायरेक्टरी में, तो हमने यहाँ O S dot get W current directory दे दी है इसे, मतलब O S dot get W C W D means इसका मतलब यह है कि जो भी करंट डायरेक्टरी हो सिस्टम की वहां चला जाए, और जो टाइटल है उसका प्लीज सेलेक्ट फाइल दिखा दे, ठीक है। उसके बाद मैंने फाइल बटन जो नाम बनाया था, फाइल बटन का नाम मतलब जब ये फाइल ओपन होएगी और उस फाइल का जो भी नेम होगा, मैंने जो फाइल बटन ये बटन बनाया था ओपन करने के लिए, ये जो बटन बनाया था फाइल बटन, इससे मैंने कहा कि अभी तो इसका नाम हमने select dot C S V दे रखा है, लेकिन जब वो फाइल को ओपन करने के बाद उस फाइल का नाम यहाँ आ जाए, मतलब जो बटन का नाम पहले था यहाँ पर बटन का नाम चेंज होके यहाँ आ जाए, और मैंने यहाँ पर विद ओपन एज फाइल करके उसे रीड करके मतलब रीड करके डिक्ट रीडर मतलब डिक्शनरी रीडर के रूप में रीड करके, और कोमा उसमें सेपरेटेड होना चाहिए, और मैंने यहाँ पर इसे अपडेट कर दिया। अगर मैं इसे कंट्रोल बी प्रेस करके इसे रन करूँ और दिखाऊं, देखो एक चीज और बता देता हूं मैं, जो इंसर्ट करने के लिए क्या होता है ट्री व्यू में इंसर्ट फंक्शन का, जैसे माई लिस्ट में उसमें क्या होता है, लिस्ट बॉक्स में इंसर्ट फंक्शन होता है, ऐसे यहाँ भी इंसर्ट कर सकते हैं, जो कि स्टार्टिंग जीरो से लेके एंड तक ही ऐड करेगा, ठीक है। ये आप इस तरीके से ऐड कर सकते हैं। यहाँ मोबाइल नंबर को मैंने ऐड किया है, ठीक है। यहाँ मोबाइल नंबर को मैंने उसकी वैल्यूज पास कर दी है, जीरो से लेके ये एंड तक जाएगा, ठीक है, जितने भी इसमें मोबाइल नंबर हो गए। उसके अलावा जैसे मैं इसे रन करता हूँ, रन करने के बाद ये ओपन होता है, तो आप देख सकते हैं अभी तक ये आया है, हमने ये ट्री व्यू हमने बना लिया है। यहाँ पे मैंने एक बटन रखा है select dot C S V, जैसे मैं इस, इस पर क्लिक करता हूँ तो ये ओपन हो जाएगा। गेट, ये ओपन किसकी वजह से हुआ, इस इसकी वजह से हुआ, जो मैंने लिखा हुआ है सारा। इसे मैं छोटा करके दिखा देता हूँ, मतलब इधर को करके दिखा देता हूँ, ठीक है। ये जो ओपन हुआ इसकी वजह से हुआ, ठीक है। ये, ये जो था अभी जो मैंने लिखा इसकी वजह से ओपन हुआ, ठीक है। ओपन होने के बाद मैं यहाँ फाइल सेलेक्ट करता हूँ, आपको मैं यहाँ फाइल सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। मेरे पास एक फाइल सेलेक्ट के लिए वो फाइल है, मतलब तो मैं यहाँ बल्क ऐसे में सेंड करके मैं इसके में डेटा है मेरे पास, इसे ओपन करके जो दिखाया तो क्या एकदम जो डेटा आया ये और जो ये फाइल का नाम चेंज हुआ, फाइल का नाम तो इस लाइन से चेंज हुआ, जो डेटा आया वो यहाँ से रीड करके इसने जो रीड करके हमने एक एक रो में कॉलम में मतलब ऐड करके यहाँ पे ऐड कर दिया, इंसर्ट कर दिया, जो ये डेटा आया यही हमारा ट्री व्यू है। इस ट्री व्यू को हम इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। मुझे उम्मीद है कि ट्री व्यू के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। जो मैं प्रोजेक्ट दूंगा उसमें आप कोड को खुद समझ लेना कि ट्री व्यू क्या होता है। अगर मैं कोड करता है तो शायद बहुत बड़ा कोड हो जाता है, इसलिए मैंने ये पहले करके रख रखा है मैंने, क्योंकि सॉफ्टवेयर बनाया अपने लिए। आप देख सकते हैं मैंने कितना गजब का सॉफ्टवेयर बनाया है ये। इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, ऐसा भी सॉफ्टवेयर आप खुद बना सकते हैं। ये बहुत यूनिक सॉफ्टवेयर है कि जो यहाँ मैसेज लेगा, जैसे मैं इस पर क्लिक, यहाँ मैंने सब कुछ रखा है कि क्लियर ब्राउजर सब कुछ, तो आप इस तरीके से आप समझ गए होंगे ट्री व्यू क्या होता है और इसके बारे में आप सारा समझ गए होंगे। तो अब बात करने वाले हैं फोटो इमेज के बारे में कि हम अपने इमेज को कैसे अपलोड करके अपने लेबल या फिर बटन में लगा सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताने वाला हूं कि फ़ोटो को कैसे Tkinter में ले सकते हैं, यानी कि इंपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए बताता हूं कि एक लेबल में ऐड करके बताता हूं कि फ़ोटो को कैसे ऐड करते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर, मेरे पास आप कोड देख रहे होंगे कि मैंने पहले से जिसे इस्तेमाल करता आ रहा हूँ कोड को। तो आपको फ़ोटो को यूज़ करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा एक फाइल, एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा और यहाँ पर आपको फोटो इमेज लिखना होगा और उसके अंदर एक फाइल पाथ का नाम देना होगा। यह जो फाइल है यहाँ पर आपको इमेज का नाम देना होगा। फोटो को यूज करने के लिए इमेज को यहाँ पर फोटो इमेज और यहाँ पर आपको फाइल का नाम, जैसे मैंने इस फोल्डर में जिस फाइल जिस मतलब ये ये मेरी कोडिंग कर रहा हूँ, जहाँ ये जो मेरी फाइल है वहीं से वहीं मैंने फोटो को अपलोड किया है, मतलब उसी फोल्डर में मैंने रख रखा है। अगर मैं दिखाऊं तो आप देख सकते हैं मेरी जो जहाँ मैं मैं कोड कर रहा हूँ वो ये वाली फाइल है, इस फाइल में मैं कोड कर रहा हूँ और जो मेरा इमेज है ये वाला है। तो मैं इस इमेज को ऐड करना चाहता हूँ, तो जो इमेज का नाम है फूटर डॉट पी एन जी है, ठीक है। अगर मैं इसे रन करूं क्या ये इमेज ऐड हो जाएगा? अगर मैंने इसे कंट्रोल बी प्रेस करके रन किया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इमेज नहीं आया है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जो इमेज आ जाए, ठीक है। मैं इसका साइज थोड़ा कम कर देता हूँ, मैंने इसका साइज बहुत ज़्यादा कर रखा है, हाइट इसकी 300 कर देता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं रन करूं तो अब दोबारा दिखाता हूं रन करके, क्योंकि हाइट ज़्यादा हो रही थी। तो आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पर इमेज नहीं आया है। तो इमेज लाने के लिए क्या करना पड़ता है कि आपने इमेज तो प्रिंट कर लिया, अगर मैं यहाँ पर प्रिंट करके फाइल को प्रिंट कराऊं क्या इमेज का पाथ आएगा? देखो इमेज का नाम आ चुका है यहाँ पाई इमेज वन, मतलब ये रिटर्न में जो यूज कर रहा है पाई इमेज वन यूज कर रहा है। तो अब इसे ही हम देखते हैं कि ये कैसे हम लेबल में दिखा सकते हैं। तो एक लेबल क्रिएट करते हैं, लेबल नाम का क्रिएट करते हैं लेबल, ठीक है। लेबल में ऐड करते हैं इसे, ठीक है। लेबल में हम विंडो और जहां हम टेक्स्ट देते थे ना, हम जहां टेक्स्ट देते थे आप वहां इमेज भी दे सकते हैं, इमेज का नाम फाइल दे सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप लेबल को पैक कर सकते हैं। अगर मैं इसे पैक करके दिखाऊं, रन करके दिखाऊं, क्या इमेज अब आएगा? तो हम देखते हैं, देखो आप इमेज देख सकते हैं, मेरा जो इमेज था वो आ गया। अब इसे आप कहीं भी रख सकते हैं, जैसे कि मैं मान के चलो इसका प्लेस के थ्रू प्लेस के थ्रू रख लेता हूं, मैं प्लेस के थ्रू इसका साइज नीचे डिसाइड करता हूं या कुछ भी, मतलब आप कुल मिला के ये देख सकते हैं कि हमारा ये इमेज अपलोड हो गया। अगर आपको इमेजेस यूज करने हैं तो आपको फोटो इमेज का यूज करना पड़ता है और यहाँ पर फाइल के अंदर आपका नाम देना पड़ता है जो आपका फाइल है, और उस फाइल को आपने जो ये वेरिएबल बनाया था उसे लेबल में आप ये यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि आपकी एक लेबल बन गई। आप चाहें इस इमेज को, आप जो इमेज है ये बटन में भी यूज कर सकते हैं, मतलब आप जो चाहते हैं कि जो मेरा बटन है वो इमेज का इमेज जैसा बटन होना चाहिए, तो वो आपकी मर्जी है कि कैसे। देखो मैंने आपको बता दिया कि इमेज को कैसे अपलोड करके दिखाया जाता है। आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर इमेज को अपलोड कर दिया है, वो भी फोटो इमेज की हेल्प से। तो फोटो इमेज के बारे में बस इतना ही। ऑन स्क्रीन कीबोर्ड जो होता है उसे मैं एग्जांपल से बताता हूँ क्या होता है। आप देख सकते हैं ये जो ऑन स्क्रीन कीबोर्ड है, ये पाई इसका जो विंडो का डिफॉल्ट ऑन स्क्रीन कीबोर्ड है। आप इसमें ए टैप कर सकते हैं, कुछ भी टैप कर सकते हैं। ऐसे ही कीबोर्ड हम python Tkinter से A to Z scratch to end तक बनाने वाले हैं और देखने वाले हैं कि Tkinter में ऐसी क्या फंक्शनलिटी ऐड करके ये बनाया जा सकता है। तो चलिए सारे जो अब तक पढ़े हैं उनको सबको मिला के अब Tkinter को पढ़ने वाले हैं और देखने वाले हैं कि ये ऑन स्क्रीन कीबोर्ड कैसे बनाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ऑन स्क्रीन कीबोर्ड की कोडिंग को।
कि आप जो पहले मेरी पाइथन की सीरीज़ देख रहे हैं वही लगातार आप ये वीडियो भी देख रहे हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आएगी। मैं आपको दिखाता हूं कि मेरे सामने कीबोर्ड है जिसको मैंने बनाया है, वो पाइथन की मदद से बनाया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर जो भी लिख रहा हूँ, जैसे मेरा नाम दानिश है तो मैं यहाँ दानिश लिख रहा हूँ और यहाँ से मैंने क्लियर बटन बनाया है इसे डायरेक्ट क्लियर करने के लिए, तो इसे दाब के क्लियर कर सकता हूँ। और यहाँ पर मैं कुछ भी टाइप कर सकता हूँ, जैसे Master Programming, और स्पेस भी दे सकता हूँ, स्पेस दे के प्रोग्रामिंग। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने कीबोर्ड बनाया है। अगर आप ये बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए। मैं इस वीडियो में आपको पूरा एक एक तरीके से कि कैसे मैंने कीबोर्ड बनाया, ये फंक्शन कैसे ऐड हुई है, ये इसके अंदर की प्रोग्रामिंग क्या है, वो सब कुछ बताने वाला हूँ। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप ये पूरी वीडियो देखेंगे। अगर आप ये पूरी वीडियो देखते हैं तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप कीबोर्ड बना सकते हैं। उसके अलावा भी मैं आने वाली वीडियो में कीबोर्ड, कैलकुलेटर, नोटपैड बना आपको सिखाऊंगा कि कैसे बनते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। कुल मिला के बात यह है कि हमें सीखना है और सीखने के साथ साथ ये सब कुछ बनाना है। तो दोस्तों मैं इसे क्लियर कर देता हूं यहाँ से, और मैं यहाँ से कीबोर्ड को जो मैंने बनाया है इसे मैं काट देता हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं कवर करूंगा सब कुछ कि मैंने कैसे बनाया। तो दोस्तों अगर आपके पास सॉफ्टवेयर नहीं है कि कहाँ से सॉफ्टवेयर आया, तो मैं आपको बता दूं सॉफ्टवेयर के लिए मैंने पहले वीडियो बना दी है, मेरी पाइथन की सीरीज देख लीजिए, उनमें मैंने बना दी थी। इसका नाम पाइथन है जो मैंने सॉफ्टवेयर खोल रखा है। अगर आपके पास नहीं है तो मैंने इसे इंस्टॉल करना सब कुछ बता रखा है, आप जाकर वो मेरी वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आखिर ये प्रोग्राम कैसे बनाना है जो कीबोर्ड का मैंने बनाया था। तो दोस्तों मैं एक एक लाइन आपको समझाने की कोशिश करूंगा सब कुछ, और ये पूरी वीडियो देखिए तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छी लगेगी और अच्छा आपको समझ में आएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं एक काम करता हूं, मैं यहाँ पर एक पाइथन का जो नया प्रोजेक्ट है वो बना लेता हूँ। तो दोस्तों नया प्रोजेक्ट बनाने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद न्यू करता हूँ। न्यू करने के बाद आपको यहाँ पर पाइथन फाइल कर देना है। यहाँ पर आपको नाम लिखना है जो फाइल का नेम है। जैसे मैं कीबोर्ड बना रहा हूँ तो कीबोर्ड लिख देता हूँ मैं, तो मैंने यहाँ पर कीबोर्ड लिख दिया है। तो दोस्तों मैं आपको एक लाइन समझाने की कोशिश करूँगा। तो, तो आप देख सकते हैं मैंने जो कीबोर्ड फाइल बनाई थी वो ओपन हो चुकी है। तो दोस्तों मुझे क्या करना है, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ आपको समझाने के लिए। तो सबसे पहले आपको क्या ज़रूरत है पहले मुझे ये समझाना होगा। सबसे पहले हमें क्या है, मैं उस कीबोर्ड को खोल लेता हूँ जो मैंने कीबोर्ड बनाया था, ताकि मैं आप समझा सकूँ आपको। तो इसमें क्या है, एक मिनट मैं रन कर लेता हूँ जो पहला कोड था मेरा जो बनाया हुआ है। तो दोस्तों मैं इसे समझाने की थोड़ा टाइम लग रहा है क्योंकि थोड़ा टाइम लेता है ये, और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे रन कर रहा हूँ। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ क्या ज़रूरत है आपको इस कीबोर्ड में। पहले ये बताऊँगा आपको क्या ज़रूरत है, इसमें आखिर क्या क्या चीज़ है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ सबसे पहले ऊपर देखिए, यहाँ की साइड यहाँ एक लोगो है, तो हमें एक लोगो की ज़रूरत है, यानी कि एक फ़ोटो की ज़रूरत है। उसके बाद ये टाइटल है, तो एक टाइटल हमें डालना है, सीधी सी बात है। उसके बाद आप जो ये लिखते हैं हम, ये जो गैप बनता है इसे कहते हैं हम Entry Box. तो हमें एक Entry Box की ज़रूरत है। तो हमें क्या क्या ज़रूरत है, मैं यहाँ पर आपको लिख देता हूँ। सबसे पहले एक फ़ोटो इमेज की ज़रूरत है, दूसरी हमें क्या चीज़ की ज़रूरत है, हमें टाइटल डालने की ज़रूरत है, तीसरी हमें क्या ज़रूरत है, तीसरा भी इसमें हम देखते हैं कि हमें क्या ज़रूरत है। तीसरी हमें इसमें एक Entry Box बनाना है जिसमें हम लिखेंगे उसमें जाएगा, तो हमें एक Entry Box चाहिए। और चौथी क्या चीज़ है हम इसमें देखते हैं, चौथी कुछ चीज़ नहीं है, आप देख सकते हैं। हाँ, चौथी एक चीज़ है पीछे का बैकग्राउंड, ये मैंने ग्रीन कर रखा है तो मैं लिख देता हूँ बैकग्राउंड। तो चौथी ये चीज़ है बैकग्राउंड कलर, तो मैं यहाँ कलर भी लिख देता हूँ। तो दोस्तों और क्या चीज़ है यहाँ ज़रूरत, और टोटल आप देख सकते हैं ये जितने भी ये ओ पी, ये enter, shift, clear, space, window, ये सब बटन है। ये तो कह सकते हैं कि इसमें अब आगे की ज़रूरत जो, जो आगे ज़रूरत है उसमें हमें बटन की ज़रूरत है, तो मैं यहाँ बटन लिख देता हूँ। तो हमें इन पांच चीज़ों की ज़रूरत है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक फ़ोटो लेना है। तो दोस्तों मेरे पास एक फ़ोटो पहले ही है जो मैंने पहले डाल रखा है, आप देख सकते हैं। मैं इसे खोल के दिखा देता हूँ फ़ोटो को। तो एक फ़ोटो मैंने ये ले लिया, मैंने कीबोर्ड के लिए लिया है, आप चाहे कोई और सा भी ले सकते हैं। मैंने एक ऐसा इमेज लिया है। दूसरी और क्या ज़रूरत है, टाइटल। टाइटल हमें डालना है, एक Entry Box बनाना है, एक बैकग्राउंड कलर, कलर भी हमें डालना है। वो कैसे डालना है हम एक एक चीज़ स्टेप बाई समझेंगे। तो इसे बनाने के लिए हम एक तरी तरीके से चलते हैं। तो तरीका क्या है हमारा, हम सबसे पहले यहाँ क्या करते हैं, एक जिससे सॉफ्टवेयर बनेगा उसे इंस्टॉल करते हैं। तो इंस्टॉल करने के लिए हमें क्या लिखना है, यहाँ पर हमें लिखना है, हमें यहाँ लिखना है इंपोर्ट। सबसे पहले हमें इंपोर्ट करना होगा जिससे पाइथन में वो बनता है, तो उसका नाम है Tkinter। मैं यहाँ डालूंगा Tkinter S T के। इतने डालने के बाद फिर हमें एक चीज़ और डालनी है, फ्रॉम Tkinter import T T K। अब हमें क्या करना है, हमने जिससे Tkinter के अंदर जो बटन है, फोटो है, सब कुछ इसके अंदर है GUI एप्लीकेशन बनाने का, वो हमने इंपोर्ट कर लिया है। तो दोस्तों हमें उसके बाद क्या ज़रूरत है, उसके बाद हमें ज़रूरत है, हम उसके बाद हमें इस चीज़ को जो Tkinter है उसे किसी चीज़ में कन्वर्ट करना है। लाइक हमें किसी चीज़ का नाम देना है, जैसे कि मैंने यहाँ की दे दिया, की इज इक्वल टू हमें क्या ज़रूरत है, वो हम यहाँ टी के डॉट कैपिटल टी और ये लिख के बंद कर देंगे। हमने इन चीज़ों की तो ज़रूरत ही है। उसके बाद हमें क्या करना है, जो की है उसे बंद करना है, यानी कि मेन लूप। अब मैं बताऊंगा मेन लूप क्या है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, इतना मैंने कोड लिखा है, इसे समझिए पहले। ये मैंने इंपोर्ट करा Tkinter S T के को, फिर फ्रॉम Tkinter import T T K, यानी कि Tkinter के अंदर से हमने टी टी के फाइल उठा ली। उसके बाद हमें क्या करना है, जो की है उस मतलब टी के जो इसका नाम है वो हमने की दे दिया, यानी कि हम जो आगे प्रोग्राम में यूज़ करेंगे अब की के नाम से यूज़ करेंगे। उसके बाद हमने क्या करा, की डॉट मेन लूप, यानी कि हमने एक ऐसी ये लूप है कि हमेशा ये चलती रहेगी, यानी कि जो हम जैसे ग्राफिक, जैसे कि मान के चलो ये मैंने कीबोर्ड ओपन कर रखा है तो उसमें क्या है, ये एक लूप चल रही है जो आपको दिखा रही है। तो इस तरीके से ये जो लूप है ये हमेशा चलती रहेगी जब तक आप यहाँ से कट नहीं करेंगे, तो ये एक लूप होगी। तो दोस्तों ये एक ऐसी लूप है। अब मैं इसे खोलूँ तो क्या होगा, एक हमारी विंडो बन जाएगी। अगर मैं इसे रन करूँ, रन क्या नाम है मेरी उसका, कीबोर्ड, अगर मैं रन करूं, रन करने के लिए सीधा क्या है, मैं एल्ट शिफ्ट और एफ टेन दबा रहा हूं, इससे क्या होगा, रन हो जाएगा। तो दोस्तों मैं यहाँ दबा देता हूँ, एक मिनट, तो मैं यहाँ एफ शिफ्ट एफ टेन दबाया और यहाँ पर कीबोर्ड मैं इसे रन करता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरी एक विंडो बन चुकी है जो कि अभी ओपन हो। देखिए आप देख सकते हैं ये टी के नाम की ये विंडो बन चुके हैं, वो इतनी बनी है, ठीक है। अब हमारी इतना काम तो हो गया कि हमारी विंडो बन गई। उसके बाद हमें क्या करना है, हमने विंडो तो बना ली अब तक, और हमें उसके बाद क्या करना है, सबसे पहले उसके अंदर हमें एक फ़ोटो डालना है यहाँ पर। दूसरी बात टाइटल चेंज करना है, हम उस हिसाब से चलेंगे। तो ये जो मेन लूप है ये मैं सबसे नीचे डाल देता हूँ ताकि ये सबसे नीचे ही रहेगी। तो मैं यहाँ पर उसके बाद मैं सबसे नीचे डाल देता हूँ इसे मेन लूप को, और यहाँ मैंने पेस्ट कर दिया इसे। यहाँ पेस्ट करने के बाद क्या होगा, इसे मैंने यहाँ नीचे पेस्ट कर दिया क्योंकि ये सबसे तले ही रहेगी, क्योंकि ये लूप हमारी चलती रहेगी जब तक डिलीट का बटन मैंने कट का बटन क्लिक ना हो। तो दोस्तों अब क्या करना है, उसके बाद हमें एक टाइटल बनाना है। दोस्तों टाइटल बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा कि मैं इसी हिसाब से चलता हूँ जैसे कि मैं तुम्हें बताया था। अब मैं ताकि आपको भी याद रहे कोड सारा, क्योंकि मुझे ये कोड आपको देना है तो सीधी सी बात है मैं इस हिसाब से चलूँ ताकि आपको सब कुछ समझ में आए। तो मुझे क्या डालना है, मैं टाइटल के यहाँ आता हूँ और टाइटल ही डालता हूँ। यहाँ डालना मुझे की डॉट टाइटल। टाइटल डालने के लिए की डॉट टाइटल और उसके अंदर दो कोलन के साथ यहाँ पर उसका नाम लिख दिया, keyboard B O A R D keyboard. मैंने कीबोर्ड लिख दिया तो सॉरी गलती होगी, मैं यहाँ लिख देता हूँ कीबोर्ड बाय दानिश, आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो ये मैंने कीबोर्ड लिख दिया। तो अब अगर हम चेक करें इसे रन करके, तो मैं इसे यहाँ से रन करता हूँ दोबारा। रन करके चेक करें तो क्या होगा, मेरा जो टाइटल है वो बदल चुका है। तो आप देख सकते हैं, ये मैं जूम कर देता हूँ, कीबोर्ड बाय दानिश, तो मेरा टाइटल तो बदल चुका है। अब मुझे इसके अंदर क्या डालना है, मुझे एक इमेज और डालना है ताकि एक लोगो मेरा बन जाए। तो इमेज डालने के लिए आपको क्या करना होगा, की डॉट आइकन बिटमैप डालना है। एक मिनट, बिट मैप डालना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जो आपका आइकन है यानी कि फ़ोटो है उसकी लोकेशन देनी है। जैसे कि मेरा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैलकुलेटर डॉट आई ओ से, तो मैं इसका क्या है, इसका जो कॉपी पाथ है वो पेस्ट कॉपी कर लूँगा। अगर आपका यहाँ नहीं है, कहीं डेस्कटॉप पर है, तो आप वहाँ से कॉपी पाथ पेस्ट करके यहाँ डाल दीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया। अब आप, आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मैंने पेस्ट डाला तो थोड़ा लंबा वो है Title है, तो मैं उसे आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। जहाँ ये बैकस्लैश है, बैकस्लैश आपको दिख रहा होगा, यहाँ डबल कर देना है आपको, डबल बैकस्लैश लगाने सब जगह, जब भी आपको ये दिखेगा। तो मैं दिखा देता हूँ बैकस्लैश। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि बैकस्लैश क्यों डबल लगा रहे हैं, तो आप मेरी पहली वीडियो देख सकते हैं, उनमें मैंने बताया कि बैकस्लैश पाइथन में क्यों लगाते हैं। तो दोस्तों मैं सब जगह बैकस्लैश लगा देता हूँ ताकि आपको ये लोगो दिख जाए। तो मैं सब जगह बैकस्लैश लगा के उसके बाद आपको रन करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों थोड़ा लंबा पाथ था तो इसलिए बैकस्लैश ज़्यादा है, शायद वो हो गया है। अब मैं इसे रन करके दिखाता हूँ कि लोगो लगा नहीं लगा। तो आप देख सकते हैं, अगर मैं इसे दोबारा यहाँ से रन करूँ तो क्या होगा, शायद मेरा जो वो है, देखो आप देख सकते हैं लग चुका है। यहाँ पर आप गौर से देख सकते हैं कि लग चुका है, ये आप देख सकते हैं। तो मेरे दो काम कंप्लीट हो गए। मेरे दो काम कंप्लीट क्या हो गए, एक तो मैंने आइकन लगा दिया और मैंने एक Title डाल दिया। तो मेरे दो काम जो हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। तो दोस्तों इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे क्या करना है आपको मैं बताता हूँ। इतना करने के बाद आपको एक विंडो का साइज बनाना है। मैं यहाँ लिख देता हूँ जो जो मैं कर रहा हूँ, मैं एक विंडो का साइज बनाता हूँ। मैं साइज, Window size. अब साइज क्या कह रहा हूँ मैं, आपको समझना होगा। दोस्तों आप देख सकते हैं जो कीबोर्ड है ये एक साइज के अंदर है। अगर मैं इसे जूम करूँ तो क्या है, इतना ही साइज रह रहा है। अब अब मैं दूसरी एप्लीकेशन दिखाता हूँ जो हम बना रहे हैं, उसमें क्या है, कभी तो इतना बड़ा हो जा और कभी इतना छोटा हो जा, और चाहे हम इसे कितना भी कर सकते हैं। तो हमें एक इसका साइज डिजाइन करना होगा कि हमें कितना साइज रखना है। तो उस साइज को हम पता मतलब साइज बनाने के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं पीछे जो साइज बना रखा है उसी को ही ले लेता हूँ। तो मैं एक मिनट मैं साइज़ देखता हूँ उसका क्या रख रखा था। मैंने रख रखा है इसका विड्थ जो रख रखा है एक हज़ार दस रख रखा है और हाइट रख रखा है इसका ढाई सौ। तो मैं इसे आपको समझाता हूँ। तो साइज बनाने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आपको क्या करना है, की डॉट जियो मैट्री लिखना है। जियोमेट्री लिखने के बाद आपको यहाँ साइज डालना है, वो यहाँ साइज वो डालना है जो आपको मैक्सिमम रखना है। तो मैं डाल देता हूँ यहाँ पर आपको इसमें इस तरीके से डालना होगा, लाइक एक हज़ार दस मल्टीप्लाई ढाई सौ। तो आ, अगर मैं इसे अब रन करूं तो क्या होगा, मेरा ये साइज बन चुका है, ये मेरा मैक्सिमम साइज बन चुका है। अगर मैं इसे देखूँ, सॉरी, ये मेरा जो मिनिमम साइज है वो बन चुका है। तो अब मुझे क्या करना है कि जब इस पर क्लिक करे तो तब भी ये साइज इतना ही रहे, तो मुझे इतना ही साइज रखना है। तो उसके लिए क्या करना होगा, मैं एक फंक्शन और लेता हूँ की डॉट मैक्सिमम मैक्स, मतलब मैक्सिमम साइज रखने के लिए। तो मैं यहाँ रख देता हूँ, एक मिनट, मैक्स। तो यहाँ मैक्स साइज रखने के लिए क्या करता हूँ मैं, जो विड्थ है, विड्थ जो है एक हज़ार दस डाल देता हूँ, और क्या हाइट मैं डाल देता हूँ ढाई सौ। इससे क्या होगा, अब अब मैं अगर अब रन करूँ तो क्या होगा, देखो अब ये जो है ये इतना ही साइज रहेगा। अगर मैं इसे जूम भी करूँ तो तब भी इतना ही रहेगा। तो आप देख सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ और करना है हमें कि अगर हम इसे इतना करें या उतना करें, ये साइज कम ना हो, ये इतना ही रहे, यानी कि मिनिमम साइज भी इतना रहे। तो हम कुल मिला के चाहते क्या हैं, हमारा साइज इतना ही रहे जितने हम बना रहे हैं। तो उस साइज को हमें क्या करना होगा, हमें मिनिमम साइज भी डिसाइड करना होगा, डॉट मिनिमम। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ मिन साइज। तो एक मिनट दोस्तों, थोड़ा टाइम लेता है। मिन साइज मैं यहाँ डाल देता हूँ, और यहाँ क्या करता हूँ मैं विड्थ जो डाल देता हूँ, एक मिनट दोस्तों, जो विड्थ साइज है वो भी मैं एक हज़ार दस रख देता हूँ ताकि वो मिनिमम साइज भी नहीं हो सके। जितना साइज हम रखना चाह रहे हैं इतना ही रखते हैं। तो हमारा काम क्या हुआ, अब हमारा काम ये हो गया कि जो हमने साइज रखा है वो बिल्कुल डिसाइड हो चुका है, ये हमारा साइज भी कवर हो चुका है इसमें। तो आप देख सकते हैं जो हमारा साइज है वो बन चुका है। अगर मैं इसे छोटा करूँ कुछ भी करूँ तो नहीं होगा ये, आप देख सकते हैं। अगर मैं बड़ा करूँ तो नहीं होगा। तो हमारा एक साइज डिसाइड हो चुका है। तो अब हमें इसके अंदर क्या करना है, अब हमें इसके अंदर हमारा जो काम है वो Entry Box बनाना है। अभी फ़िलहाल में Entry Box बनाना है। तो हम Entry Box बनाते कैसे हैं, तो दोस्तों अब आप कोडिंग देख सकते हैं। मैं इसे अभी मैंने क्या कर रखा है, इसे जूम कर रखा है आपको दिखाना। अगर मैं इसे करूँ तो इतना कि हम इतनी कोडिंग कर चुके हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। तो इतनी कोडिंग कर चुके हैं, तो आप देख सकते हैं इतनी। अभी हमने क्या करा, एक Title बनाया, एक Icon लगाया और यहाँ पर साइज बनाया। तो मैं लिख रखा था कि आपको समझ में आता रहे। अब मुझे क्या करना है, एक Entry Box बनाना है। तो मैं यहाँ पर Entry Box में जाता हूँ और Entry Box में लिखता हूँ। तो मैं इसे जूम कर लेता हूँ ताकि आपको चमके अच्छा। तो यहाँ पर Entry Box कैसे बनाते हैं, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, उस Entry Box का नाम रखना है। तो मैं लिख देता हूँ डिस्प्ले अंडरस्कोर एंट्री, कुछ भी लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ लिखा एंट्री और यहाँ मैं डालता हूँ एंट्री।
सॉरी, यहाँ पर आपको T T K dot dot entry डालना होगा। टी टी के, टी टी के क्यों लगाया दोस्तों, हमने इंपोर्ट करा है टी टी के। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जब वो क्या करा था, इंपोर्ट करा था, टी टी के यहाँ इंपोर्ट करा था। अब अगर मैं इसे इंपोर्ट ना करूँ तो आपको यहाँ पर कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने इसे इंपोर्ट करा, इसे इसलिए इंपोर्ट करा, इसका जो देखने दिखाने का तरीका होता है वो अच्छा होता है, मतलब है कि लुक अच्छा बना देता है। तो मैं क्या करता हूँ, अब मैंने Entry Box बनाया, उसके बाद क्या करता हूँ मैं यहाँ पर नाम देता हूँ। नाम किसका देता हूँ, की का, कि क्यों, क्यों, क्योंकि की क्या है, हमारी एक विंडो है, विंडो के ऊपर हमें ये रखना है। तो हमें उसके बाद क्या करना है, उस विंडो का मतलब जो Entry Box है हमें उसका साइज डिसाइड करना है। अब हमें साइज कितना डिसाइड करना है, मैं पिछली वीडियो जो मैंने बना रखा उसमें देख लेता हूँ ताकि टाइम न लगे बनाने में। तो मैं यहाँ पर साइज़ देख लूँगा। तो साइज़ मैंने जो रखा है उसका रीड ओनली स्टेट साइज मैंने जो रखा है उसका कॉलम इस पर, तो मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और आपको बता देता हूँ कि क्या चीज़ मैं इसमें कर रहा हूँ। इसे मैं हटा के इसे कॉपी पेस्ट कर दिया और यहाँ की कर दिया, की तो है ही। हाँ, अब मैं बताता हूँ। ये फ़िलहाल में हमने क्या करा, एक वेरिएबल बनाया इक्वेशन, और यहाँ पर टी के डॉट स्ट्रिंग वार, ये उसका वो कर दिया, मतलब स्ट्रिंग लेने के लिए हमने क्या कर दिया, ये तो एक वेरिएबल है, लेकिन हमें Entry Box क्या बनाया, Entry Box यहाँ एंट्री की। अब हमने स्टेट क्या है, स्टेट करी रीड ओनली। अगर मैं इस स्टेट को हटाऊं तो क्या होगा, इस स्टेट को हटाने पे ये होगा कि हम उसके अंदर लिख भी सकते हैं। लिखना हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि जो कीबोर्ड लिखे वो यहाँ लिखा जाए। अगर हम यहाँ लिखने का, अगर मैं स्टेट ओनली हटा दूंगा तो क्या है, हम अपने कीबोर्ड जो वैसा कीबोर्ड होता है उससे भी लिख सकते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं चाहते। तो अगर आप चाहते हैं तो आप स्टेट ओनली रीड ओनली को हटा सकते हैं इतना। तो अब क्या है, इसमें हमने एक वेरी टेक्स्ट वेरिएबल बनाया। टेक्स्ट वेरिएबल क्या है, ये हमने जो अभी बनाया था यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो इक्वेशन बनाया था, मैं इसे थोड़ा वो कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छा दिखे। तो तो आपको क्या करना है, ये हमने एक वेरिएबल है इक्वेशन, इक्वेशन जो बनाया टेक्स्ट वेरिएबल इक्वेशन यहाँ डाल दिया। उसके बाद क्या करना, डिस्प्ले डॉट ग्रिड। ये ग्रिड क्या है दोस्तों, मैं आपको समझाता हूँ। रो स्पैम वन, यानी कि रो स्पैम का मतलब है कि ये जो एक रो में पूरा जाए, ये जहाँ तक भी जाए डिस्प्ले वहाँ तक जाए। कॉलम स्पैन हंड्रेड और आईपैड एक्स, आईपैड एक्स का मतलब है कि अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये डायरेक्शन जो मेरा माउस देख रहे हैं ये एक्स के साइड जा रहा है, एक्स की साइड। अब आईपैड वाई क्या, आईपैड वाई है मतलब ऊपर से लेके नीचे तक, आप देख सकते हैं टॉप टू बॉटम डाउन, और ये यहाँ से लेके यहाँ तक एक्स। तो इस तरीके से एक्स क्या डिसाइड करेगा कि इधर को, इधर को डिसाइड करेगा और वाई नीचे को डिसाइड करेगा। तो हमने कहा इससे नौ सौ निन्यानवे जो वो है, मतलब मैं इसे रन करके दिखाता हूँ आपको, थोड़ा अच्छा समझ में आएगा। तो मैं अगर इसे रन करूँ दोस्तों मैं इसे रन करता हूँ, एक मिनट। आप देख सकते हैं यहाँ पर वो बन चुका है, एक कॉलम बन चुका है, Entry Box बन चुका है, लेकिन आपको पता नहीं लग रहा होगा शायद, क्योंकि यहाँ एक लाइन आ रही है, इससे पता लगा सकते हैं। तो इससे क्या होगा, अब मैं यहाँ पहले आपको दिखाता हूँ स्टेट ओनली को हटा के, ताकि आपको समझ में आए। मैं इसे बाद में लगा दूंगा। तो एक मिनट मैं इसे हटाता हूँ और अब रन करता हूँ। अब चमकेगा आपको हमने Entry Box क्या बनाया। तो अगर मैं इसे अब रन करूँ तो क्या होगा, देखा आप देख सकते हैं यहाँ कुछ भी लिख सकते हैं स्टेट ओनली को हटा के। तो हमारा क्या हुआ, जो एक्स की डायरेक्शन में, यानी कि जिंगे को नंबर जा रहे हैं एक्स की डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो क्या हुआ, इसकी जो साइज हुआ नौ सौ निन्यानवे हुआ, ठीक है, और ऊपर से लेके नीचे तक यहाँ तक ये बीस हुआ। तो हमारा जो आई पैड एक्स हुआ वो नौ सौ निन्यानवे हुआ और, और आई पैड वाई हुआ वो बीस हुआ। तो इस तरीके से हमने एक वो बना लिया, यानी कि Entry Box बना लिया। अगर हम चाहे तो यहाँ से भी लिख सकते हैं। अभी हमारा कीबोर्ड जो नहीं बना है, अभी बटन नहीं बने हैं, तो इसलिए हम यहाँ से बना सकते हैं। तो दोस्तों हमें क्या करना है, इसे वापस ऐसे ही कर देना ताकि हम यहाँ से नहीं लिख पाएँ। अगर आप ऐसा चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं चाहता, मैं यहाँ वापस डाल देता हूँ स्टेट ओनली। अगर मैं अब इसे रन करूँ तो क्या होगा, आप देखना, इसे रन करूँ तो क्या होगा, ये अभी रन, एक मिनट रन करता हूँ दोबारा। रन करने पर यह होगा कि हम उसमें लिख नहीं सकते, आपको इतना तो पता ही होगा। तो आप इसमें आप लिख नहीं सकते, स्टेट ओनली का मतलब ये है। अब हमें क्या करना है, एक बैकग्राउंड कलर ज़रूर डालना है। उसे मैंने बताया था आपको बैकग्राउंड कलर डालना है, ज़रूर डालना है। अब बैकग्राउंड कलर डालना क्या है, कैसे है, मैं आपको बताता हूँ। बैकग्राउंड कलर डालने के लिए डी की डॉट और हमें कॉन्फिग, यहाँ पर कॉन्फिग लिखना है या कॉन्फ़िगर लिखना है, तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं B G is equal to green. अगर मैं ये डालूँ तो क्या होगा, मेरा जो कलर है वो चेंज हो चुका होगा। अगर मैं इसे रन करूँ तो आप देख सकते हैं, फिलहाल में रन होने में थोड़ा टाइम लग रहा है, तो आप देख सकते हैं मेरा कलर बदल चुका है। आप चाहे तो कलर यहाँ से कुछ भी रेड रख सकते हैं, जो आपकी मर्जी है, इमेज लगा सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं, वो आपकी मर्जी है यहाँ पर कि क्या करना है। तो दोस्तों मैं रेड करा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर रेड हो गया होगा। मैं इसे रन करता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ रेड हो गया। तो मैं चाहता हूँ ग्रीन ही रहे, आपकी मर्जी है कि आप कुछ भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर ग्रीन हो गया, तो हमने कलर भी लगा लिया। अब हमें क्या ज़रूरत है, आप देखो अब हमें क्या ज़रूरत है। लगभग मेरे हिसाब से सब कुछ हो गया बटन के अलावा। एक यहाँ पर अब बटन लगने बाकी है। अब मैं आपको एक बटन लगाना बताता हूँ और बाकी आप ही लगाना। वैसे तो मैं इस वीडियो में पूरा सब कुछ मैं ही बताऊंगा, लेकिन आप ट्राई करना, क्योंकि बटन बनाना एक बार मैं बताता हूँ फिर क्या करना। सबसे पहले क्या बनाना, सबसे पहले हमें क्या करना है, एक क्यू बटन बनाना है। मैं आपको रन करके दिखाता हूँ क्यू कैसे। मैं पिछली प्रोग्रामिंग में जाकर जो पहले है उसे रन करता हूँ।
मैं क्यों बनाना है, किधर से स्टार्ट करेंगे हम ये बताता हूँ आपको। तो मैं इसे रन करता हूँ, आप देख सकते हैं ये सबसे पहले क्यों है, इस बटन को हमें उस कीबोर्ड में बनाना है। फिर क्यू डब्ल्यू, सबसे पहले ये रो बनाएंगे, ऊपर वाली रो, फिर दूसरी रो बनाएंगे, फिर तीसरी रो, फिर चौथी रो। सबसे पहले हमें क्यू वाली रो बनानी, Q W E R T Y U, ये सब बनाना क्लियर। तो हमें सबसे पहले ये रो बनानी है। तो इस रो बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वापस आते हैं, एक बटन बनाते हैं। अब बटन बनाने के लिए हमें क्या रखना है, हमें क्यू बनाना, क्यू वाला बटन बनाना है। तो सबसे पहले मैं क्यू नाम रख देता हूँ, आप चाहे कुछ भी रख सकते हैं। यहाँ मैं क्यू इज इक्वल टू, यहाँ मैं आपको रखना है टी टी के डॉट बटन बनाना है, तो बटन के लिए बी, और यहाँ पर आपको क्या करना है कि की के बाद उस बटन का नाम क्या होगा, उस बटन का नाम हम रखते हैं क्यू, क्योंकि हमें उस बटन का नाम क्यू रखना है। उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हमने क्यू रख लिया। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें एक कमांड लगानी है, C O double M A N D, command is equal to, अब मैं बता दूँ कमांड क्या है, कमांड क्यों लगा रहे हैं हम। फिर उसके बाद लिखना लैम्डा, लैम्डा कोलन, और उसके बाद हमें लिखना है प्रेस। मैं ये सब बताऊंगा आपको क्या लिखना है। फिर उसके इसके अंदर लिखना है ओपन करके आ, क्या लिखना है, क्यू। एक मिनट, ये होने के बाद अब क्या हुआ, अब मैं इसे क्या करता हूँ, पहले बंद करता हूँ, क्यू डॉट ग्रिड। ग्रिड मैं बताता हूँ आप क्यों लगाते हैं। ग्रिड लगाने के बाद क्या होता है, एक हम ग्रिड की जगह पैक भी लगा सकते हैं, लेकिन पैक क्या होगा, जहाँ ऑटोमेटिक वो शिफ्ट हो जाएगा। लेकिन ऑटोमेटिक शिफ्ट का मतलब है जहाँ हम बटन चाहते हैं वहाँ नहीं लगेगा, पैक का मतलब वो है। ग्रिड का मतलब वो है कि जहाँ हम बटन लगाना चाहते हैं वहाँ लगेगा, जिस साइड जिस कोने में वो लगेगा, ये ग्रिड कहलाता है। तो हमें क्या करना है, अभी हमें फ़िलहाल में रो, रो हमारी क्या है वन, रो वन में डालना है, और रो वन और कॉलम कौन सी है, कॉलम इज इक्वल टू ज़ीरो। आप देख सकते हैं, अगर मैं इतना रन करके देखूँ तो क्या होता है। फिलहाल मैं इतना रन करके देखते हैं, अगर मैं इतना रन करूँ तो क्या होगा। ओ सॉरी, वो दूसरा रन हो गया, हमें कीबोर्ड वाला रन करना है। तो जो हम बना रहे हैं, अगर मैं इतना रन करके देखूँ तो क्या होगा, आप देख सकते हैं मेरा क्यों जो है वो बन चुका है, लेकिन अभी काम नहीं कर रहा है। तो इसका साइज बनाना है, अभी हमें जो साइज है इसका साइज रखना है। तो मैं साइज एक मिनट पीछे वाली वीडियो में देखता हूँ कि उसका साइज क्या था क्यों का। iPad X ten, iPad Y ten, six ten है। तो आईपैड एक्स का जो साइज है, आईपैड एक्स का जो साइज है वो सिक्स है, और आईपैड वाई का जो साइज है वो टेन है। यानी कि अब इसका साइज बदल चुका है, यानी कि एक्स जो है वो थोड़ा इधर कम हो जाएगा और वाई जो है वो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, यानी कि नीचे डाउन डाउन साइड वो बढ़ जाएगा। अब कॉलम वन और जीरो क्या है, मैं आपको बताऊं जो हमने जिसमें Entry Box बनाया है इसे रन करके दिखाता हूं। कॉलम वन और जीरो बताता हूं। कॉलम वन क्या है दोस्तों, ये जो कॉलम है जिसमें Entry Box बनाया है वो कॉलम जीरो है, ठीक है। और रो क्या है, रो यहाँ से लेके यहाँ तक गई है, ये, ये बहुत बड़ी रो, रो है। अब मैं बताता हूँ क्यों क्या है, क्यों पहली रो में है और कॉलम जीरो में है, यानी कि अगर कॉलम वन होगा तो ये इधर आएगा और कॉलम टू इधर, कॉलम थ्री, कॉलम फोर, और रो जो चलती है वो नीचे को चलती है, यानी कि कॉलम कह सकते हैं आप इस साइड को चलती है और रो चलती है नीचे की साइड को। तो अब हम आपको क्या करते हैं, एक एक बटन बनाते हैं जल्दी जल्दी। तो मैं क्या करता हूँ, तो आप देख सकते हैं मैंने क्यू बटन बना लिया है, लेकिन अब हमें क्या करना है, इसी कोड को कॉपी कर लेना है और यहाँ पर पेस्ट करते चले जाना है। पेस्ट क्या करना है, फिर इसे क्यू की जगह हमें डब्ल्यू चेंज कर देना, क्योंकि अगला बटन हमें डब्ल्यू बनाना। ये ध्यान रखना है दोस्तों, हम ये बटन बना रहे हैं, मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये फर्स्ट लाइन का बना रहे हैं, ऊपर वाली लाइन का फर्स्ट लाइन, ताकि आपको ध्यान रहे। फर्स्ट लाइन सेकंड लाइन अलग अलग बनाने ताकि हमें ध्यान रहे, ताकि कोड अच्छा लिखा जाए। अब हमें यहाँ क्यू चेंज कर देना, डब्ल्यू चेंज कर देना है। उसके बाद हमें जहाँ क्यू है वहाँ डब्ल्यू चेंज कर देना, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ जैसे क्यू है उसे डब्ल्यू में कन्वर्ट कर देना है। और आपको एक चीज़ का ध्यान और रखना है, यहाँ रो तो वन रहनी है लेकिन कॉलम जीरो की जगह वन हो जाएगा, क्योंकि हमें उसके आगे लेना है। अगर मैं इसे रन करूँ तो अब देखना आप क्या होगा, उसके आगे एक बटन और बन जाएगा। आप देख सकते हैं डब्ल्यू बटन बन चुका है। तो इस तरीके से आपको करते चले जाना है और क्या करना है आपको, ऐसे ही आपको एक जो कोड है पूरा उसे बनाते चले जाना है। तो दोस्तों इतना तो हो गया। उसके बाद हमें अगला बटन बनाना है। तो इस तरीके से आपको बटन बनाते चले जाना है। अब अगला बटन क्या है, हमारा ई है, तो हमें ई बनाना है, यहाँ ई कन्वर्ट कर देना है। जहाँ क्यू है उसे ई से कन्वर्ट कर दो, मतलब यहाँ यहाँ ई कन्वर्ट कर देना है। और जो प्रेस है, मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा लैम्डा क्या है और वो क्या है, सब कुछ टेंशन फ्री रहो। पहले हम बटन बना लेते हैं एक लाइन के, और जो यहाँ कॉलम पहले इसमें देख सकते हैं आप, यहाँ वन है और यहाँ टू कर देना है। ऐसे ही अगर मैं ऐसे ही बटन बनाता हूँ तो दोस्तों आप भी जल्दी जल्दी बनाइए मेरे साथ, ताकि आपकी भी कोडिंग अच्छी होती रहे। फिर हमें आर बनाना है, आर बनाना है और फिर हमें आर बनाना है, यहाँ भी आर रखना है, यानी कि हमें क्यों की जगह नंबर वाइज से चेंज करते जाना है, चेंज करते जाना है। यहाँ आर कर देता हूँ और कॉलम पहले टू थी, अब के थ्री कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं अगर मैं इसे रन करूँगा अभी थोड़ी देर में, पहले मैं बटन बना लेता हूँ, क्यू आर टी, टी बनाते हैं और टी, फिर इसमें टी बनाने के बाद क्या करता हूँ मैं, तो यहाँ पर मैं टी बना लेता हूँ। दोस्तों अब जहाँ पर क्यू है उसे टी से कन्वर्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं आप मैं ये वीडियो जो है थोड़ी देर के लिए रोक रहा हूँ ताकि मैं वीडियो एक साथ वो बना सकूँ। तो आप देख सकते हैं मैं इसे अगर अब रन करके देखूँ तो क्या होगा। पहले रन करके देख देता हूँ मैं क्या होगा। हमारे इतने बटन बन चुके हैं। तो दोस्तों मैं क्या करता हूँ, अब आप ये पूरी लाइन वीडियो बना देता हूँ ताकि आपको आपका टाइम बच जाए। तो मैं फर्स्ट लाइन के जितने भी वो हैं मैं अपना आप बना देता हूँ। मैं कॉपी कर लेता हूँ, जो पहला कोड मेरा है उसी को ही कॉपी कर लेता हूँ, फर्स्ट लाइन के जितने भी हैं क्लियर तक। अगर आपको नहीं समझ में आएगा ना तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको एक कोड दूँगा, जब भी दूंगा जब भी दूंगा आप समझ लेना। तो मैं फर्स्ट लाइन के जितने भी हैं वो यहाँ पर डाल देता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसे मैं ऐसे करके जितने भी फर्स्ट लाइन के हैं तो मैं यहाँ को पेस्ट कर देता हूँ। अब क्या होगा देखना, ये जो मैंने पोस्ट डाला है कोड ये कन्वर्ट हो चुका है, एक लाइन बन चुकी है पूरी कुल मिला के। अगर आप देखो तो मैं इसे रन करता हूँ, सॉरी इसमें कुछ एरर है, क्लियर is not defined. हाँ दोस्तों मैं यहाँ एक फंक्शन बनाता हूँ, एक्शन क्लियर। बताऊंगा ये फंक्शन क्यों बना रहा हूँ मैं, ताकि आपको भी अच्छा समझ लगे। दोस्तों फंक्शन इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि हमें जो क्लियर की कमांड है उसमें फंक्शन ऐड करना है। तो यहाँ पर अगर मैं अब रन करूँ, इतना ही लिख लेना आप भी, क्लियर यानी कि क्लियर बटन के लिए लगा रहा हूँ। दोस्तों आप में अगर देखो तो क्या होगा, सब में आपने क्या करा होगा, आ, कुछ ना कुछ लगाया होगा, मैं आपको बताता हूँ। अब मैं पहले इसे रन करता हूँ फिर उसके बाद देखता हूँ। तो आप देख सकते हैं जो मेरी पहली लाइन है वो बन चुकी है अच्छी तरीके से। तो आप क्या करना है, ये बटन सारे आपको बना लेने हैं पहली लाइन में। उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों ये अभी वर्क नहीं करेंगे क्योंकि हमने इसकी कोडिंग अभी नहीं किया, अभी तो हम बटन बना रहे हैं, इसके अंदर की भी अभी कोडिंग होनी बाकी है। तो ये तो हो गया पहली लाइन, पहली लाइन हमने फिनिश कर लिया है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, अब ये जो फंक्शन है डिफाइन इसे ऐसे ही रहने देना है। उसके बाद मैं आपको इसमें चेंजिंग करवाऊंगा। अब हमें क्या करना है, अब हमें सेकेंड लाइन बनानी है। दोस्तों मैं अब उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा तरीके से समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, कोड को देखना आराम से अच्छी समझ में आ जाएगा। अगर बिल्कुल भी नहीं आ पा रहा है तो पहले मेरे आप पाइथन की सीरीज को अटेंड करिए, उसके बाद आएगा। अब सेकंड लाइन बनाते हैं। अब सेकंड लाइन बनाने के लिए क्या करना है, सबसे पहले आप अगर आप कीबोर्ड में देखें सेकंड लाइन में ए आता है। अगर मैं इसे रन करके दिखाऊं पहले कीबोर्ड को मेरा, चाहे तो आप मोबाइल में भी देख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है यहाँ देखना। तो आप देख सकते हैं मैं पहला कोड को दिखाऊं तो उसमें क्या आएगा, उसमें आपकी सेकंड लाइन में ए आएगा, A S D F G H J K L semicolon. तो आप देख सकते हैं पहली लाइन तो हमारी बन चुकी थी उस कीबोर्ड में, लेकिन हमें अभी ये वाली लाइन बनानी है। तो इस लाइन को बनाने के लिए क्या करना है, आप तैयार हो जाइए, मैं बनाता हूँ जल्दी से।
उसमें क्या करना है, मैं यहाँ से कॉपी कोड कर लेता हूँ ताकि टाइम बच जाए। आपको भी वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है और मैं नहीं चाहता कि एक घंटे दो तीन घंटे पे वीडियो जाए, तो मैं चाहता हूँ कि जल्दी जल्दी काम होता रहे और आपको मैं बस इतना समझा दूँ कि ये काम कैसे करे, क्योंकि बटन आपको बनाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो मैं यहाँ सेकंड लाइन कहाँ तक जाती जाएगी, एंटर तक, तो मुझे एंटर पे रोकना है, जेड, हाँ, तो मैं सेकंड लाइन को कॉपी कर लेता हूँ। सेकंड लाइन में कुछ नहीं करना है, बाकी वो ही रहना है सब कुछ। बस आपको क्या करना है, जो रो फर्स्ट लाइन में तो रो वन रखनी है, सेकंड लाइन में रो टू रखनी है, बाकी उसके बाद कॉलम तो one two three four five six ऐसे करते चले जाना है। और हाँ दोस्तों, उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर, जैसे आपने, मैं आपको दिखाता हूँ क्लियर का मैंने एक फंक्शन बनाया था हल्का सा, ये वाला आप देख सकते हैं, जहाँ पर आपको कमांड के आगे लैम्डा लिखा हुआ ना मिले, वहाँ पर आपको क्लियर लिखा हुआ मिले, एक्शन लिखा हुआ मिले, कुछ मिले, तो आपको ऐसा फंक्शन बना लेना है बस फिलहाल में, जैसा मैं बना रहा हूँ। उससे क्या होगा, ये कोड में कुछ एरर नहीं आएगी, वो चलता रहेगा। तो इससे आगे हमें क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद आपको नीचे आके फिर एक एक लाइन बनानी है। उसके बाद जैसे कि सेकंड लाइन, ये इतना हो गया है। अब देख सकते हैं मैंने सेकंड लाइन का जो कोड है पेस्ट कर दिया, उसमें कुछ चेंज नहीं करना है, रो की जगह टू करना है, कॉलम की जगह ये एक्शन है, यानी कि हमने इसका थोड़ा जो एक्शन है, यानी कि कह सकते हैं एंटर का जो बटन है, यानी एंटर जो बटन है उसका थोड़ा साइज बना बढ़ा दिया। और साइज बढ़ाने के लिए हमें क्या करना है, कॉलम की जगह स्पैन, कॉलम स्पैन लिख देना, वो साइज बढ़ जाता है। तो हम, हम इसका भी एक्शन वो बनाते हैं, एक्स वो बनाते हैं, मतलब इसका फंक्शन बनाते हैं रन करने के लिए। दोस्तों ये फंक्शन इसलिए बना रहा हूँ, अगर मैं अब रन करूँ तो इसमें कोई एरर नहीं आएगी, अगर ये फंक्शन नहीं बनाऊंगा तो एरर आएगी। तो हम देख सकते हैं दूसरी लाइन भी जो हमारी कीबोर्ड की थी वो बन चुकी है। अगर मैं इसे रन करूँ तो आप देख सकते हैं बन चुकी है। दोस्तों आप कहेंगे कि एंटर का साइज कैसे बढ़ा। एंटर का साइज बढ़ाने के लिए क्या करना है, जैसे रो इज इक्वल टू टू, यानी कि दूसरी रो में कॉलम स्पैन पिछहत्तर, यानी कि इस, इस कॉलम स्पैन का जो ये बटन है, मतलब ये वाला एंटर जो बटन है उसका साइज पिछहत्तर कर दो, यानी कि कॉलम में, कॉलम आपको पता है ऐसे चलती है और रो नीचे को चलती है। तो आप देख सकते हैं ये साइज इसका बढ़ चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साइज आईपैड एक्स से भी बढ़ा है, आईपैड टेन से भी बढ़ा है। तो आप समझ सकते हैं, कोड आप देख सकते हैं, मैं आपको अच्छे तरीके से कोड दे दूंगा। और बटन आप जानते हैं कि कैसे बनते हैं, और बटन मतलब कह सकते हैं के एल, मैंने आपको बताए थे दो चार बटन बनाने, सेम ऐसे बनने, बाकी और कुछ नहीं करना। तो हमारी क्या है अभी सेकंड लाइन बन चुकी है। अब हमें थर्ड लाइन बनानी है। मैं लिख देता हूँ थर्ड लाइन ताकि आपको समझ में आए। मुझे कोड देना है इसलिए मुझे आपको समझाना पड़ता है। तो दोस्तों मुझे क्या करना है, थर्ड लाइन को कॉपी कर लेना जो मैंने कोड बना रखा पहले। मैं इसलिए कॉपी कर रहा हूँ ताकि अगर मैं कोड करूँगा तो ये वीडियो कम से कम तीन चार घंटे की हंड्रेड परसेंट बन जाएगी। तो मैं नहीं चाहता है कोड को आप ये वीडियो बहुत लंबी जाए। अब मैं चाहता हूँ कि एक घंटे के अंदर ये वीडियो ख़त्म हो, पहले ही हो। तो दोस्तों मैं थर्ड लाइन की जो कॉपी है वो मतलब पेस्ट है, कॉपी पेस्ट है, वो पेस्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, अगर अभी तो फ़िलहाल में मैं थर्ड लाइन में ये बना दिया है, अगर मैं इसे रन करूँ तो क्या होगा, अगली बात बताऊंगा फोर्थ लाइन में। फोर्थ लाइन में बहुत काम की चीज़ आने वाली है, इसलिए मैं बताऊंगा। तो आप देख सकते हैं ये चीज़ बन चुकी है, ये बटन भी बन चुके हैं। दोस्तों एक एक बटन बनाने के लिए मैंने बताया था, एक बटन बनाने के लिए क्या करना होता है। हाँ मैं एक चीज़ बता दूं, थर्ड लाइन में जाने के लिए आपको रो थ्री करना है बस, बाकी वही प्रोसेस है, सब कुछ वही प्रोसेस है जो मैंने शुरू में फर्स्ट लाइन में तीन चार को वो बताए थे। बस यहाँ रो थर्ड लाइन के लिए रो थ्री और सेकंड लाइन के लिए रो टू। आप देख सकते हैं, मैं उसे थोड़ा से करके दिखाता हूँ, मैं आपको सब समझ में आ रहा होगा मेरे हिसाब से। तो जैसे कि मैं अगर मैं सेकंड लाइन लूँ, देखो सेकंड लाइन के लिए ये सेकंड लाइन मतलब ये कोलन का बटन है वो सेकंड लाइन में आता है, तो सेकंड लाइन। थर्ड लाइन के लिए क्या करना होगा, बस क्या करना है, इस इसकी जगह थ्री कर देना है। यानी कि यहाँ पर जो ये जेड बटन है आप देख सकते हैं, जेड बटन थर्ड लाइन में आता है तो रो थ्री कर दिया। अब मुझे क्या है, मेरे तीन लाइन रो बन चुकी है, अब मुझे नीचे की लाइन और बनानी है, यानी कि फोर्थ लाइन। मैं यहाँ पर जूम कर देता हूँ थोड़ा सा ताकि आपको दिखाई दे। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ फोर्थ लाइन। अब मैं फोर्थ लाइन का कॉपी कोड जो पहले मेरी कोडिंग हुई हुई है उसे कॉपी कर लेता हूँ मैं, ताकि टाइम बच जाए। ठीक है, अब मैं यहाँ पर कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो। अब मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। ठीक है दोस्तों, ये जो फंक्शन बना हुआ है, जो कॉपी करा है, ये ऐसी टैब का मैंने बोला था कि अगर कमांड के आगे लैम्डा ना मिले, टैब लिखा हुआ मिले, एक्शन मिले, कुछ भी मिले लैम्डा के अलावा, तो आपको एक फंक्शन बनाना होगा ऐसे पास करने के लिए। इससे हमें अभी कोड में एरर नहीं आएगी, इसलिए हमें लिख रहा है। वैसे हमें इसके अलावा फंक्शन करना है अभी। हाँ दोस्तों, मैं एक बात और बताना चाहता था कि स्पेस के लिए क्या लिखना है प्रेस के आगे। दोस्तों स्पेस के आगे अगर आपको स्पेस देना है, मैं दिखाता हूँ स्पेस। हाँ, ये हमारा स्पेस बटन की कोडिंग है, आप देख सकते हैं यहाँ पर स्पेस लिख रहा है। स्पेस के लिए क्या लिखना, हमने उसका टेक्स्ट तो दे दिया नाम स्पेस, उसकी वीडियो इतनी दे दी सिक्स, लैम्डा के बाद प्रेस, हमने इसके अंदर कुछ लिखा नहीं और एक स्पेस दे दिया। यानी कि कह सकते हैं अगर मैं इसे वापस करूं, बस इतना स्पेस दे दिया, एक स्पेस बटन दाब देना, उसके अलावा कुछ नहीं करना। इससे क्या होगा, हमारा स्पेस हो जाएगा, स्पेस बटन बन जाएगा। अगर मैं इसे कोड रन करूं तो हमारे देख सकते हैं आप जो सारी लाइन है वो बन चुकी है। आप देख सकते हो सारी लाइन बन चुकी है, लेकिन अभी हमारा क्या कोड काम नहीं कर रहा। तो अब हम इसे काम करने के लायक बनाते हैं।
अब इसे लायक बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, आप देख सकते हैं कीबोर्ड बन चुका है इतना। अब इसे हम ऐसा चाहते हैं कि अगर हम लिखें तो काम हो, तो उसके लिए हमें कुछ नहीं करना। सबसे ऊपर आ जाओ, लाइन में सबसे ऊपर आ जाओ, जहाँ पर इंपोर्ट करा था हमने सब कुछ, वहाँ ऊपर आने के बाद क्या करना है, यहाँ मैं इसे एंटर मार के जगह खाली कर देता हूँ और मैं यहाँ लिख देता हूँ पर फंक्शन कोडिंग, जो कुछ है यही है, ये समझ लेना। अब हमें क्या करना है, एक तो वो बनाना है एक्सप्रेस, एक्सप्रेशन बनानी है, तो हमें एक वेरिएबल बनाना है, ग्लोबल वेरिएबल। तो आप देख सकते हैं मैंने जो एक्स ए एक्स पे लिखा और लिख, एक, मतलब इक्वल लगा के यहाँ पर लिख दिया डबल कोलन, उसके अलावा कुछ नहीं दिया, स्पेस दे दिया। ये हमारा ग्लोबल वेरिएबल है, यानी कि ये कभी चेंज नहीं होगा, ये ऐसा वेरिएबल है। उसके बाद हमें एक वो बनाना फंक्शन। फंक्शन क्या बनाना है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं फंक्शन कौन सा बनाना है, मैं आपको दिखाता रहूँगा। सबसे पहले हमें एक ऐसा फंक्शन, एक मिनट, मुझे लगता है कि मैं फंक्शन लिखूंगा ज़्यादा टाइम हो जाएगा, इसलिए मैं पीछे का जो फंक्शन है वो कॉपी कर लेता हूँ ताकि आपको बता सकूँ कि क्या हो रहा है। बस कॉपी कर लेता हूँ, उस फंक्शन में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मैंने यहाँ कॉपी करा और इसे काट के पेस्ट कर देता हूँ। अब देखना क्या है, ये हमने ग्लोबल वेरिएबल बनाया है, कभी चेंज नहीं होगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो कोडिंग है, ये जो अभी यहाँ से लेके फंक्शन की कोडिंग है, मैं इसका एंड भी दे देता हूँ, एंड भी लिख देता हूँ, end function coding, sorry E N G लिखा मुझे लिखना था एंड, एंड फंक्शन कोडिंग। इसे आपको क्या करना है, इसे इसके नीचे ही लिखना है, यानी कि इन दोनों के नीचे ही लिखना है। उसके बाद जब एंड हो जाए फंक्शन कोडिंग का, उसके बाद जो बाकी कोडिंग की बटन वटन की, वो एंड कोडिंग के बाद ही करना है। जैसे कि मैंने देख सकते हैं एंड कोड फंक्शन कोडिंग, उसके बाद सब कुछ हुआ है यहाँ। अगर मैं नीचे जाऊँ तो की डॉट साइज बनाया जो भी है वो नीचे कराया मैंने। तो अब मुझे समझाना है कि क्या हुआ। दोस्तों मैंने एक वेरिएबल बनाया, यहाँ पर लिख रहा होगा, आपको दिख रहा होगा एक्सप्रेशन के नाम से। फिर मैंने एक डिफाइन फंक्शन बनाया प्रेस के नाम से। प्रेस मतलब जो हमने नंबर बनाए A B C D F G, वो प्रेस के अंदर लिखे हैं, और प्रेस के अंदर हमने एक नाम दिया नंबर। जो भी हमारे नंबर हैं वो प्रेस के अंदर, यानी कि एक आर्गुमेंट लेगा। उसके बाद ग्लोबल वेरिएबल जो है हमने यहाँ इसे बनाया, यानी कि जो ये वेरिएबल है वो इसे यहाँ बनाया। उसके बाद क्या करा, मैं आपको इसे थोड़ा सा और यहाँ से प्लस हटा के आपको बता दूँ, सिंपल तरीका बता दूँ। यहाँ मैंने लिखा एक्स पी प्लस, मैं ऐसे कर देता हूँ ताकि आपको समझ में। ग्लोबल वेरिएबल बना के हमने जो एक्सप्रे, एक्सप्रेशन का ये एक्सपी का ये वेरिएबल है, इसको क्या करा, x plus S T R number, यानी कि जो भी नंबर हमारे इनपुट होंगे ए से लेकर जेड तक या स्पेस भी प्रिंट होगा वो एस टी आर में कन्वर्ट होगा। एस टी आर क्या है, एस टी आर एक स्ट्रिंग फंक्शन है, वो कन्वर्ट होकर ई एक्स पी फंक्शन में चला जाए। ये हमने कहा इतना, यहाँ हमने इतना कहा है कि जो एस, जो भी नंबर है हमारे वो एस टी आर यानी कि स्ट्रिंग, स्ट्रिंग क्या होती है, A B C D F G मिला के जो वर्ड बनते हैं वो स्ट्रिंग बनती है, और यहाँ पर ए एक्स पी में चला जाए। अब हमने क्या करा, इक्वेशन डॉट सेट। इक्वेशन क्या है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जब हमने एक Entry Box बनाया था तो वहाँ इक्वेशन वेरिएबल बनाया था। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको वो इक्वेशन नाम का वेरिएबल दिखा देता हूँ जो मैंने बनाया था। आप यहाँ पर देख सकते हैं Entry Box में इक्वेशन नाम का वेरिएबल बनाया था, जो कि टेक्स्ट वेरिएबल के रूप में हमने इसे एंट्री मतलब Entry Box के अंदर डाला था। तो आपको इतना क्या करना है, ये हमने इक्वेशन बनाया था equation dot set E X P, equation dot set E X P मतलब इक्वेशन डॉट सेट यानी कि जो इक्वेशन है उसमें सेट कर दो ई एक्स पी। ई एक्स पी का मतलब मैंने आपको बताया जो भी नंबर कीबोर्ड से प्रेस होगा वो ई एक्स पी में जाएगा। ई एक्स पी में जाके जो set dot equation dot set यानी कि ई एक्स पी, इससे क्या होगा, इससे ये होगा जो भी हम कीबोर्ड से नंबर डालेंगे वो इक्वेशन डॉट सेट में दिखाई देने लगे। दिखाई इक्वेशन डॉट सेट क्या है, हमारा एक Entry Box है, उसका वेरिएबल है। तो ये तो हमारा इतना जो हिस्सा हुआ ये हमारा इसलिए हुआ, कीबोर्ड पर अगर हम जो भी अपने कीबोर्ड है उसमें ए दाबे तो वो डिस्प्ले हो जाए, वहाँ दिखाई देने लग जाए। मैं आपको दिखा देता हूँ अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, एक मिनट मैं आपको दिखा देता हूँ रन करके कि क्या हुआ। अगर मैं यहाँ रन करूँ तो क्या होगा, अगर मैं ए दाबूँ तो क्या हो रहा है, यहाँ ए जो दिखाई दे रहा है वो इस कोडिंग की वजह से दिखाई दे रहा है, इस कोडिंग की वजह से आप देख सकते हैं, इस कोडिंग डब्ल्यू जो ई आर आप देख सकते हैं। अब मैं आपको ग्लोबल वेरिएबल बना के E X P is equal to E X P plus string number, यानी कि इसकी वजह से हमारा ई एक्स पी में गया, जो भी हम नंबर यहाँ पर दाबेंगे वो स्ट्रिंग में जाएगा। स्ट्रिंग में मतलब यहाँ पे जो प्रेस फंक्शन है वो नंबर लेगा एक, नंबर के बाद हमारा जो ग्लोबल वेरिएबल है वो क्या करेगा, ई एक्स पी, वो क्या करेगा, E X P is equal to E X P plus S T R number, यानी कि जो भी हम प्रेस करेंगे नंबर वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट होकर ई एक्स पी में चला जाए। उसके बाद equation dot set E X P, यानी कि इक्वेशन एक वेरिएबल है जो हमने Entry Box में बनाया था उससे सेट कर दो ई एक्स पी, यानी कि उसमें सेट कर दो, यानी कि डिस्प्ले में हमारे जो भी नंबर हैं वो दिखा दो, इसका मतलब ये है। तो आप देख सकते हैं हमने जो भी नंबर है वो तो प्रेस कर लिए। उसके बाद मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ, वो चीज़ क्या है, इसे मैं कमेंट बॉक्स कर देता हूँ ताकि आपको मैं दिखा सकूँ, ये आपको दिखा सकूँ।
अगर मैं अब रन करूँ तो क्या होगा, एक मिनट दोस्तों, रन कर रहा हूँ मैं, थोड़ा टाइम लग रहा है, वीडियो तो बहुत लंबी हो गई है लेकिन आपको समझ में आ रही होगी। मैं आप यहाँ रन करा दोस्तों, ये कोड केवल ये चल रहा है अभी। अभी जो नीचे का कोड था ये मैंने कमेंट बॉक्स कर दिया, ये रन नहीं हो रहा है। तो अब क्या हो रहा है, अगर मैं ए डब्ल्यू क्यू दाबूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब कुछ काम कर रहा है। अगर मैं स्पेस भी दाबूँ तो स्पेस भी ले रहा है, अगर मैं स्पेस देखूँ तो दाबूँ तो स्पेस भी ले रहा है, तो स्पेस भी ले रहा है। लेकिन यहाँ पर काम क्या चीज़ नहीं कर रही, आप सोचो, काम यहाँ पर क्लियर बटन नहीं कर रहा। अगर मैं क्लियर दाबूँ तो क्लियर नहीं कर रहा, एंटर दाबूँ तो एंटर का मतलब मैंने इसमें रखा है कि नेक्स्ट लाइन में जाए, तो यहाँ पर ये काम नहीं कर रहा। तो हम इन दो फंक्शन को डिफाइन करते हैं कि अगर मैं क्लियर बटन दाबूँ तो ये जो डाटा है सारा वो क्लियर हो जाए। तो इस तरीके का हमें करना है, तो उस इसके लिए हमें कोडिंग करनी पड़ेगी। अब कोडिंग क्या है, ये हमारी कोडिंग है वो क्लियर बटन की। तो मैं इसे कमेंट बॉक्स से हटा के रियल में ला देता हूँ और आप देखना डिफाइन क्लियर, यानी कि क्लियर करने का जो हमने लिखा था वहाँ पर, मैंने एक बात बोली थी आपसे, मैं आपको वो दिखा भी देता हूँ। जैसे कमेंट लिख रहा है, कमेंट के आगे लैम्डा लिख रहा है और लैम्डा के बाद डॉट और प्रेस डब्ल्यू, तो ये आप समझ लिए कि नंबर कोई प्रेस हो रहा है। अगर ये लैम्डा नहीं लिख रहा है आगे, कमेंट के आगे बस सीधा क्लियर या एक्शन लिख रहा है, जैसे कि मैं दिखा दूँ, एक मिनट मैं दिखा देता हूँ। हाँ, ये क्लियर बटन, जैसे क्लियर बटन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लियर लिख रहा है तो क्लियर बटन है। कमेंट के आगे लैम्डा ना लिख के यहाँ क्लियर लिख रहा है, यानी कि एक वेरिएबल है। ये वेरिएबल क्या है, एक फंक्शन का नाम है। अब मैं इसी की वजह से क्या होगा, ये जो है ये क्लियर करेगा। अब मैंने क्या बताया कि एक एक्सप्रेशन बनाया जो ग्लोबल वेरिएबल है, उस ग्लोबल वेरिएबल को यहाँ डिफाइन किया। डिफाइन करने के बाद क्या करा हमने, E X P is equal to, यहाँ पर कोलन के बीच में हमने थोड़ा सा स्पेस दे दिया। अब स्पेस क्या है, ये हमारा कहने का मतलब है कि जब हम ई एक्स पी बटन को यानी कि क्लियर बटन को दबाएं, उस दबाने के बाद जो भी डाटा डिस्प्ले पे है वो क्या हो, बिल्कुल ब्लैंक हो जाए, यानी कि हट जाए। हटने के बाद क्या हुआ, इक्वेशन। इक्वेशन मैं आपको बता दूं कि क्या है, इक्वेशन एक वेरिएबल है जो हमें Entry Box पे दिखाना चाहते हैं। डॉट सेट ई एक्स पी, यानी कि जब हम क्लियर बटन को दिखा क्लिक करें तो उसका जो डाटा है जो पहले लिखा हुआ वो सारा हट जाए। हटने के बाद क्या हो, equation dot set E X P, यानी कि इक्वेशन यानी कि Entry Box में जो भी डाटा है वो, वो सेट हो जाए ई एक्स पी द्वारा, यानी कि सीधी सी बात है क्लियर हो जाए। तो अगर मैं इसे अब रन करूँ तो क्या होगा, अब अगर मैं अब रन करूँ तो क्या होगा, एक मिनट रन कर रहा हूँ और यहाँ लिखता हूँ बी ए समथिंग कुछ भी लिखता हूँ मैं। अगर मैं क्लियर बटन दबाऊँ तो क्लियर हो जाएगा डाटा, लेकिन नहीं हो रहा है। वजह बताओ दोस्तों, क्या कमी है दोस्तों, वजह क्या है?
मैं बताता हूँ आपको क्या वजह है। दोस्तों जब हमने एक क्लियर बटन है उस पर पहुँचते हैं कि हमने बटन बनाया कहाँ है। पहले हम पता लगाते हैं क्लियर बटन कहाँ मिलेगा। ये क्लियर बटन पता लगाने के लिए सबसे पहला तरीका है कि आप किस लाइन में जाओ, पहली वाली लाइन में जाओ जहाँ हमने पहली लाइन की कोडिंग करी है, पहली लाइन के सबसे लास्ट में जाओ। तो पहले फर्स्ट लाइन, फर्स्ट लाइन की कोडिंग के सबसे लास्ट में, यानी कि जहाँ सेकंड लाइन स्टार्ट हो वहाँ हमारा ये बटन मिलेगा। देखो यहाँ सेकंड लाइन स्टार्ट हो रही, उससे ऊपर हमारा ये बटन मिलेगा। तो मैंने कहा था कि यहाँ पर हमारी कमी है, यहाँ हमारी कमी क्या है, जो डिफाइन क्लियर है उसे हमने जो पास लगा रखा है, यानी कि जो इस फंक्शन को लगा रखा है उसे यहाँ से हटा ही देना है। उसके बाद अगर मैं अब इसे हटाने के बाद रन करूँ तो मेरे ख्याल से ये काम करेगा। तो अगर मैं इसे रन करूँ तो रन होने के बाद देखते हैं क्या होता है। एक मिनट दोस्तों, अगर मैं यहाँ लिखूँ D A N I S कुछ भी समथिंग लिखूँ मैं, अगर मैं अब क्लियर करूँ तो क्लियर हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि ये क्लियर बटन जो काम करने लगा है, तो आप देख सकते हैं क्लियर हो चुका है। लेकिन अभी एक चीज़ और देखना, ये हमने क्या करा था, एक एंटर बटन बनाया था जो चाहते थे हम कि एंटर दबाने से नेक्स्ट लाइन में आए और उस पर लिखा हुआ भी आए नेक्स्ट लाइन। तो हम दिखाते हैं उस, उस बटन पे जाते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, उस बटन को पता करना है कि वो बटन मिलेगा कहाँ। सबसे पहले बटन क्या है, एंटर बटन हमारे सेकंड लाइन में है, तो हम सेकंड लाइन की कोडिंग में जाते हैं और वो भी सबसे लास्ट में। तो सेकंड लाइन की कोडिंग हम चल रहे हैं और थर्ड लाइन जहाँ स्टार्ट हो उससे ऊपर वो बटन मिलेगा, यानी कि थर्ड लाइन ये स्टार्ट हो यहाँ वो बटन मिलेगा। तो दोस्तों मैंने जैसे वहाँ क्लियर बटन में ये हटाया था डिफाइन एक्शन पास, ये यहाँ भी हटा देना है आपको। यहाँ हटाने के बाद इसकी कोडिंग करते हैं कि इसकी कोडिंग कैसे होगी, यानी कि नेक्स्ट लाइन में कैसे जाएगा डाटा। तो मैं अब ऊपर जाता हूँ और यहाँ पर जो एक्शन है उसे ये वो कर देता हूँ। एक मिनट दोस्तों, अब मैं ये जो बटन है ये एंटर बटन का एक्शन है, यानी कि हमने उसमें लिखा है एक्शन। अगर आपको पता नहीं है एक्शन कहाँ लिखा है तो आप देख सकते हैं कि कमांड जो मैंने बटन बनाया था, मैं वहाँ पहुँचता हूँ जहाँ पर बटन बनाया था। एक मिनट, तो ये फोर्थ लाइन है, सेकंड लाइन में लास्ट में जाना है। अब देख सकते हैं मैंने बटन बनाया एंटर, ये देख सकते हैं एंटर लिख रहा, उसके आगे कमेंट लिखा है एक्शन। जो एक्शन है वो हम यहाँ यूज़ करते हैं उसमें ही, मतलब हम जो यूज़ करते हैं वो हम फंक्शन बनाने में भी यूज़ करते हैं। तो वहाँ हमने कमांड के जगह एक्शन डाला तो एक्शन यहाँ लिखा, और ऐसे ही हमने क्लियर, क्लियर कमेंट के आगे क्लियर डाला, ऐसे ही यहाँ लिखा। अगर हम यहाँ कुछ बदल देते हैं तो दोस्तों एरर देगा, आपका कोड काम नहीं करेगा। तो दोस्तों हम अब बात करते हैं एंटर की, यानी कि एंटर दबाए नेक्स्ट लाइन में जाए। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर एक्शन दाबा, एक्शन के बाद क्या करा, उसके बाद हमने एक एक्सप्रेशन जो ग्लोबल वेरिएबल ऊपर बनाया है वो यहाँ पर भी यूज होगा। और यहाँ कहा हमने कि जब हम उस पर क्लिक करें, यानी कि एंटर बटन दबाए तो नेक्स्ट लाइन में जाए, और नेक्स्ट लाइन लिखा हुआ है और उसके आगे कोलन लिखा हुआ है, और इक्वेशन डॉट सेट एक्सप्रेशन, यानी इक्वेशन डॉट सेट का मतलब यह है कि ये डिस्प्ले हो नेक्स्ट लाइन। तो अगर मैं अब रन करके देखूँ तो क्या होगा, आप देख सकते हैं तो दोस्तों मैं इसे अब रन करता हूँ। रन करने के बाद आप देखना जो हमारा कीबोर्ड है वो प्रॉपरली काम कर चुका है कुछ बटनों के अलावा। तो दोस्तों कुछ एरर दे रहा है, या मैं उस एरर को समझना होगा। एरर क्या है, शायद कुछ एरर दे रहा है। अब एरर क्या है ये देखते हैं। एक मिनट दोस्तों, एरर हमारी ख़त्म हो गई थी। एरर क्या थी, ये हमारा जो था ये लाइन में नहीं था, ये एक्सपी और इक्वेशन दोनों एक साथ होने चाहिए। अब हम इस कीबोर्ड को चला के देखते हैं जो हमने बनाया। दोस्तों बात यह है कि जो कीबोर्ड दूसरों का होता है वो मज़ा तो आता है चलाने में, लेकिन जो अपना आपका कीबोर्ड या कुछ अपने आप की चीज़ बनी हुई होती है वो चाहे दूसरे को अच्छी ना लगे लेकिन अपने आप को तो बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि वो आपका बना हुआ होता है। तो दोस्तों मैं बात करूँ यहाँ पर कीबोर्ड की, तो यहाँ पर लिखते हैं, पहले क्लियर करते हैं। मैं लिखता हूँ कि अगर आपको मेरी Master Programming का पता नहीं है तो वो भी masterprograming डॉट कॉम पर जाकर कोडिंग सीख सकते हैं। जी यू आई, वहाँ पर आपको बहुत सारे ग्राफिक डिज़ाइन मिल जाएंगे। तो मैंने जो वेबसाइट है Master Programming डॉट कॉम जा सकते हैं, वहाँ पर सीख सकते हैं। दोस्तों मैं इसे क्लियर करता हूँ और यहाँ पर सबको यूज करके देखता हूँ। एक एक बटन को आप चाहे यूज करके देख लो, आपको सब काम करते हुए मिलेंगे। अब रही शिफ्ट टैब और ये और ये नीचे वाले बटन, इन्हों को दोस्तों मैंने क्यों नहीं कहा। अब दोस्तों मैं एक चीज़ और बताता हूँ, कंट्रोल हुआ, एफ एन हुआ, विंडो हुआ, एल्ट हुआ, ये हुआ, ये तो काम कर रहा है खैर, टैब हुआ। तो दोस्तों इनकी कोडिंग क्यों नहीं करी? दोस्तों इनकी कोडिंग तब होती जब हम इस सॉफ्टवेयर को ऐसा बनाते हैं कि ये जो बट यानी कि जो हम लिखते हैं वो यहाँ ना लिख के यहाँ पे लिखे, यहाँ पे लिखे, तब हम इनका डिज़ाइन करते। लेकिन इनकी डिज़ाइन इसलिए नहीं किया, केवल आप दाबोगे तो उनका नाम ही लिखा हुआ आ जाएगा, क्योंकि हमने इनका नाम यही रख रखा है। तो इनकी कोडिंग हमने नहीं की। दोस्तों इनकी कोडिंग भी आप आगे को मैं जब आप ऐसा कीबोर्ड बनाऊंगा कि अगर यहाँ दाबोगे तो वो किसी भी सॉफ्टवेयर में जैसे नोटपैड में लिखता रहे, वो तब मैं आपको बताऊंगा। ये इतना ही था दोस्तों। आप कुछ भी कर सकते हैं दोस्तों। अगर आपने मेरी पाइथन की पहली वीडियो नहीं देखी वो भी देख लीजिए, और आने वाली जितने भी वीडियो उन्हें कवर कीजिए। मैं आपको अच्छी अच्छी जी यू आई बताऊंगा। दोस्तों सब प्रोग्रामिंग सिखता, सिखाते हैं, लेकिन उनका मेन मकसद नहीं सिखाते कि उनका मेन मकसद क्या होता है कि जी यू आई कैसे बनती है। दोस्तों अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा तो कमेंट बॉक्स में लिखना। लेकिन अगर दोस्तों अगर आप मेरी वेबसाइट पे जाते हैं, अगर आपको इसका कोड लेना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसका कोड वहाँ से लेकर आप उस वेबसाइट पे एक टॉपिक के बारे में पढ़ सकते हैं कि ई एक्स पी क्या है, डिफाइन क्लियर क्या है, मतलब बटन कैसे बना, क्यों बना, ये सब चीज़ पढ़ सकते हैं। वैसे तो मैंने आपको इस वीडियो में क्लियर कर दिया है सब कुछ। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों हाँ, अगर आपको, मैं चाहता हूँ कि आपको एक चीज़ और बताता, अगर आपको कलर चेंज करना है तो कैसे करेंगे दोस्तों, मैंने आपको पहले भी बताया था, मैंने ग्रीन रखा था, पर मैं इसका चाहता हूँ कि रेड कलर हो, तो मैं बैकग्राउंड यहाँ पर जाके कलर चेंज कर देता हूँ, रेड कर देता हूँ, थोड़ा अच्छा सा लगेगा ताकि आपको अच्छा सा देखने में लगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कलर चेंज कर दिया, रेड कर दिया है। तो दो, दोस्तों क्या गजब लग रहा है। अपना कीबोर्ड अपना ही होता है, दूसरे का कीबोर्ड दूसरे का ही होता है। अगर ऐसे ही करते रहेंगे तो आप जल्दी आगे जाएंगे, ये तो मेरी गारंटी है। आप सीखते रहिए, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो वो भी कर सकते हैं। दोस्तों मैं एक चीज़ और बता दूं, जो आपको Entry Box में मैंने पहले ही बताया था कि स्टेट ओनली अगर हटा देता हूं मैं तो क्या होगा, बताओ क्या होगा कमेंट बॉक्स में ये भी बताना कि अगर हटा देता हूँ क्या होगा। दोस्तों ये होगा कि अब हम अपना जो कीबोर्ड बनाया है उसमें दूसरे जो कंप्यूटर का कीबोर्ड है उसके माध्यम से भी लिख सकते हैं। देखो अगर मैं लिखना चाहूँ तो यहाँ भी लिख सकता हूँ, क्लियर यहाँ से भी कर सकता हूँ। अब अगर आप स्टेट लगाना चाहते हैं तो यहाँ लिख दिए स्टेट ओनली रीड ओनली। तो ये काम आपको समझ में आ रहा होगा। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों
मुझे उम्मीद है कि आपको ऑन स्क्रीन कीबोर्ड के बारे में अच्छा समझ में आया होगा और आपने एक एक जो फंक्शन मैंने बताया आपने वो लिखा होगा। अब मैं आपको एक्स्ट्रा प्रोजेक्ट की कोडिंग देने वाला हूं और वो कोडिंग कहाँ मिलेगी ये सारी चीज़ बताने वाला हूं। ये कोडिंग मैंने पहले ही क्रिएट कर रख, करके रख रखी है और ये जो मैंने प्रोजेक्ट है ये मैंने खुद यूनिक प्रोजेक्ट बनाए हैं। ये आपको इधर उधर किसी और वेबसाइट पर भी ये प्रोजेक्ट नहीं मिलने वाले हैं, ये मैंने खुद क्रिएट करके बनाए हैं। तो चलिए बताता हूँ कि ऑन स्क्रीन की कीबोर्ड को तो आपको पता है कि आपको कैसे बनाना है, ये मैंने बता दिया है। फिर भी अगर इसका सोर्स कोड चाहिए तो आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं Master Programming पे, और यहाँ पर पाइथन सेलेक्ट करके और यहाँ से ऊपर से नीचे तक जितने भी हैं Python project with source code पे आके यहाँ पर सारे प्रोजेक्ट है, जैसे on screen keyboard using Tkinter, इस पे आप क्लिक करके इसके जो सारी फंक्शनलिटी मतलब जो कोड है वो भी उठा सकते हैं। अब मैं जो बताने वाला हूँ कि जो और जो प्रोजेक्ट है ये advance calculator, GUI calculator, banking software, GUI clock, to do list, extra project क्या है, तो चलिए बताता हूँ। अगर आपको ये देखना है कि मैं जो प्रोजेक्ट है ये क्या है, क्या बनने वाले हैं और क्या इनका सोर्स कोड होने वाला है, सोर्स कोड तो इनका आपको सबको यहाँ मिलेगा, लेकिन मैं जो बनाने वाला हूँ, अब जो एक्स्ट्रा प्रोजेक्ट देने वाला हूँ बता देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, सीएमडी ओपन करना है। सीएमडी ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है पिप इंस्टॉल Master Programming, ठीक है। पिप इंस्टॉल Master Programming आपको ये इंस्टॉल कर लेना है। पिप इंस्टॉल Master Programming इसलिए इंस्टॉल करा रहा हूँ कि जो आपकी जो सॉफ्टवेयर है, जो कोडिंग है वो क्या है, मैंने इस कोड को एक पाइथन लाइब्रेरी को मैं अपलोड करके इस लाइब्रेरी को लाइव कर दिया है आपकी वजह से, ताकि आप इन सॉफ्टवेयर को चेक कर सके। आपको क्या करना है, पिप इंस्टॉल Master Programming लिख देना है। ध्यान रखना जो प्रोग्रामिंग में सिंगल एम है, तो आपको ये ध्यान रखना है। और मैं इन प्रोजेक्ट के बारे में बता देता हूँ कि क्या है। मेरे सिस्टम में पहले ही ये लाइब्रेरी अपलोड है, मतलब इंस्टॉल है, तो इसने दिखा दिया रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाई, तो मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपके में अपलोड नहीं है तो आप इसे इंस्टॉल करना पड़ेगा। आपको सबसे पहले क्या करना है, ये लाइन लिख रही है from MasterPrograming import star, और यहाँ पर मास्टर का एक कुछ भी ऑब्जेक्ट रख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ विन रखा। अब मैं एक एक प्रोजेक्ट बताने वाला हूँ कि सबसे पहले आपने जो कोडिंग यूज की होगी, जो मैंने कीबोर्ड बनाया था ये बनाया था। अगर मैं ये win dot M P dot keyboard डालूं तो आपने जो कीबोर्ड बनाया था, हमने ये कीबोर्ड बनाया था, आपको बता देता हूँ। ये मैं आपके लिए बोनस ट्रिप दे रहा हूँ कि आप इसे शॉर्ट फॉर्म में कैसे इस कोड को रन कर सकते हैं। ये जो कोड था इतना सारा, इतने बड़े कोड को मैंने केवल इन तीन लाइन के कोड में कन्वर्ट कर दिया है। आप चाहे तो इस लाइब्रेरी का यूज करके आप दिखा सकते हैं अपने फ्रेंड्स को कि मैंने देखो तीन लाइन के कोड में सॉफ्टवेयर क्रिएट कर दिया। अब हमने जो कीबोर्ड बनाया था ये Tkinter की हेल्प से बनाया था, इसकी मैंने कोडिंग आप देख सकते हैं पीछे जाके, इसकी मैंने फुल कोडिंग वीडियो के रूप में बताई है। तो आप देख सकते हैं जो मैंने बनाया है ये मैंने Tkinter की हेल्प से बनाया है, ठीक है। आपको ये तो पता लग गया, ये तो आपको बनाना आ गया, लेकिन अब मैं बताने वाला हूँ कि और जो ये सॉफ्टवेयर है उनकी जो कोडिंग है आपको यहाँ मिलेगी, लेकिन यहाँ मिलेगी आपको कोडिंग, लेकिन इनके बारे में बता देता हूँ कि ये सॉफ्टवेयर क्या है, कैसे यूज होते हैं। देखो ये भी मैंने Tkinter की हेल्प से M P simple G U I बनाया था। आप देख सकते हैं जैसे मैंने इसे रन किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सिंपल जी यू आई रन हो गया। तो आप इधर ध्यान देना, नीचे भी ध्यान देना, जैसे मैं यहाँ लिखता हूँ स्टूडेंट दानिश, और यहाँ मेरी मेल जो लिखता हूँ at the rate MasterPrograming, तो यहाँ मैं मेल लिख देता हूँ, एज में एटीन लिख देता हूँ, और मेरी क्लास क्या है ट्वेल्थ लिख देता हूँ, और मैं स्टूडेंट हूँ अभी, और सब्सक्राइब कर लिया चैनल को। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरी वेबसाइट फॉलो नहीं किया, वो भी आपको करना है। इतनी बढ़िया ट्रिक मैं आपको कोई नहीं बताएगा जो मैं तरीके से बता रहा हूँ। इसे मैंने पूरा लाइब्रेरी का कोड, इसका जो कोड चाहिए आपको वो भी आपको वहीं मिल जाएगा मेरी वेबसाइट पर आके पाइथन प्रोजेक्ट की, इसका सोर्स कोड भी अवेलेबल है। देखो जैसे सबमिट करता हूँ मैं, जैसे सबमिट करता हूँ देखो ये डेटा आ गया, ठीक है। देखो ये डेटा यहाँ आ गया है, देखो ये कितना बढ़िया जो सब्सक्राइबर यस मेल अट्ठारह मेल मेरी ये है और दानिश नाम है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ये सॉफ्टवेयर है, केवल तीन लाइन के कोड में मैंने इसे कन्वर्ट करा है। इतने बड़े Tkinter को कोड को मैंने तीन लाइन के इसमें कन्वर्ट कर दिया है। तो अब मैं बताने वाला हूँ अगले सॉफ्टवेयर के बारे में, एम पी पी एन आर। ये भी Tkinter की हेल्प से बना हुआ है। अगर मैं इसे रन करूँ और दिखाऊं कि ये क्या है, ये मैंने बनाया था बहुत टाइम पहले पी एन आर के चेक करने के लिए। अगर आपके पास पी एन आर नंबर है तो आप इस सॉफ्टवेयर में पी एन आर नंबर डाल के चेक कर सकते हैं। मैंने रैंडमली गलत डाला है और सबमिट पे क्लिक किया है तो रॉन्ग पी एन आर नंबर बताएगा। तो आप देख सकते हैं कि अगर आपको पी एन आर बनाना है, सॉफ्टवेयर दिखाना है कि मैंने अपने फ्रेंड्स को, तो आप इस तरीके से भी इस लाइब्रेरी का यूज करके भी बता सकते हैं। उसके अलावा मैं दूसरा दिखाने वाला हूँ कैलकुलेटर। ये सिंपल कैलकुलेटर मैंने बनाया है, इसका भी सोर्स कोड आप वहां दे सकते हैं वेबसाइट पर, सबका सोर्स कोड वेबसाइट पे मिलेगा। तो सिंपल क्या है, फर्स्ट नंबर डालो फिफ्टीन, सेकंड नंबर डालो ट्वेंटी फाइव, यहाँ प्लस से ऑपरेटर डाल के आंसर ले लो फोर्टी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर्टी आ गया है और यहाँ भी प्रिंट हो गया है नीचे। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया Tkinter की हेल्प से मैंने सॉफ्टवेयर बनाया है। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका भी सोर्स कोड आप, आप मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल है, वहां से आप इसका सोर्स कोड ले सकते हैं, ठीक है। अब मैं क्विज ऐप के बारे में बता देता हूँ। ये मैंने क्विज बनाया, लेकिन इसका मैं Tkinter में नहीं बनाया, मैंने यहाँ पे बनाया है एंटर योर चॉइस। आप अगर आप क्विज खेलना चाहते हैं तो यहाँ से खेल सकते हैं, लेकिन इस क्विज को मैंने केवल टोटली पाइथन में बनाया है, ना कि Tkinter में, तो इसलिए नहीं बता रहा मैं इसके बारे में। अब मैं बता रहा हूँ साइंटिफिक कैलकुलेटर बनाया था मैंने Tkinter की हेल्प से, बहुत एडवांस है।
आप इसे गूगल में भी सर्च करेंगे साइंटिफिक कैलकुलेटर इन पाइथन तो मेरा ही आने वाला है, क्योंकि मैं बहुत यूनिक तरीके से काम करता हूँ, बताता हूँ। ये भी मैंने Tkinter में ही बनाया है, आप चाहे तो इसका जो सोर्स कोड है वेबसाइट पर मैंने बता दिया कि कहाँ से लेना है, एक बार और बता देता हूँ। जो साइंटिफिक कैलकुलेटर देखो यहाँ मिल जाएगा कहीं, देखो साइंटिफिक कैलकुलेटर, इसका सोर्स कोड जो ये वाला है, ये इसका सोर्स कोड वेबसाइट पे मिल जाएगा। आप मेरी वेबसाइट को फॉलो कर सकते हैं, इसका सारा कोड वहाँ अवेलेबल है। आप इसे देख सकते हैं सेवन प्लस एटीन और यहाँ पे प्लस करके eighteen five is equal to, आप देख सकते हैं इसका आउटपुट यहाँ आ गया है। और ये इसकी सबसे बड़ी कमाल की बात यह है कि मैंने इसे जो मेनू है, मेनू ऑप्शन मेनू, इनका यूज करके साइंटिफिक तरीके से बनाया। देख सकते हैं ये साइंटिफिक कैलकुलेटर, आप ये बहुत एडवांस का कैलकुलेटर, इसकी कोडिंग भी बहुत बढ़िया, आप इसकी कोडिंग को उठा सकते हैं मेरी वेबसाइट से, आप देख सकते हैं मैंने ये पूरा Tkinter से बनाया है, जो मैंने अब तक पढ़ा है उसके वही मैंने यहाँ फॉलो किया है। आप जाके मेरी वेबसाइट पे देख सकते हैं, ये Tkinter भी मैंने यहाँ पर मतलब इसी की हेल्प से बनाया। इतना बढ़िया मैं सोर्स कोड, इतने बढ़िया एडवांस लेवल के मैं आपको प्रोजेक्ट दे रहा हूँ, इनकी सोर्स कोड दे रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ देखते हैं नोटपैड के बारे में। मैं नोटपैड आपने आपसे पहले दूसरों का यूज़ किया होगा, लेकिन आप खुद का भी नोटपैड बना सकते हैं। आप देख सकते हैं ये नोटपैड ये दूसरों का पहले यूज़ करते थे, या हमारा नोटपैड है, इसका भी सोर्स कोड मैंने अपनी वेबसाइट पर दे रखा है। एक बार बता देता हूँ कि कहाँ मिलेगा इसका सोर्स कोड, आप देख सकते हैं यहाँ से, यहाँ पर आपको मिल जाएगा कहीं ना कहीं, आप देखने से इसका सोर्स कोड यही है, या आप सर्च कर सकते हैं, अगर नहीं मिलता है तो यहाँ सर्च कर सकते हैं नोटपैड, नोटपैड इन Tkinter, ऐसे सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। तो कुल मिला के नोटपैड भी आपको पता लग गया कि नोटपैड भी हम बनाने वाले हैं Tkinter में। तो ये आपका सोर्स कोड सब वहाँ अवेलेबल है। अब मैं टू डू लिस्ट के बारे में मैंने ये ऐप बनाया था, बहुत टाइम पहले बनाया था, इसका भी सोर्स कोड मैं देने वाला हूँ। ये क्या करता है, यहाँ पर हम डालते हैं, जैसे आपको मान के चलो ऐसा सॉफ्टवेयर बनाना है जो रिमाइंडर करता है, जैसे अलार्म, अलार्म क्या होता है, अलार्म बता देता है उस टाइम पर। जैसे मैं कहता हूँ कि क्रिकेट खेलने जाना है, क्रिकेट खेलने जाना है, ठीक है, और कब जाना है, दस सेकंड बाद कह देते हैं। तो अगर जैसे मैंने टेक्स्ट दिया, देखो ये नाइन अपना आप ही बता देगा हमें एक टाइम पे कि क्रिकेट खेलने जाना है। जैसे अलार्म होता है ना, उस तरीके का ये टू डू लिस्ट ऐप है, आप इसका भी इस्तेमाल करके इसका भी जो सोर्स कोड है, जैसे देखो टाइम फॉर क्रिकेट खेलने जाना है, तो ये भी मैंने बनाया था, इसकी हेल्प से आप जा सकते हैं मेरी वेबसाइट पे, यहाँ पर आपको इसका भी सोर्स कोड मिल जाएगा, to do list reminder app, तो इसका भी आप ले सकते हैं। और उसके अलावा अगला सॉफ्टवेयर मैं बता दूं बैंकिंग के बारे में, ये भी मैंने किसी नेपाल के क्लाइंट के लिए बनाया था Tkinter की हेल्प से, आपके लिए बता रहा हूँ, ये भी आप यूज कर सकते हैं। इसका भी Tkinter का मतलब ट्यूटोरियल, इसका भी बैंकिंग सॉफ्टवेयर का पूरा यहाँ पर बैंकिंग सॉफ्टवेयर इन Tkinter आप देख सकते हैं, इसका भी सोर्स कोड मैंने वहां रख रखा है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। इसे मैं रन करके दिखा देता हूँ क्या है। देखो इसमें मैंने डेमो अकाउंट के लिए एक अपना अकाउंट डाल रखा है, मेरा अकाउंट है बैंक ऑफ बड़ौदा का है, ठीक है। आप चाहें तो मुझे डोनेट कर सकते हैं, मैंने इसलिए रखा है ताकि आप मेरी हेल्प कर सके, आप मेरी मदद कर सकें मेरी एजुकेशन में। जैसे आप मेरे इस अकाउंट नंबर को डालते हैं तो मेरे इसके बारे में सारा आ जाता है, ठीक है। और आप देख सकते हैं मेरा account number bank of Baroda का है, दानिश है, मेरे अकाउंट में कुछ इतना बैलेंस नहीं है, ये मेरा मोबाइल नंबर है और मैं एक स्टूडेंट हूँ। मैं अगर आप मेरी हेल्प करना चाहते हैं तो मैं बैंक ऑफ बड़ौदा का I F S C code और दे देता हूँ, B A R B zero P I L A K H. ये मेरे बैंक ऑफ बड़ौदा का I F S C code है। आप प्लीज़ मेरी हेल्प भी कर सकते हैं इनकी हेल्प से, क्योंकि मैं इतने बढ़िया गजब गजब लेवल के सॉफ्टवेयर आपके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ इसे, ये भी हमने बता दिया। तो मैंने आपको लगभग सारा ही बता दिया है कि जो Tkinter के सॉफ्टवेयर है क्या हम यूज़ करने वाले हैं, क्या मैं सोर्स कोड आपको देने वाला हूँ। देखो एक्स्ट्रा मैं बहुत ज़्यादा बता दिया, एक्स्ट्रा भी आप चाहे तो मेरे यहाँ पर वेबसाइट को फॉलो करके एक्स्ट्रा और ट्यूटोरियल या सर्च करके निकाल सकते हैं। मैंने अपनी वेबसाइट पर पूरा प्रॉपर वे में लिख रखा है। अब मैं चाहता हूं कि आपको Tkinter में मास्टर होना चाहता हूं। आप अगर मेरे इस ट्यूटोरियल को फॉलो कर रहे हैं बराबर, मैं चाहता हूं कि आप अपना खुद का एक यूनिक सॉफ्टवेयर बनाएं और मुझे दिखाएं कि सर मैंने आपकी वीडियो देख के ये क्रिएट किया है, तो मुझे उस टाइम पे बहुत खुशी होगी, क्योंकि मैं एक एक चीज़ एक एक स्टेप आपको फॉलो कर रहा हूँ और इतने सारे प्रोजेक्ट दे रहा हूँ कि कोई भी नहीं देने वाला और इतने एडवांस लेवल के। तो मुझे उम्मीद है कि आपको Tkinter पूरा समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स फाइनली हमने Python Tkinter tutorial को कंप्लीट कर लिया है और हमने देखा कि इसका यूज करके कितनी एडवांस लेवल तक GUI एप्लीकेशन बना सकते हैं और हमने इसके एक एक फंक्शन के बारे में भी पढ़ा और देखा कि एक फंक्शन कैसे काम करता है और हमने ये भी देखा कि इसके प्रोजेक्ट को कैसे बहुत हाई क्वालिटी डेवलपमेंट बनाए जा सकते हैं, यानी कि इसके जो प्रोजेक्ट है GUI एप्लीकेशन, इसका यूज करके Tkinter का बहुत हाई क्वालिटी लेवल तक हम GUI एप्लीकेशन बना सकते हैं। जो प्रोजेक्ट है इनका सोर्स कोड आप मेरी वेबसाइट से उठा सकते हैं, उनका सोर्स कोड वहां पर अवेलेबल है। उसके अलावा अगर आपने इस ट्यूटोरियल को पूरा कंप्लीट कर लिया है तो आप पाइथन डेवलपर कहलाएंगे। उसके अलावा python Tkinter डेवलपर भी कहलाएंगे। उसके अलावा आप कहीं जॉब भी ले सकते हैं अपने प्रोजेक्ट को दिखाकर और आप किसी के लिए भी काम कर सकते हैं। ऑनलाइन आप सेल भी कर सकते हैं GUI एप्लीकेशन डेवलपर, मतलब GUI एप्लीकेशन बनाकर आप ऑनलाइन कहीं भी सेल कर सकते हैं। उसके अलावा आप अगर आपको कुछ यूनिक आइडिया आता है, कुछ इंप्लीमेंट कर सकते हैं तो आप ऑनलाइन बना के उसे पब्लिश कर दीजिए, आप बहुत इनकम कर सकते हैं। आपने देखा होगा मार्केट में इतने सारे जो सॉफ्टवेयर चल रहे हैं वो GUI डेवलपर ही बनाते हैं। अब मुझे उम्मीद है कि आपको फाइनली GUI के बारे में अच्छा समझ में आ गया होगा। Tkinter के बारे में एक एक टॉपिक को मैंने जो समझाने की कोशिश की है, एक एक पॉइंट को जो समझाने की कोशिश की आपको पूरा समझ में आ गया होगा। बाकी इसका जो एक्स्ट्रा सोर्स कोड है, मतलब जो बहुत सारे और प्रोजेक्ट मैंने मेंशन कर रखे हैं, उसका भी सोर्स कोड वहां पर आपको मिल जाएगा, क्योंकि वहां पर मैंने बहुत सारे Tkinter की हेल्प से बहुत सारे सॉफ्टवेयर बना रखे हैं। आप उनका सोर्स कोड यूज कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि मैंने कैसे बनाए हैं। आप वैसे ही कुछ उसमें इंप्लीमेंट भी कर सकते हैं। अगर आपको ये ट्यूटोरियल पूरा अच्छा लगा हो तो आप मेरे इस ट्यूटोरियल के मतलब कमेंट्स बॉक्स में भी लिख सकते हैं और दूसरों को भी शेयर करें और मेरे बारे में भी बताएं, क्योंकि मैं उनके लिए काम कर रहा हूं जो हिंदी में सीखना चाहते हैं। मैंने बहुत एडवांस लेवल तक बनाने की सब कुछ कोशिश की है, बिल्कुल सिंपल वे में समझाने की कोशिश की है। तो फाइनली मुझे उम्मीद है कि आपको Python Tkinter tutorial आपको पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा।